Good morning all of you. कल हम लोगों ने एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर शुरू करे थे, that is accounting from incomplete records. तो इस चैप्टर में हमको ये देखना है कि इनकम्प्लीट अकाउंटिंग है, इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स है, उसमें से हम लोगों को अकाउंटिंग करना है। मतलब accounting from incomplete record, records incomplete है और हम लोगों को क्या करना है, अकाउंटिंग करना है। तो दो मेथड हमने कल देखे थे कि इस चैप्टर में पढ़ना है। एक है आप लोगों की स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड, एक है आप लोगों की स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड और एक है आपका completed account method. Statement of affair method में इंफॉर्मेशन इतनी इनकम्प्लीट रहती है कि आप उसको कंप्लीट नहीं कर सकते, इसीलिए यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट नहीं बनाते। तो हम लोग कैसे बनाते, फिर हमने कल देखे थे कि स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में हम लोगों ने देखे थे कल कि दो हम लोग कैपिटल, हम लोग स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में दो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमको फाइंड आउट करना होता है ओपनिंग कैपिटल और क्लोजिंग कैपिटल। अगर क्वेश्चन में हम लोगों को ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल दे रखा है तो फिर कोई टेंशन वाली बात नहीं। अगर नहीं दिया हमको ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल तो जरूर हमको एसेट्स और लाइबिलिटी की इंफॉर्मेशन देगा, ताकि हम लोग स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बना सके और ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल फाइंड आउट कर सके। फिर वो ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल को हम लोग कैपिटल अकाउंट में लिखते और जो भी एडजस्टमेंट कैपिटल अकाउंट के होते हैं, जैसे कि कैपिटल एडिशन और फिर आप interest on capital drawings, interest on drawings, वो सारी चीजें हम कैपिटल अकाउंट में लिखते हैं और जो भी बैलेंसिंग फिगर हमारी रहती है वो या तो प्रॉफिट या तो फिर क्या रहेगा, वो लॉस रहेगा हमारा। अब <clears throat> हमने कल इस पे कुछ क्वेश्चंस भी करे थे, फिर इसके बाद I think question number 6 तक हुआ था और आप लोगों को दो होमवर्क दिए गए थे। अब आज भी हम लोग स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के हमारे कुछ क्वेश्चंस बचे जो कि क्वेश्चन नंबर 6 तक हुआ, सेवेंथ और एट्थ आज हम लोग करेंगे। उसके बाद ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक जो इस चैप्टर में हमको पढ़ना है, that is completed account method. Completed account method हम लोगों को पढ़ना रहेगा। तो पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स तक हो गया था, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते, क्वेश्चन नंबर सेवन करते, फिर एट करते और फिर कंप्लीटेड अकाउंट मेथड के कंसेप्ट को समझ के फिर हम आगे बढ़ते जाएंगे। सो, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 7 जो इंस्टीट्यूट के मटेरियल का क्वेश्चन है, ये आईसीआई का, और ऐसा क्वेश्चन अभी तक इंस्टीट्यूट ने पूछा नहीं है। क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, ओके, क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है और ध्यान से मेरी बातें सुनिए, क्योंकि इंस्टीट्यूट के मटेरियल में क्वेश्चन और ऐसा क्वेश्चन अभी तक ना आरटीपी ना एमटीपी ना कोई एग्जामिनेशन में ये पूछा गया है। तो हो सकता है कि कोई भी अटेम्प्ट में इंस्टीट्यूट इसको 10 या 12 नंबर का ये क्वेश्चन आपसे पूछ ले और क्वेश्चन अच्छा है, इसमें कैलकुलेशन से इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। So A and B are in partnership having profit sharing ratio two is to one. उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है, टू is to one.
The following information is available about their assets and liabilities. वहां पे उन्होंने हमको थर्टी फर्स्ट मार्च 21 और थर्टी फर्स्ट मार्च 22 की इंफॉर्मेशन दी है। फर्नीचर, अब कुछ क्वेश्चन मार्क है, मतलब 31 मार्च 2022 का फर्नीचर की फिगर हमको पता नहीं है। तो फर्नीचर थर्टी फर्स्ट मार्च 21, one lakh twenty, advances 70,000, 50,000, then creditors 32,000, 30,000, debtors 40,000, 45,000, inventory 60,000, 74, 750, loan 80,000, यहाँ पे लोन क्वेश्चन मार्क नहीं, मतलब ये रीपे हो गया है। Then cash at bank 50,000, one lakh forty. The partners are entitled to salary at the rate rupees 2,000 per month. They contributed proportionate capital. Interest is set at interest is paid at 6% on capital and charge 10% on drawings. तो यहाँ पे वो कहता है हमसे कि उसने हमको यहाँ पे कुछ एसेट्स और लाइबिलिटी की इंफॉर्मेशन दी है 2 साल की, एक ओपनिंग और एक क्लोजिंग हमको यहाँ पे to find statement of affairs बनाना रहेगा to find out opening and closing capital. अब कैपिटल के रिलेटेड उसने कुछ इन्फॉर्मेशन दी कि उनको सैलरी 2000 रुपीज पर मंथ देते हैं, फिर हम लोगों को उसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है इसमें, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स भी इस क्वेश्चन में। फिर आगे कहते हैं देखो कल जब हम लोगों ने क्वेश्चंस किए थे बच्चों तो वहां पे हमने देखे थे जब हमको क्वेश्चन में वो ये ना बताएं कि ड्राइंग्स की पर्टिकुलर स्पेसिफिक कोई डेट है क्या, तो हम लोग क्या करते स्पेसिफिक डेट अगर नहीं दी हुई थी तो हम क्या मानते थे, हम यही मानते थे बच्चों कि कोई मतलब स्टार्टिंग मिड या एंड को अज्यूम करो। जैसे कल एक क्वेश्चन में mid of the year assume करे थे तो 6 मंथ का आपने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स ले लिया। लेकिन आप इस क्वेश्चन में देखोगे तो बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे डेट दी हुई कि ड्राइंग्स कौन कौन सी तारीख को ड्राइंग्स हुई है, कौन कौन सी तारीख को ड्राइंग्स हुई। जैसे कि अगर मैं बात करूं एक पार्टनर जो मिस्टर ए है उसने यहाँ पर आपने <clears throat> उसने यहाँ पे कहा अप्रैल, यहाँ पे क्या कहा, यहाँ पे अप्रैल थर्टी, अप्रैल थर्टी को उसने क्या करा, यहाँ पे अप्रैल 30 को उसने यहाँ पे ड्राइंग्स, यहाँ पे 2000 रुपए के ड्राइंग्स है। उसके बाद यहाँ पर उसने फिर तीस मई को फिर यहाँ पे बी किए, फिर जून में ए ने करा और फिर दिसंबर में ए ने। यहाँ पर फिर अगर अपन बी का देखें तो उसने मई में, उसके बाद सितंबर में और कब किया उसने फरवरी में। ओके, तो इसने यहाँ पर क्या किया, तीन तीन डेट आपको तीन तीन अमाउंट यहाँ पे दी हुई, मतलब कभी ए ने किया और कभी क्या किया बच्चों बी ने, लेकिन स्पेसिफिक डेट दी है। तो जब हम यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कैलकुलेट करेंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कैलकुलेट करेंगे तो फिर क्या होगा, हम लोग को स्पेसिफिक डेट से कैलकुलेट करना पड़ेगा कि ये डेट को इतना ड्राइंग इतना ड्राइंग किया तो साल के आखिरी तक कितना ड्राइंग्स होगा। इस तरीके से स्पेसिफिकली हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब आगे हमसे कहता है वो कि on 30 June they took C as 1/3 partner वो कॉन्ट्रीब्यूटेड रुपीज 75,000। अब सी को कब एडमिट करे, 30 जून को एक नया पार्टनर है और उसने कॉन्ट्रीब्यूट किया, हम्म, 75,000। C is entitled to share of 9 months profit. Obviously जब साल आपका 1 अप्रैल को शुरू हो रहा है और 31 मार्च को खत्म हो रहा है और ये नया पार्टनर 30 जून को आया, मतलब 3 महीने बाद आया, साल के शुरू हुए बाद 3 महीने बाद आया, अप्रैल मई जून चले गया, तो 30 जून को आया, तो 9 मंथ्स ही पार्टनर रहा इस साल, तो आपको उसको 9 मंथ का ही ऑब्वियसली प्रॉफिट देंगे। The new profit sharing ratio become one is to one is to one, उनका नया profit sharing ratio one is to one is to one हो गया, जो कि पहले टू इज टू वन था। A withdraw his proportionate share, अब उसने क्या करा, अपने ए जो मिस्टर ए था उसने अपना प्रपोर्शनेट, प्रपोर्शनेट शेयर विड्रॉ करा। ये क्या है अभी मैं 2 मिनट में बात करूंगा। Depreciate furniture at 10% per annum, new purchases rupees 10,000 may be depreciated for 1/4 of a year. Current account as on 31st March 21, A rupees 5,000 credit है, और यहाँ पे जो पार्टनर बी था उसका डेबिट है कितना, 2000 रुपए। अब उसने हमसे यहाँ पे पूछा, उसने पूछा कि prepare statement of profit, uh, statement of profit, current account of partner, statement of affairs, मतलब तीन चीजें उसने हमसे पूछा है। सो, पहले आप इस क्वेश्चन को समझना कि किस तरीके से हमको अप्रोच करना है, कैसे हमको क्वेश्चन में आगे बढ़ना है। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मुझे क्यों ऐसा लगता है कि कोई भी एग्जाम में 10 से 12 नंबर के क्वेश्चन आपसे आसानी से पूछ सकता है। सो, यहाँ पे ओके, अब ध्यान से आप देखेंगे question number 7, okay page number 40, okay. अब हमको इंफॉर्मेशन यहाँ पे, जैसे यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन दी, एक हमको दी है इस साल की थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, तो मतलब 20-21 की इंफॉर्मेशन दी हुई है, और हमको इंफॉर्मेशन दी है 21-22 की। तो वैसे तो एडजस्टमेंट 21-22 में ही होते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे यहाँ का 31 मार्च 2021 का स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, ध्यान से क्वेश्चन को समझना बेटा, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाना पड़ेगा। क्यों बनाना पड़ेगा? To find out opening capital, to find out opening capital. अब उसी तरह हमको यहाँ पे 31 मार्च 2022 का भी स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाना पड़ेगा, to find out statement of affairs. क्यों फाइंड, टू फाइंड आउट या हमको फाइंड आउट क्या करना पड़ेगा, क्लोजिंग कैपिटल करने के लिए, क्लोजिंग कैपिटल के। अब इसके बीच में यहाँ पे हमने ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल निकाले, लेकिन हमको क्वेश्चन में उसने क्या कहा कि आपको स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट, सीधी सी बात है बेटा, जब आप यहाँ पे एक एक चीज ये कि मैं यहाँ पे कहता हूँ कि मेरे से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, यहाँ पे एक चीज उसने पूछा, ये एक मिनट यहाँ लिख देता हूँ मैं, statement S O A statement of affairs. Second उसने हमसे पूछा करंट अकाउंट, क्या पूछा उसने हमसे, करंट अकाउंट। अब इस क्वेश्चन में करंट अकाउंट पूछा, तो करंट अकाउंट में मेरे को इस साल का प्रॉफिट, जैसे आप कैपिटल अकाउंट में लेके जाते हो, अगर आपका करंट अकाउंट है वहां पे तो करंट अकाउंट में लेके जाते हैं, आपको पता है जी फ्लक्चुएटिंग जो कैपिटल मेथड रहती, तो आप करंट अकाउंट में यहाँ पे <clears throat> सॉरी फिक्स कैपिटल मेथड में आप लोग कैपिटल तो वैसे ही रहता है, करंट में आप लेके जाते हो बाकी सारी चीजें, और जो आप लोगों का सिर्फ अगर कैपिटल अकाउंट है वो फ्लक्चुएटिंग रहता है, उसमें सारी चीजें जब लेके जाते हैं। एनीवेज यहाँ पे करंट अकाउंट क्वेश्चन में दिया और कैपिटल भी दिया, तो पूछा करंट अकाउंट है बनाने के लिए, तो ये करंट अकाउंट जो पूछा है आप लोगों को यहाँ पे बनाने के लिए, उसमें ऑब्वियसली मेरे को सारी चीजें लिखना पड़ेगा, जैसे कि कौन कौन सी सारी चीजें, ओपनिंग, ओपनिंग आपको लिखना पड़ेगा, आपने इसका लिखे यहाँ पे आ, करंट अकाउंट का कुछ ओपनिंग है वो, करंट अकाउंट का क्लोजिंग लिखना पड़ेगा मेरे को। अब यहाँ पे करंट अकाउंट का ओपनिंग और क्लोजिंग मैंने लिखा, उसके बाद मेरे को यहाँ पे आ, सैलरी अगर कोई दिया वो लिखना पड़ेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स लिखना पड़ेगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिखना पड़ेगा, उसके बाद मेरे को प्रॉफिट जो इस साल करेगा वो लिखना पड़ेगा। उसने हमको साथ ही साथ में इसे आपको स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट भी पूछा है, साथ में क्या पूछा, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट। तो statement of profit is nothing but to find out, इसी हमको स्टेटमेंट बनाना है कि हमको फाइंड आउट करना है कि हमको इस साल का हमारा प्रॉफिट कितना हुआ, इस साल का हमारा प्रॉफिट कितना, वो हमको फाइंड आउट करके यहाँ पे लिखना रहेगा। मतलब ध्यान से बच्चे, तीन चीज पूछा उसने, एक हमको स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स वो हम बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में इंटरेस्टिंग बात ये कि कैपिटल और करंट अकाउंट दोनों आएगा। तो यहाँ पर तो मैं एक्सप्लेन करता हूँ वन बाय वन, यहाँ पे तो कोई फिगर नहीं क्योंकि करंट अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस दिया है, तो यहाँ पे ओपनिंग कैपिटल फिगर यहाँ पे फाइंड आउट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर ये दिक्कत जाएगी, आपको करंट अकाउंट का, अ, करंट अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस फाइंड आउट करना पड़ेगा, वो अपन कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। और जो बैलेंसिंग फिगर रहेगा that will be closing capital, ठीक है। मगर यहाँ पे मैंने स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बना लूंगा, करंट अकाउंट दिया, लेकिन करंट अकाउंट में सारी इंफॉर्मेशन मेरे को लिखना पड़ेगा। क्या इंफॉर्मेशन लिखना पड़ेगा, ओपनिंग करंट कितना, क्लोजिंग कितना, सैलरी कितना, फिर आपको प्रॉफिट कितना, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना। ओके, एक और बार बस मैं कंफर्म करने के लिए कह रहा हूँ, एक बार आप मेरे को फिर से अगर मैसेज और वॉइस एकदम क्लियर है कि नहीं, सारी चीज प्रॉपर है कि आप एक बार बस वहां पे मैसेज एक चैट बॉक्स में लिख देना, कंफर्म करने में कह रहा हूँ। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे <clears throat> स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट पूछा। क्यों स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट पूछा? स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट उसने इसलिए पूछा कि हम क्या निकाल सके उस साल का प्रॉफिट बता निकाल, वो जो प्रॉफिट भी फिर हमको करंट अकाउंट में लिखना रहेगा। अब ये कहानी हुई। अब यहाँ पे हमने देखी इतनी चीजें हमको पूछे, yes all clear, thank you Akash, okay Asmi, thank you, thanks to all of you. Okay, अब यहाँ पे देखना बेटे, यहाँ पे जब साल शुरू हुआ तो यहाँ पे दो पार्टनर थे बच्चों, पार्टनर ए और पार्टनर बी, दो बहुत अच्छे समझ, आसानी से आराम से समझना हर चीज को, दो पार्टनर थे। अब क्या हुआ, यहाँ पे एक तीसरा पार्टनर उन लोगों का आया। कब आया वो तीसरा पार्टनर? यहां पर आया वो 30 जून को, 30 जून को यहाँ पे न्यू पार्टनर आया, न्यू पार्टनर, न्यू पार्टनर सिर्फ नाम लिख दिया, तो यहाँ पे सी आया। अब आप थोड़ा कॉमन सेंस लगाएंगे, अपन डिस्कस करें फिर क्वेश्चन तो आगे अपन सॉल्व करेंगे। अभी मेरे को एक बात बताइए कि ये वाला जो पोर्शन है आपका पहले 3 मंथ वाला, ये वाला जो पोर्शन है आपके पहले 3 मंथ वाला, ये 3 मंथ में का जो भी प्रॉफिट रहेगा, क्योंकि मैं जो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट में पूरे साल का प्रॉफिट में निकालूंगा, लेकिन इसमें से जो तीन महीने का प्रॉफिट रहेगा वो कौन-कौन से पार्टनर को मिलेगा, कौन-कौन से पार्टनर को मिलेगा, यहाँ पे कौन-कौन से पार्टनर को मिलेगा बेटा, ये दो पार्टनर्स को, ए को और बी को मिलेगा, क्योंकि दो पार्टनर थे। फिर यहाँ पे तीस जून को पार्टनर सी भी आ गया उनका, तीस जून को पार्टनर एक सी आया, तो ये आगे का जो ये वाला पोर्शन है इसमें जो प्रॉफिट मिलेगा वो प्रॉफिट किसको मिलेगा, ए को, बी को और सी को। ओके, ए को, बी को और सी को। अब क्यों? क्योंकि तीस जून को यहाँ एक नया पार्टनर आया, तो पहले वाले यहाँ पे ए और बी थे तो उनको प्रॉफिट मिलेगा और यहाँ का प्रॉफिट ए, बी और सी को मिलेगा। ए और बी का पहले रेशियो था टू इज टू वन, बाद में ratio one is to one is to one हो गया, one is to one is to one हो गया। तो बाद में इन लोगों का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो गया, चेंज हो गया। तो अपन जब प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे बड़े ही सही तरीके से अपने को तीन महीने और नौ महीने में बांटना पड़ेगा। तीन महीने का profit two is to one में जाएगा और नौ महीने का प्रॉफिट तीनों को इक्वल में जाएगा, one is to one is to one में जाएगा। ओके, तो सबसे पहले अपन ये क्वेश्चन जब शुरू करते, कहां से शुरू करते, सबसे पहले अपन शुरू करते बच्चों स्टेटमेंट ऑफ अफेयर से शुरू करते, फिर वर्किंग नोट बहुत सी बनेगी, interest on drawings, interest on capital, मैं बताता हूँ क्यों, क्योंकि ड्राइंग्स अलग अलग तारीख पे, तो एक एक वर्किंग नोट फिर मैं आपको एक्सप्लेन करते जाऊंगा। तो क्वेश्चन की शुरुआत कैसी होगी, एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चन पढ़ते शुरू कहां से करना है, तो पहले अपन स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाते, करंट अकाउंट और स्टेटमेंट ऑफ जो प्रॉफिट है, उसके बाद फिर एक एक वर्किंग नोट हम लोग बनाते जाएंगे। तो जो फिगर्स हमको दी हुई है पहले हम वो लिखते, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ते जाएंगे। सो आप यहाँ पे <clears throat> सबसे पहले statement of, statement of affairs, statement of affairs चाहो तो डेट भी लिख दो, as on thirty first March twenty one and thirty first March twenty two. इसको आप लोग ड्रॉ करेंगे, कंजूसी नहीं करना, ठीक है, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना बेटा। <clears throat> इसको आप ड्रॉ करेंगे, बारह पंद्रह लाइन का ड्रॉ करो, ठीक है। दो साल का अपन बना रहे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स यहाँ पे। उसके बाद क्वेश्चन में उसने आपको पूछा क्या है, करंट अकाउंट भी पूछा है, तो यहाँ पे पहले liabilities, liabilities thirty first March twenty twenty one, thirty first March twenty two, assets thirty first March twenty twenty one, thirty first March twenty two. Okay, इसको आप पहले ड्रॉ करो पंद्रह लाइन का। उसके बाद उसने अपने को क्वेश्चन में करंट अकाउंट भी पूछा है, तो आप वहां पे लिखो करंट अकाउंट। लेकिन जब आप एक करंट अकाउंट बनाएंगे तो एक चीज ख्याल रखना, तीन पार्टनर है ए बी और सी। तो यहाँ पे करंट अकाउंट में जब कॉलम बनाएंगे इसको कितने लाइन का ड्रॉ कर लेंगे आप, पांच छह लाइन का आप इसको ड्रॉ कर लेंगे। तो करंट अकाउंट का जब ये कॉलम बनाएंगे आप, ओके, करंट अकाउंट का जब ये कॉलम बनाएंगे तो इसको आपने यहाँ पे तीन पार्टनर है, थोड़ा इस चीज को ख्याल रखना, नया पार्टनर भी है ए बी और सी, ए बी और सी। बड़े अच्छे से समझना है बच्चों, एक एक चीज में बारीक बारीक हर चीज बोलूंगा, बड़े ध्यान से आपको सुनना रहेगा। तो तीन partner A B C, A B और सी, ओके, ए बी और सी। देन उसके बाद ए बी और सी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आगे आपको उसने क्या पूछा है आपको, ये अब एक चीज ख्याल रखना, यहाँ पे उसने आपको स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट पूछा है, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट पूछा है, तो यहाँ पे लिख लो आप statement of profit, this is nothing but statement of profit, this is nothing but combined capital account. Upon combined current account वो नहीं कल बनाए थे जो कंबाइंड कैपिटल, यहाँ पे करंट रहेगा, ठीक है। तो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट, इसको आपने बहुत ज्यादा जगह छोड़ना है, इसके लिए हाफ पेज छोड़ दो। कितना पे, पेज के स्पेस रखेंगे बच्चों, हाफ पेज का मिनिमम इसमें स्पेस रखना है आपको, ठीक है। तो हाफ पेज का आप स्पेस रखेंगे। उसके बाद ओके, उसके बाद यहाँ पे वर्किंग नोट अपन लिखेंगे। ओके, वर्किंग नोट दिख रही है आपके स्क्रीन पे, यस। अब जैसे जैसे वर्किंग नोट लगते जाएगा वैसे वैसे हम लोग यहाँ पे लिखते जाएंगे। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे, सबसे पहले अब शुरू करते हैं क्वेश्चन। तो आप क्वेश्चन में देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पे इसने दिया जो इन्फॉर्मेशन उसको यूटिलाइज करते जाओ। तो पहले आप ये लिख लो, फर्नीचर वन लाख ट्वेंटी। अभी अपने को थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू का फर्नीचर क्वेश्चन मार्क के मतलब कुछ है वो अपन कैलकुलेट कर लेंगे। तो अभी जो पता है वो लिख लो फर्नीचर। तो यहाँ पे लिखा फर्नीचर, फर्नीचर कितना अमाउंट है, one lakh twenty thousand. So write down here one lakh twenty thousand. उसके बाद <clears throat> फर्नीचर के बाद इसने हमको क्या एडवांसेस सेवेंटी थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड एडवांसेस, हमने एडवांसेस दिए, एडवांसेस सेवेंटी थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड। उसके बाद क्रेडिटर्स थर्टी टू और थर्टी, तो लाइबिलिटी साइड में लिखेंगे आप क्रेडिटर्स ओके, क्रेडिटर्स थोड़ा सा नीचे लिखना एकदम, क्योंकि ऊपर में हम लोगों को कुछ और चीजें वहां पे करंट अकाउंट कैपिटल अकाउंट आएगा, तो आप क्रेडिटर एकदम यहाँ नीचे लिख लो। क्रेडिटर्स वो आपको दिया, क्रेडिटर्स कितना दिया उसने, thirty two thirty thousand, thirty two और थर्टी थाउजेंड। उसके बाद डेटर्स फोर्टी फोर्टी फाइव, तो एसेट साइड में डेटर्स फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी फाइव थाउजेंड। उसके बाद बच्चों inventory sixty seventy four seven fifty, inventory, inventory sixty thousand seventy four sixty thousand seventy four seven fifty, seventy four seven fifty. Okay, उसके बाद हमको दिया है लोन। अब यहाँ लोन के बाजू में क्वेश्चन मार्क नहीं, मतलब रीपे हो गया आपका लोन। तो लाइबिलिटी आपकी लोन, लोन है आपका एट्टी थाउजेंड, एट्टी थाउजेंड। उसके बाद कैश एट बैंक फिफ्टी और वन लाख फोर्टी। तो cash at bank, cash at bank fifty और one lakh forty thousand. So fifty thousand और one lakh forty thousand, fifty thousand और वन लाख फोर्टी थाउजेंड। ओके, उसके बाद बेटा यहाँ पे क्वेश्चन में आपको कहता है यहाँ पे आराम एक चीज, एक एक चीज बहुत ध्यान से सुनिए। अब the partners are entitled to salary, अब दो हज़ार की सैलरी हो तो कौन से अकाउंट में जाएगा, करंट अकाउंट में जाएगा। अभी करंट अकाउंट बनने का अपना। अब interest is interest is paid, आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, फिर उसके ड्रॉइंग्स उस पर मैं आता हूँ और ये ड्रॉइंग्स का कैलकुलेशन भी करना है। अब इस पॉइंट को अच्छे से समझेंगे बेटा, लेकिन हमको यहाँ पे आ, ये आप कैलकुलेट कर सकते हो, सारी चीजें तो है, इसको आप पहले करते हैं। अब ध्यान से मेरी बात सुनना। अब वो क्या कहता है अपने को यहाँ पे जो मैंने ये हाईलाइट किया, जो इन्फॉर्मेशन अपने को इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस की तो पूरी है, उसको अपन लिख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे उसने करंट अकाउंट भी दे रखा है फिगर। तो अगर आप करंट अकाउंट दो हज़ार इक्कीस की करंट अकाउंट की फिगर ये दिया हुआ है उसने, यहाँ पे ए का क्रेडिट बैलेंस है पांच हजार और बी का कितना है दो हजार। तो मैं करंट अकाउंट में लिखता हूँ, लेकिन आपको बैलेंस ये स्टेटमेंट ऑफ अफेयर इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस का मैं कहूँ तो एक का आपका क्रेडिट बैलेंस है, किसका क्रेडिट बैलेंस है, ए का। तो आप यहाँ पे लिखोगे करंट अकाउंट, एक दो तीन, हाँ यहाँ पे लिखो current account, current account, current account में ए बी और सी। तो ए का ही है सिर्फ इस साल पांच हजार रुपए, बी और सी का कोई भी करंट अकाउंट का बैलेंस नहीं है, सिर्फ ए का, सॉरी बी का है, I mean to say credit balance नहीं है, सिर्फ ए का ही क्रेडिट बैलेंस है। सी तो इस साल नया आया तो उसका कुछ भी नहीं था पिछले साल। अब यहाँ पे आप करंट अकाउंट लिखते तो करंट अकाउंट यहाँ पर जो लिखे करंट अकाउंट ये किसका, ये बी का, उसका डेबिट बैलेंस दिया हुआ, डेबिट बैलेंस दिया, इसलिए मैं एसेट साइड में यहाँ पे लिख रहा हूँ दो हजार रुपए। क्यों मैंने एसेट साइड में लिखा, उसका डेबिट बैलेंस दिया हुआ, इसीलिए मैंने उसका एसेट साइड में लिखा। अब अगर मैं इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस की बात करूं हम लोग बाईस पे जाएंगे अभी, लेकिन बाईस का भी अपन बैलेंस क्या अपन बाद में बात करते हैं। लेकिन इकतीस मार्च बच्चों, इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस की अगर मैं बात करूं तो आपको नहीं लगता कि इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस की सारी चर्चा हो गई है? मतलब हमने एसेट्स लिख लिए, लाइबिलिटीज लिख लिए, करंट अकाउंट के भी जो बैलेंसेस थे वो क्वेश्चन में दिए हुए थे थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन के, करंट अकाउंट के बैलेंसेस भी हमने लिख लिए। अब आप मेरे को बताओ, अब आप बोलेंगे सर बैलेंसिंग फिगर निकाल लो, balancing figure will be the capital, capital रहेगा। अब ध्यान से मेरी बात सुनिए, सो मैं यहां पे कहता हूं कि कैपिटल, यहां पे मैं कहता हूं कि कैपिटल जो अकाउंट है, ये जो कैपिटल अकाउंट है उसमें तीन पार्टनर ए बी सी, तो ऑब्वियसली यहाँ पे सी तो नहीं रहेगा, सी तो अभी तीस जून को आया, पिछले साल तो था भी नहीं बेटा, तो यहाँ पे ए और बी पार्टनर है। अब अगर मैं यहां पर अगर कैपिटल अकाउंट का बैलेंस निकालूं, मैं एसेट साइड की टोटल करूं एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार प्लस सेवेंटी थाउजेंड, एक लाख बीस हजार plus seventy thousand plus forty thousand plus sixty thousand plus fifty thousand plus two thousand, यह आपका three lakh forty two thousand, three lakh forty two thousand, three lakh forty two thousand. ये कौन सा है आपका? ये आपकी एसेट साइड की टोटल थी। अब लाइबिलिटी माइनस करो, अस्सी हजार minus thirty two minus five thousand, और आपका यहां पर आ रहा है two lakh twenty five thousand. कितना आ रहा है बैलेंस? Two lakh twenty five thousand. तो वहां पे अब मुझे बताओ कि क्या इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में क्या जो मेरा दो लाख पच्चीस हजार रुपए का जो बैलेंस आ रहा है, जो बैलेंस आ रहा है दो लाख पच्चीस हजार रुपए का, वो दो लाख पच्चीस को मैं कैसे बांटू, वो दो लाख पच्चीस हजार रुपए को मैं कैसे बांटू वहां पे? तो दो लाख पच्चीस को क्या कोई तरीका है बांटने का सर? हाँ है। क्यों? क्योंकि उसने क्वेश्चन में उसने हमसे कहा कि उन लोगों ने ये जो हाईलाइट किया, they contribute proportionate capital, proportionate capital उनका, तो उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितने, टू इज टू वन। मतलब आपका जो बैलेंस यहाँ पे अभी जो बैलेंसिंग फिगर आ रही है वो दो लाख पच्चीस हजार रुपए आ रही है, और दो लाख पच्चीस हजार को हम लोग बांट सकते, प्रोपोर्शनेट कैपिटल है, और उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना, टू इज टू वन, तो उसी में मेंटेन कर रहे। तो दो लाख पच्चीस हजार को टू इज टू वन में बांटू तो कितना होता है, एक लाख पचास और seventy five, two lakh twenty five thousand को टू इज टू वन में बांटेंगे, that will come one lakh fifty and seventy five thousand. मतलब यहां पे इनका जो कैपिटल है वन लाख फिफ्टी और सेवेंटी फाइव थाउजेंड ए का और बी का है, एक और, क्योंकि करंट अकाउंट की फिगर नहीं, करंट अकाउंट की फिगर, फिगर उसने हमको दे चुका था, तो यहां पर अपने ये जो बैलेंस है सिर्फ कैपिटल अकाउंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और सी है नहीं, two is to one ratio सही, तो कैपिटल अकाउंट यहाँ पर, अ, कैपिटल सी का है नहीं, ए और बी का है, और उसने बोला कि प्रपोर्शनेट है वो कैपिटल, तो टू इज टू वन है, तो दो लाख पच्चीस है टू इज टू वन। तो अपन क्या करेंगे यहाँ पे, इसके लिए अपन यहाँ पे मैं कहता हूँ यहाँ पे वर्किंग नोट नंबर क्या करें, वर्किंग नोट नंबर वन में यहाँ पे वर्किंग नोट, वैसे वर्किंग नोट बनाने की जरूरत नहीं, इंस्टीट्यूट ने अपने मटेरियल में वर्किंग नोट भी नहीं बनाई, वो सोचते बैठे स्टूडेंट कैसा है, लेकिन वो इस तरीके से आया। तो आप अगर अपन चाहे तो एक वर्किंग नोट बना लेते इसमें, तो आपने यहाँ पे वर्किंग नोट नंबर यहाँ पे आप लिखेंगे Okay, calculation of amount of capital, amount of capital on 31st March 2021, 31st March 2021। अब आप अगर यहाँ पे बच्चों देखोगे तो टोटल आपका जो हमने जो कैलकुलेट करे यहाँ पे, तो टोटल यहाँ पे ऐसे लिख, टोटल एसेट्स लिख लो सिर्फ, total assets on 31st March 2021, 31st March 2021 को टोटल एसेट अपन ने किए कितनी आई वो 3,42,000, तो 3,42,000, तो यहाँ पे लिख लो आप 3,42,000 less liabilities and current account. Liability या उसमें आप, अ, आप सिर्फ लाइबिलिटी साइड माइनस करो तो लेस आप लाइबिलिटी साइड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लाइबिलिटी साइड में आपकी तीन अमाउंट है। कौन कौन सी तीन अमाउंट है बच्चों? 5,000, 32,000 और 8,000। तो आप ऐसे लिख लो पाँच, फाइव, थर्टी टू, एट्टी, तो लेस 5,000, ये लाइबिलिटी साइड है, ये लाइबिलिटी साइड के आइटम 5,000 प्लस थर्टी टू थाउ-, सॉरी इसमें उसमें जो अपने को जो माइनस करना है उसकी टोटल कर रहा हूँ, 32,000 और 80,000 और 80,000, तो ये करो 5,000 प्लस 32 प्लस 80, तो ये आता है आपका 1,17,000, 1,17,000। तो आपका जो यहाँ पे बैलेंस बचा कितना बच रहा है, 3,42,000 माइनस 1,17,000, ये बचता है 2,25,000, 2,25,000। ओके, यहाँ पे A's capital, A's capital equals to 2,25,000 multiply by two by three, that's come 1,50,000। B's capital, B's capital 2,25,000 multiply by one by three, तो ये आता है आपका 75,000। ये कितना आ रहा है, 75,000। ओके ओके, तो आप यहाँ पे लिख लेंगे 1,50,000 और 75,000 आप यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे 1,50,000 और 75,000। अब इंस्टीट्यूट ने अपने मटेरियल में 1,51 और 75 लिख दिया, वो बच्चों सोचते बेटा कैसे आया, तो आप इस तरीके से यहाँ पर आप लिख भी सकते कि इसके लिए आप, अ, रेफर कर लो working note number 1, working note number 1 किस तरीके से अपन ने कैलकुलेट किए। ओके, अब आगे अपन देखते हैं, हमने ये इंफॉर्मेशन हमारा 31 मार्च 2021 तो हमारा हो गया। अब आगे अब अगर अपन इसमें क्वेश्चन में अगर देखें अपन तो करंट अपने को जो यहाँ पे, अ, कर-, करंट अकाउंट भी पूछा तो करंट अकाउंट के आप ओपनिंग बैलेंसेस लिख सकते हो, by balance कैरिड डाउन, तो यहाँ पे सिर्फ ए का था उसका क्रेडिट बैलेंस पांच हजार रुपए, तो यहाँ पे क्रेडिट साइड में आ जाएगा। और to balance brought down, sorry मैंने कैरिड डाउन गलती से लिखा, brought down, okay, to balance brought down, यहाँ पे सिर्फ बी का था डेबिट बैलेंस, इसलिए अपन ने बी के कॉलम में, सी तो था ही नहीं बेटा, तो सी के इसमें दोनों जगह ब्लैंक आया। ओके, अब अपन इन्फर यहाँ पर अगर अपन इंफॉर्मेशन देखें तो हमने कैलकुलेट कर, अभी अपन एक स्टेप बाय स्टेप चल सकते हैं, अभी अपन ये भी कैलकुलेट कर सकते हैं, करंट अकाउंट के भी आइटम लिखता हूँ, लेकिन ये फर्नीचर का अमाउंट जो क्वेश्चन मार्क है ना, फर्नीचर का जो अमाउंट क्वेश्चन मार्क है, इसको भी अपन अब आप कर सकते हैं। कैसे देखो, फर्नीचर आपको पिछले साल था एक लाख बीस हजार, फिर यहाँ पे फर्नीचर के बारे में उसने अपने से कहा, तो मैं उसको कोई और कलर से हाईलाइट कर लेता हूँ। Depreciate furniture at ten percent per annum, new furniture of rupees ten thousand may be depreciated for one fourth of the year. अब देखो क्या हुआ यहाँ पे, उसने क्वेश्चन में बताया कि डेप्री फर्नीचर को डेप्रिशिएट करना दस परसेंट से, और उसने बोला कि दस हजार रुपए का नया फर्नीचर खरीदा गया और उसको क्या हुआ यहाँ पे, और उसको बोल, उसको बोलता है कि डेप्रिशिएट वन फोर्थ। अभी आपको स्पेसिफिकली बोला उसने कि जो दस हजार रुपए का नया फर्नीचर खरीदे उसको वन फोर्थ, वन फोर्थ मतलब तीन महीने इसको यूज कर रहे होंगे, शायद अभी तीन महीने पहले लिया होगा साल खत्म होने की, one fourth year, one fourth में अपने को उसको डेप्रिशिएट कर, टेन परसेंट है, लेकिन जो नया एडिशन हो उसको वन फोर्थ मतलब तीन महीने पहले उसने लिया होगा। तो अपन क्या करते हैं, इस पे अब एक वर्किंग नोट बना लेते हैं, फर्नीचर का कैलकुलेशन अपन यहाँ पे कर लेंगे। ओके, एक और चीज यहाँ पे वैसे वर्क फर्नीचर का भी कर सकते हैं, कंटिन्यूएशन में आप चाहो तो इसका भी आप वर्किंग नोट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक और चीज मैं आता हूँ फर्नीचर पे, लेकिन आप यहाँ पे देखोगे on thirty June twenty, thirty June they took C as one third partner वो कॉन्ट्रीब्यूट रुपीज सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अब इस चीज को समझना, and C is entitled to nine month months profit, the new profit sharing ratio one is to one is to one. मैं Depreciation पे आता हूँ, कैपिटल की बात ना मैं कंटिन्यूएशन में कर रहे तो इसलिए मैं कर रहा हूँ अभी। अब क्या हुआ बेटा यहाँ पे, <clears throat> वो बोलता है कि तीस जून को नया पार्टनर आया, ठीक है, तो उसने कहा, उन्होंने कहा कि उन्हें सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज लेकर आया। अब इसकी ना एंट्री था, अपने को ना कैश की क्लोजिंग एंट्री दी हुई है तो उसकी फिक्र नहीं करना, लेकिन आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बोल रहा हूँ, ये जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज लेकर इसकी एंट्री होगी कैश अकाउंट डेबिट सेवन, कैश और bank account debit seventy five to C's capital account, not current account. ये कैपिटल अकाउंट में सेवेंटी फाइव जाएगा। तो क्वेश्चन में उसने अपने को कैपिटल अकाउंट पूछा नहीं है, अपने को करंट पूछा, लेकिन तो भी अपने को जब सोचते तो पूरा ओवरऑल सोचना, ऐसे थोड़ा थोड़ा सेलेक्टेड स्टडी नहीं करना, पूरा ओवरऑल सोचना। तो ये जो उसने सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज है ये कौन से अकाउंट में गया, उनके कैपिटल अकाउंट में गया। ओके, अब ध्यान से मेरी बात सुनिए, यहाँ पे उसने सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज उसने अपने से यहाँ पे उसने कैपिटल का लेकर आया। ओके, अब उसने जब कैपिटल का उसने लेकर आया Okay, 75,000 rupees capital का लेकर, लेकिन आगे उसने कहते हैं कि उनका new profit sharing ratio one is to one is to one रहेगा और A withdraw his proportionate share, A कितना विड्रॉ करेंगे, उसका प्रोपोर्शनेट शेयर ए विड्रॉ करें। इसका मतलब क्या होता है, तो आपने अभी देखे थे वर्किंग नोट नंबर 1 जब हमने बनाए थे कि भाई जो उनका कैपिटल टोटल है 2,25,000, उसको उन, उन लोगों ने बांटे थे टू इज टू वन में, मगर उनका जब प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना था, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था उनका टू इज टू वन, तो दो लाख पच्चीस हजार को एक लाख पचास और पचहत्तर हजार में बांटे थे। अब वो कहता है कि सी आया तो अब उनका profit sharing ratio one is to one is to one हो गया। उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना हो गया, one is to one is to one हो गया। तो जब उनका profit sharing ratio one is to one is to one अब हो गया, तो उन्होंने कहा कि सी ने अपना पोर्शन हटा लिया। अब सी ने अपना पोर्शन हटा लिया मतलब अगर 2,25,000 है और one is to one is to one में बांटू तो पचहत्तर हजार, पचहत्तर हजार, पचहत्तर हजार है, seventy five, seventy five, seventy five होना चाहिए। और सी ने लेकर भी 75 आया अपना कैपिटल, तो सी ने अपना 75 लेके आया और ए ने जो वन लाख फिफ्टी था उसमें से उसने 75 विड्रॉ कर लिया। व्हाट डज इट मीन कि आगे चल के इनका जो कैपिटल रहेगा that will be 75, 75, 75। कैसे, देखो यहाँ पे एक और अपन वर्किंग नोट बना लेते हैं, working note number 2, calculation of, calculation of amount of capital, amount of capital on 31st March 22, on 31st March 22। अभी सिर्फ इस पे ध्यान देंगे बेटा। ओके, हाँ, ए विड्रॉ रुपीज सेवन, हाँ 75 उसने विड्रॉ कर नए पार्टनर लेकर आए। अब ध्यान से सुनेंगे, मैं कहता हूं यहाँ पे ये एस कैपिटल, बीस कैपिटल और सीस कैपिटल। अब ध्यान से समझना, ए ने क्या करा बच्चों, यहाँ पे ए ने उसने यहाँ पर अपना कंट्रीब्यूट करा। ए ने कितना कैपिटल लेकर आया, ए ने अपना यहाँ पे कैपिटल लेकर आया 75,000। तो उसका कैपिटल यहाँ पर आ गया 75,000, ए ने कैपिटल लेकर आया। बी ने कुछ भी नहीं करा, बी का एज इट इज था 75 पहले था, अभी भी उसका 75 है। आप बोलेंगे सर पूरे साल में फ्लक्चुएट नहीं हुआ, अरे नहीं हुआ बाबा, करंट अकाउंट है, करंट अकाउंट में सब चीज आ रही तो वो वहां पे चेंज होगा। Capital account as it is है, वो बना के भी दिखा सकता हूँ आपको, और ये वर्किंग नोट इंस्टीट्यूट ने बनाई भी नहीं, उन्होंने डायरेक्ट लिख दिया, अब आप समझो। लेकिन तो बी ए ने कंट्रीब्यूट करा तो उसका 75 हुआ, बी का एज इट इज 75 था, ए का जो था सी ने कंट्रीब्यूट किया सर, ए का जो रहेगा, अब ए का क्या हो जाएगा यहाँ पे कि भाई उसके पास था 1,50,000 था और अब उसका रेशो 2 से 1 हो गया, तो अगर दो, दो के लिए अगर 1,50,000 तो एक के लिए कितना उसने कंट्रीब्यूट था, उसने अपना जो कर रखा था, तो दो शेयर के लिए एक लाख पचास था, अब उसका शेयर 1 हो जा रहा है, तो वो 75,000 क्या करेगा, विड्रॉ करेगा। क्वेश्चन में बोला भी देखो यहाँ पे विड्रॉ इज प्रोपोर्शनेट शेयर, तो प्रोपोर्शनेट शेयर आप बोलो तो मैं ऐसे भी लिखा सकता हूँ, 1,50,000 अगर दो के लिए तो एक के लिए कितना, क्योंकि उसका अब 2 से 1 हो गया तो वो एक बचा हुआ विड्रॉ कर रहा है वो, तो यहां पर इसका आ जाएगा 75,000। अब इसका भी आ गया 75,000।
तो यहाँ पे इनका वही प्रपोर्शनेट बराबर उन लोगों ने मेंटेन करे लगे two lakh twenty five thousand. बच्चों ने कितना two lakh twenty five thousand capital, ये विड्रॉ करा उसने, ये प्रपोर्शनेट विड्रॉ करा, इसने क्या करा, प्रपोर्शनेट, प्रपोर्शनेट विड्रॉ करा, प्रपोर्शनेट विड्रॉ करा। समझा आपको प्रपोर्शनेट विड्रॉ मतलब दो से एक पाया तो दो के लिए एक लाख पचास था तो एक के लिए कितना, तो उसने बराबर उतने से विड्रॉ करा, बच्चा एक तो आपका seventy five thousand outer column पे आ गया। अब हमने यहाँ पे इस ये कैपिटल अमाउंट भी कैलकुलेट कर ली इनका जो यहाँ पर होगा। तो आप यहाँ पे लिख लो working note one and working note number two, ऐसे लिख देता हूँ। तो ये आपका आया सेवेंटी फाइव थाउजेंड ए का, सेवेंटी फाइव थाउजेंड बी का और सेवेंटी फाइव थाउजेंड सी का। ओके, तो अब अगर हम लोग यहाँ पे इंफॉर्मेशन देखें इकतीस मार्च दो हजार बाईस की, वहां पर अगर हम लोग इंफॉर्मेशन देखें तो हम लोगों को सारी इंफॉर्मेशन इक्कीस तो हो गया, बाईस की देखो तो यहाँ पे एक फर्नीचर का बचा हुआ है और एक करंट अकाउंट की इंफॉर्मेशन बची। तो फर्नीचर की इंफॉर्मेशन हमको लिखी, तो फर्नीचर का कैलकुलेशन करते हैं, हाँ बहुत आसान है। अब अपन फर्नीचर का कर दो, वो कंटिन्यूशन में कैपिटल का हो गया तो अच्छा हो गया। अब उसके बाद working note number three, working note number three, तो वर्किंग नोट नंबर थ्री में यहाँ पर हमको यहाँ पे लिखना है calculation of balance of calculation of balance of furniture of furniture account on thirty first March twenty two. अब मुझको एक बात बताओ बच्चों, यहाँ ओपनिंग कैपिटल आपका कितना था, ओपनिंग कैपिटल क्या था, ओपनिंग फर्नीचर क्वेश्चन में कितना दिया, फर्नीचर उसने दिया आपको एक लाख बीस हजार का। तो मैं यहाँ पे लिखता हूं balance as on thirty first March twenty twenty one, वो था आपका एक लाख बीस हजार रुपए का। अब उसमें क्या हुआ, उन लोगों ने न्यू फर्नीचर ऐड करे, न्यू न्यू एडिशन, ये कहता है वो कितने का, दस हजार रुपए का। सो टोटल यहां पर कितना हो गया उन लोगों का, टोटल हो गया एक लाख तीस हजार रुपए। लेकिन इसमें से मेरे को Depreciation माइनस करना पड़ेगा, तो जो ओपनिंग बैलेंस है उस पे तो Depreciation पूरे साल का लगेगा, तो वो आपका एक लाख बीस हजार, तो Depreciation आपका ten percent on one lakh twenty thousand कितना आता है वो बारह हजार रुपए, और ten percent on ten thousand for, for कितना, for one by four year, मतलब तीन मंथ्स के लिए, for one by four years. तो करो कैलकुलेट बच्चों, दस हजार का दस परसेंट आ गया आपका एक हजार, डिवाइडेड बाय फोर करूं तो आता है टू फिफ्टी।
So total amount of depreciation, देखो यहाँ पे अच्छे से हर चीज को सोचना, यहाँ पे अमाउंट ऑफ फर्नीचर अपने को यहाँ पे अमाउंट डेट ऑफ फर्नीचर मतलब तीन महीने का बोला अपन ने लिए, जब स्पेसिफाई किया तो वैसे ही करना है। कल एक क्वेश्चन किए थे वहां स्पेसिफाई नहीं किया था एडिशन को, तो अपन ने मान लिए थे मिड ऑफ द ईयर लिया, उसने मिड ऑफ द ईयर लिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे एक लाख तीस हजार माइनस बारह हजार दो सौ पचास, तो ये आता है आपका एक लाख सत्रह हजार, एक लाख सत्रह हजार सात सौ पचास, ये आपका बैलेंस आ गया एक लाख सत्रह हजार सात सौ पचास, सही जवाब। अच्छा आपने अमाउंट, हाँ बारह दो सौ पचास Depreciation एक सत्रह सात सौ पचास, सही। अब आप जाओ यहाँ पे बैलेंस शीट में, आपने स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाया, यहाँ पे लिख लो एक लाख सत्रह हजार सात सौ पचास, नहीं एक लाख सत्रह सात सौ पचास था, यस। अब इसमें आप लिख सकते हो, यहाँ पे ब्रैकेट में लिख लेना working note number three, working note number three वहां पे लिख लो, ओके एक लाख सत्रह हजार सात सौ पचास, डन। अब हमने ये भी लिख लिया। अब बड़ा इंटरेस्टिंग मोड आता है बच्चों, और बहुत अच्छे से बारीकी से आप हर चीज को समझना। मैंने कहा अगर मैं इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, मैंने कहा इंफॉर्मेशन तो हो गई, अब इंफॉर्मेशन तो हो गई जो लिखना था लिख ली, लेकिन मेरा जो ये बैलेंसिंग फिगर जैसे वहां पे मैंने यहाँ पे जो टू लाख ट्वेंटी फाइव जैसे कैपिटल का निकाला था, क्योंकि वहां पे करंट की इंफॉर्मेशन दी थी। अब अच्छे से समझना, होनार बच्चे हो, टैलेंटेड बच्चे हो, बातों को मेरी बहुत बारीकी से समझना। मैंने कहा इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को ये बैलेंसिंग फिगर अपन ने निकाले थे, ये बैलेंस मतलब करंट अकाउंट का बैलेंस वहां पे दिया हुआ था ए और बी का, तो वो अपन ने लिख लिए थे, तो कैपिटल अकाउंट का बैलेंसिंग फिगर आया। लेकिन इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को जब आते तो वहां पर हम लोगों ने कैपिटल अकाउंट का बैलेंस निकाले, तो वो प्रोपोर्शनेट उसने बोला था, उसने अपना विड्रॉ कर इसने सेवेंटी फाइव लाया, तो इनका कैपिटल अकाउंट का बैलेंस पता है। अब आप मुझे बताओ, अब जो बैलेंस फिगर दो हज़ार बाईस में जो बैलेंसिंग फिगर आएगी वो किसकी बैलेंसिंग फिगर आ रही है आपकी, वो बैलेंसिंग फिगर आ रही है आपकी करंट अकाउंट की। इसका मतलब अगर मैं कहूं यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस में इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस में जो बैलेंसिंग फिगर थी वो बैलेंसिंग फिगर किसकी थी, यहाँ पे कैपिटल अकाउंट की थी। लेकिन इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस में जो बैलेंसिंग फिगर आपकी स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में आ रही है वो कौन से अकाउंट की आएंगी बच्चों, करंट अकाउंट की आएंगी, क्योंकि कैपिटल तो आप लिख रखे हो। तो मैंने यहाँ पे अगर करूँ टोटल, अपन इसका एक वर्किंग नोट बना लेते, लेकिन चलो इस पे एक वर्किंग नोट बना लेता हूं मैं कि आपका करंट अकाउंट का बैलेंस इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को कितना है, ठीक है। अब आओ आप यहाँ पे आपने तीन वर्किंग नोट तक बना ली, अब आप लिखो बच्चों इसके fourth working note, fourth working note लिखो आप, okay fourth working note, okay amount calculation of, calculation of Calculation of amount of, ये calculation of balance of current account, current account on thirty first March twenty two, thirty first March twenty two. Okay, अब ध्यान से सुनना, अगर मैं यहाँ पे बैलेंस निकालता हूं तो पहले टोटल एसेट साइड की लिखो ना, total of assets, total of assets on thirty first March twenty two. तो थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू को कितनी थी एसेट की टोटल? एक लाख सत्रह हजार सात सौ, एक लाख सत्रह हजार सात सौ पचास प्लस पचास हजार प्लस पैंतालीस हजार plus seventy four seven fifty plus एक लाख चालीस हजार, तो आ रहा है four lakh twenty seven five hundred. तो यहां पर आप लिखो, बल्कि आप भी ऐसे ही लिख लो, यहां पे एक लाख सत्रह हजार सात सौ पचास plus fifty thousand plus fifty thousand plus seventy four thousand seven fifty plus forty five thousand plus one lakh forty thousand plus one lakh forty thousand. Okay, तो ये जब हमने टोटल करे तो ये टोटल एसेट साइड की कितनी आई अपनी एसेट साइड की टोटल आई four lakh twenty seven thousand five hundred. अब इसमें से माइनस कर देते हैं अपन, माइनस क्या करेंगे अपन, fixed capital, fixed capital and liabilities. Fixed capital कितना, liabilities, okay okay, fixed capital कितना आपका seventy five thousand plus seventy five thousand plus seventy five thousand, ये तीन पार्टनर का। ओके बच्चों, उसके बाद यहाँ पे लाइबिलिटीज उनकी कौन कौन सी दी हुई लाइबिलिटीज आप देखो वहां पे एक आपका वो यहाँ पर आपको लाइबिलिटीज जो दी हुई है सिर्फ एक ही है क्रेडिटर तीस हजार रुपए। सो मैंने यहाँ पे लिखा तीस हजार रुपए ये क्रेडिटर, तो ये कितना हो रहा है two lakh twenty five plus thirty, ये कितना हो रहा है आपका two lakh twenty five plus thirty, two lakh fifty five thousand. इसका मतलब करंट अकाउंट का जो बैलेंस था हमारा वो आपका था आपका one lakh seventy two thousand five hundred. अब बहुत होशियार बच्चे रहना, बहुत होशियार बच्चे रहना। अब आप मेरे को बताओ कि मैंने कहा सर सही है सही है one seventy two five hundred, okay, मगर यहां पर अगर मैं बैलेंस शीट भी देखूं, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स भी देखूं, ये मेरा बैलेंस यहाँ पे इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस का उतना ही आएगा, कितना one lakh seventy two thousand five hundred. अब मैं सोचता हूँ मेरा करंट अकाउंट का बैलेंस आया, लेकिन ये जो करंट अकाउंट का आपका जो ये बैलेंस आया one lakh seventy two five hundred, ये जो बैलेंस आया कोई एक पार्टनर का नहीं आया बच्चों, ये तीन पार्टनर है यहाँ पे, ए बी और सी। बहुत अच्छे से सोचना, बहुत होशियार बच्चों, अच्छे से सोचना कि मेरा जो बैलेंस आया one seventy two five hundred वो कितने पार्टनर्स का, तीनों का, ए बी और सी।
अब मैंने कहा मुझे ए का कितना है, बी का कितना और सी का कितना है, वो तो निकालना ही है। तो आपने सोचे क्यों निकालना ए का कितना है, बी का कितना और सी का कितना, क्यों निकालना जरूरी है? वो इसीलिए क्योंकि मेरे को करंट अकाउंट भी पूछा है क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में तो मेरे को ए का कितना है, क्लोजिंग बी का कितना, सी का कितना निकालना है। मेरे को तीनों का टोटल पता है कि क्लोजिंग 172 500 है, लेकिन स्पेसिफिकली ए का, बी का और सी का स्पेसिफिकली क्या मुझको पता है? The answer is no, specifically A, B और सी का नहीं पता। तो अब बच्चों आपने थोड़ा ना इस चैप्टर में चैलेंजिंग टास्क किए कि आपको सोचना रहेगा। अब आप खुद सोचो कि मैं करंट अकाउंट की अगर मैं बात करूं, मैं करंट अकाउंट की अगर मैं बात करूं, मैंने करंट अकाउंट या रफली ये अपन ने करंट अकाउंट यहाँ पे ड्रॉ कर रखे, इसमें ओपनिंग बैलेंस लिख रखे। अब मैं अगर इसमें सारी चीजें लिख दूं तो मेरा क्लोजिंग बैलेंस, जैसे कि मैंने कहा यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे इनका सैलरी बोला है क्वेश्चन में, सैलरी दे दूं, है ना, उसके बाद इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स दे दूं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दूं, तो interest on interest on salary, interest on capital, interest on drawings, या ड्रॉइंग्स कुछ क्वेश्चन में दिया वो लिख दूं, तो सारी चीजें अगर मैं करंट अकाउंट में लिख दूं तो मेरा क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा and that closing balance will be 172 500। बच्चों मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, अभी आपको कोई चीज को लिंक करना है, ठीक है। तो मैंने कहा मैं इसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, फिर आपका drawings, interest on drawings, salary, सारी चीजें लिख दूं, लेकिन सर मुझे यहाँ पे प्रॉफिट भी तो लिखना पड़ेगा, इस साल का प्रॉफिट जो रहेगा वो प्रॉफिट भी तो लिखना पड़ेगा। बिल्कुल सही है, क्योंकि मेरे को इस साल का प्रॉफिट लिखूंगा जब भी तो क्लोजिंग बैलेंस कैप यहाँ पे करंट अकाउंट का आएगा। अकाउंटिंग इज एन इक्वेशन, आप एक मिसिंग फिगर फाइंड आउट कर सकते हो, दो नहीं कर सकते वहां से। तो मैंने कहा यहाँ पे जब मैंने सैलरी लिख लूंगा, interest on capital, interest on drawings, मैंने सब लिख लिया, लेकिन अगर मेरे को बाइफरगेट करना है one lakh seventy two five hundred जो मेरा क्लोजिंग करंट अकाउंट का है, वो क्लोजिंग करंट अकाउंट जो यहाँ पर आएगा बच्चों, वो क्लोजिंग करंट अकाउंट का क्या होगा, मुझे वो क्लोजिंग करंट अकाउंट को बैलेंस इस चीज का सबका स्पेसिफिक एक ए बी और सी का कितना है। तो मैंने कहा एक और यहाँ पे जो प्रॉफिट रहेगा प्रॉफिट भी दे दो। जनरली जब हम कैपिटल अकाउंट बनाते हैं प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर आती है, लेकिन अगर आपने यहाँ पे प्रॉफिट को फाइंड आउट कर लिया, अगर प्रॉफिट को फाइंड आउट कर लिए तो आपका कैपिटल का ये क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। आएगा नहीं आएगा, कैपिटल कह रहा हूँ, करंट का क्लोजिंग बैलेंस आपका आ जाएगा। तो आपने यहाँ पे प्रॉफिट भी लिख दिया अगर, तो फिर तो प्रॉफिट भी लिख दी तो बात खत्म हो गई, यहाँ पे आपका करंट अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। अब मैं सोचता हूँ कि मैं प्रॉफिट कैसे निकालूंगा, वो अपने सामने एक टास्क है, प्रॉफिट कैसे निकालेंगे। लेकिन अपन प्रॉफिट वाले पॉइंट पे आते, लेकिन हमको करंट अकाउंट में क्या क्या लिखना है आप सब लिखेंगे। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, प्रॉफिट कैसे नहीं सर, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट से, हाँ स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट से निकालेंगे। अभी स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट से कैसे निकालेंगे अपन बात करेंगे थोड़ी देर में, मगर यहाँ पे अब एक एक वर्किंग नोट शुरू करें अपन, अपने को interest on capital, interest on drawing सब लिखना है। तो अब आ जाएंगे अपन वर्किंग नोट नंबर अपने कहाँ तक, वर्किंग नोट नंबर 4 तक। वर्किंग नोट नंबर 5 बनाएंगे अपन, वर्किंग नोट नंबर 5 बनाएंगे अपन। ओके, वर्किंग नोट नंबर 5 आप बनाएंगे, interest on capital, interest on capital, अब ध्यान से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालना है, तीन पार्टनर है, मैं तीनों का लिखता हूं। सबसे पहले पार्टनर ए की बात करते हैं, ए की बात करते हैं, ठीक है। अब मैं ए की अगर मैं बात करूं ध्यान से, अब इसको कैपिटल पे देना, अपने को उसने क्वेश्चन में बोला कितने परसेंट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अपने को देना है बच्चों सिक्स परसेंट। अब six percent interest on capital है तो पार्टनर अगर मैं ए की बात करता हूं, इसको अच्छे से समझना, दिमाग एकदम खुला रखना। ये देखो, ये एग्जाम में नहीं करना, आपके समझ के लिए मैं कर रहा हूं। अब साल आपका शुरू हुआ एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, खत्म हो रहा है इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, ठीक है। नया पार्टनर आपका यहां पर आया तीस जून दो हज़ार इक्कीस को, यहां पे सी आया। तो यहां पर जो ए का कैपिटल था, मैं ए की बात करता हूं, यहां पे जो ए का कैपिटल था बेटा और बी की, ए और बी सॉरी, यहां पे मेरा, यहां पे ए का कैपिटल और बी का कैपिटल, ए का आपका यहां पर था एक लाख पचास हजार रुपए, अपन ने कैलकुलेट करते हैं एक लाख पचास हजार रुपए था, और बी का था सेवेंटी फाइव थाउजेंड। लेकिन जब सी आया उसके बाद ए ने अपना प्रपोर्शन विड्रॉ करता, आपको पता है, तो इस पीरियड में ए बी और सी आ गया। ए का यहाँ पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो गया, बी का आपका कितना होगा उसका तो सेवेंटी फाइव ही था, और सी ने भी कंट्रीब्यूट किया सेवेंटी फाइव, मतलब ये कैपिटल टू लाख सॉरी दो लाख पच्चीस हजार था पूरे साल, मगर यहां पे आप अगर देखेंगे तो ये दो लाख पच्चीस ही है, ये दो लाख पच्चीस, दो लाख पच्चीस ही है। लेकिन यहाँ पे ए की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो ए का कैपिटल की अगर बात करें तो ये कितने मंथ्स यहाँ पे उसका एक लाख पचास हजार रहा, थ्री मंथ्स उसका एक लाख पचास हजार रहा, और ये कितने मंथ, नाइन मंथ्स कितना रहा, वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो गया था फिर उसका। और सी का तो यहाँ पे था ही नहीं पहले में, सी तो आपका बीच में आया ना, सी तो बीच में आया, तो यहाँ पे सी का है, था ही नहीं आपका। इतनी बात समझ में आई आपको? ओके <clears throat> ध्यान से। तो अब मेरे को इंटरेस्ट, ये जो मैं रेडिंग से लिखता हूँ ना, एग्जाम में नहीं लिख के आना होता, वो आपकी समझ के लिए मैं लिखता हूँ, ठीक है। अब एग्जामिनेशन में बच्चों जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आप मेरे को बताओ ए का आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे? सिंपल है आपका, मैं कहूंगा कि एक लाख पचास हजार रुपए पे, एक लाख पचास हजार रुपए पे कितने परसेंट क्वेश्चन में बोला सिक्स परसेंट, वो कितने महीने रहा, थ्री मंथ्स रहा, और उसके बाद उसका कैपिटल हो गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे सिक्स परसेंट, ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड कितने मंथ्स रहा, नाइन मंथ्स रहा। तो ये कैलकुलेट करेंगे और अमाउंट बताएंगे। उसी तरह अपन बी का कैलकुलेट अगर करें तो उसका कैपिटल पहले भी सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही था, आप उसका पूरे साल का भी ले सकते हो डायरेक्टली, और अगर यहाँ पर कहे उसके बाद में भी उसका सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही था, पूरे साल का भी ले सकते हैं आप बी का साथ। ओके, नाइन बाई ट्वेल्व।
उस क्योंकि उसका चेंज ही नहीं हुआ। और अगर सी की बात करें अपन तो पहले उसका कुछ भी नहीं था और यहाँ पे उसका 75,000 आया, कितने परसेंट, 6% 9 महीने के लिए। अब बच्चों जल्दी जल्दी कैलकुलेट करो आप interest on capital, interest on capital जल्दी से कैलकुलेट करो जो मैंने स्क्रीन पे लिखा हूं, ठीक है। यहाँ पे <clears throat> 1,50,000 multiply by 6% multiply by 3 divide by 12 M plus 75,000 multiply by 6% for 9 months M plus total हुआ आपका, मैंने कुछ गलत प्रेस किया, जस्ट 1 मिनट, 5625 आपका आ रहा है, 5625 किसका आ रहा है, ए का, 5625 यास्मीन करेक्ट, 5625। बी का बेटा 75,000 मल्टीप्लाई बाय 6% फॉर 3 मंथ्स और फिर उसके बाद 75,000 मल्टीप्लाई बाय 9% फॉर, सॉरी 6% भी था, उसका पूरे साल का भी ले सकते हो आप। इसका आ रहा है आपका थ्री थ्री, एक सेकेंड कुछ, हम्म, इसका आ रहा है 4500 और इसका 3375, 3375, ओके टोटल तेरह हजार, तेरह हजार पाँच, ठीक है। टोटल की वैसे जरूरत नहीं, जितना भी टोटल क्या करना है अपने को सिर्फ कैपिटल अकाउंट में, करंट अकाउंट में लिखना है। तो अब जाएंगे इसको करंट अकाउंट में लिखेंगे आप, तो अपन इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उनको दे रहे बेटा, तो क्रेडिट करेंगे, तो यहां पर आप लिखेंगे by, by interest on capital, interest on capital, ये वर्किंग नोट नंबर 5 से। ऐसा ही प्रेजेंटेशन आपका होना चाहिए। 5625, 4500 और 327, 32 था कि 33 था वो, वो था आपका 3375, तो आप यहाँ पे लिखेंगे 3375, ओके 3375, 3375, ओके डन। तो आपने यहाँ पे लिख लिए बच्चों, क्या लिखे अपन ने, सबके इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब मैं आता हूं नेक्स्ट इस पे, अब नेक्स्ट वर्किंग नोट आप यहाँ पे बना इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स।
Sixth working note, interest on drawings. तो क्वेश्चन में ड्राइंग्स उसने अपने को दिया हुआ होगा, सैलरी भी है, सैलरी भी आप लिख सकते हो, सैलरी की कोई वर्किंग नोट की जरूरत नहीं बच्चों। सैलरी कितनी उनकी, दो हजार रुपए ना पर मंथ, तो पार्टनर ए और बी पूरे साल थे तो उनको चौबीस हजार जाएंगी, दो हजार मल्टीप्लाई बाय बारह, और जो आपका पार्टनर सी हो नौ मंथ्स के लिए तो उसको अठारह हजार ही जाएंगी। सो आप यहाँ पे लिखो सैलरी लिख लो आप करंट अकाउंट में, बाय सैलरी, बाय सैलरी, ये कितना है आपका दो हजार मल्टीप्लाई बाय आपके चौबीस हजार रुपए ए को, बी को भी चौबीस हजार रुपए और सी को अठारह हजार रुपए। सी को अठारह हजार क्यों गई है? बिकॉज ऑफ नाइन मंथ। वो कब ज्वाइन किया उसने? तीस जून को ज्वाइन किया, इसलिए उसको नाइन मंथ्स का अठारह हजार। अब अपने को यहाँ पे ड्राइंग्स क्या क्वेश्चन में दी हुई है? हाँ सर, ड्राइंग्स के उसने बोला है टेन परसेंट, लेकिन यहाँ पर अगर मैं देखूं तो ड्राइंग्स की ये रही कहानी, कितना हुआ उनका ड्राइंग्स का अगर कहो तो दो हजार प्लस चार हजार प्लस दो हजार, तो यहाँ पे ए ने ड्राइंग्स पूरे साल में किया आठ हजार रुपए, ए ने ड्राइंग्स किया आठ हजार, ये दो हजार प्लस छह हजार प्लस आठ हजार, इसने ड्राइंग्स किए सोलह हजार रुपए। तो एक का ड्राइंग से दो, एक का है सोलह। तो पहले ड्राइंग्स लिख लो वहां पे, जाओ करंट अकाउंट में, डेबिट साइड में लिखो टू ड्राइंग्स, टू ड्राइंग्स। तो ए भैया की ड्राइंग्स कितनी है? आठ हजार रुपए, और बी भैया की ड्राइंग्स कितनी है? सोलह हजार रुपए। ठीक है, अब सी की कुछ बोला नहीं, जबरदस्ती मत ड्राइंग्स डाल देना वहां पे, ठीक है। तो सी की कुछ भी ड्राइंग्स नहीं है तो उसको ब्लैंक रहेगा। अब सर यहां पे लिख लेंगे हम interest on drawings, interest on drawings लिख लेंगे यहाँ पे। तो मैंने कहा यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स लिखेंगे तो इस पे एक वर्किंग नोट बना लेंगे, वर्किंग नोट नंबर सिक्स, उसमें लिखेंगे। तो ड्राइंग्स यहाँ पे ए और बी नहीं के तो ऑब्वियसली इंटरेस्ट भी उन्हीं को लगेगा। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से कैपिटल बढ़ेगा कम होगा? कम होगा, तो इसलिए उनके करंट अकाउंट में क्या करें अपन, डेबिट साइड में लिख रहे हैं। अब यहाँ पे सिक्स वर्किंग नोट हमारी बन रही है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, बड़े अच्छे से ध्यान से सुनोगे। यहाँ पे लिखे हमने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, यहाँ पे स्पेसिफिकली डेट दी हुई कि उन्होंने ड्राइंग्स कब करे, तो वैसे ही हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा प्रॉपर। तो यहां पर पहले ए की बात करते और फिर बी की बात करेंगे। तो ए की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे ए की अगर मैं बात करूं, उसने कब कब ड्राइंग्स के क्वेश्चन अच्छे समझना। ए की बात करता हूं पहले मैं, इसने ये दो हजार रुपए, उसके बाद यहाँ पे ये डेट ऊपर नीचे हो गई कुछ नहीं, ठीक है, ये और उसके बाद ये, तो ये तीन उसने एक तीस अप्रैल को, एक तीस जून को और एक कब किया, एक तीस अप्रैल, तीस जून और इकतीस दिसंबर। ध्यान से कैलकुलेशन में गड़बड़ नहीं करना बच्चों, जो कहूंगा ध्यान से समझना। तीस अप्रैल को अगर उसने ड्राइंग्स किया तो अप्रैल मंथ चले गया, मतलब ये जो दो हजार रुपए है वो इलेवन मंथ हो गया ना। तीस अप्रैल को ड्रॉ किया तो फिर मई जून जुलाई से आप थर्टी फर्स्ट मार्च तक काउंट करो तो ग्यारह महीने होते। तो यहां पर अगर देखो बच्चों तो ये इलेवन मंथ्स हो जाता है। अगर मैं तीस जून को करा तो फिर उसने जुलाई अगस्त से आप काउंट करोगे तो नाइन मंथ्स हो जाएगा उसका।
और उसने ये वाला जो ड्राइंग की इकतीस दिसंबर को दो हजार, तो इसमें कितने महीने आ जाएगा, थ्री मंथ्स आ जाएगा। तो ये दो चार दो ग्यारह नौ तीन, तो मेरे को कैलकुलेट करना रहेगा इंटरेस्ट, तो मैं डायरेक्ट ही करता हूँ, यहाँ पे एक ही बात करता हूँ, मैं एक ही पहले बात करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जब मैं कैलकुलेट किया तो एक अगर किया तो पहले उसने दो हजार रुपये ड्राइंग्स किया, ये दो हजार रुपये कितने महीने, टेन परसेंट, कितने महीने के लिए, इलेवन मंथ्स के लिए, इलेवन मंथ्स के लिए। उसके बाद उसने फिर चार हजार विड्रॉ किया, कितने परसेंट, टेन परसेंट, कितने महीने के लिए, नाइन मंथ्स के लिए। और फिर इकतीस दिसंबर को दो हजार विड्रॉ किया, कितने परसेंट, टेन परसेंट, तो कितना होगा मार्च तक, थ्री मंथ्स। जल्दी से कैलकुलेट करो और मेरे को अमाउंट बताओ कितना आ रहा है यहाँ पे ए के केस में। इसको वन एट्टी थ्री लिख लेना, थ्री हंड्रेड पचास टोटल five thirty three, five thirty three, okay. अब उसके बाद इसकी कैलकुलेट करो, बी का ड्राइंग्स कितना, बी भैया ने कब कब करे, ध्यान से बच्चों ध्यान से, बी ने कब कब किया, इकतीस मई को और तीस सितंबर को और अट्ठाईस फरवरी को। अब बताओ जो इकतीस मई को किया उसने कितने महीने हो गए, मई के बाद शुरू करो जून से, तो ये आता है टेन मंथ्स आता है। तीस सितंबर तो अक्टूबर से काउंट करोगे तो सिक्स मंथ्स आता है। और यहाँ पे अट्ठाईस फरवरी के बाद फिर एक महीना आता है, ए वन मंथ, तो दस छह और एक दो छह आठ, ओके। तो अपने को कैलकुलेट करना पड़ेगा, फाइव थर्टी थ्री करेक्ट। अब बी भैया का भी कैलकुलेट करो, दो हजार रुपए टेन परसेंट टेन मंथ्स, फिर उसके बाद उसने किया छह हजार रुपए दस परसेंट सिक्स मंथ्स के लिए, उसके बाद फिर उसने आठ हजार रुपए टेन परसेंट वन मंथ के लिए। तो यहाँ कैलकुलेट करो, दो हजार multiply by ten percent for ten months, one six seven, छः सौ ये आएगा तीन सौ, फिर आठ सौ डिवाइड बाय ट्वेल्व, सिक्सटी सेवन करो total one sixty seven plus three hundred plus sixty seven, ये आ गया फाइव थर्टी फोर, ये आ गया आपका फाइव थर्टी फोर।
534 डन। 533 और 534 ये आ गया हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स। बताओ इससे कैपिटल बढ़ेगा कम होगा? कम होगा। तो करंट अकाउंट के डेबिट साइड में लिखो 534 एंड 530, 533 एंड 534, मिलता जुलता ही अमाउंट आ गया, चलो कोई नहीं। तो यहाँ पे आप करंट अकाउंट ये रहा भाई 533 और 534। अब ये भी हमने कर ली, बस आखिरी बेटा ये क्वेश्चन अपनी आखिरी सांसें ले रहा है, घबराओ मत, अब मेरी बात ध्यान से सुनो। मैंने कहा बच्चों अब तो करंट अकाउंट क्लोज होगा, मैंने कहा यहां पे मैं लिखूंगा इनका क्लोजिंग बैलेंस है ना, यहाँ पे बैलेंस कैरीड डाउन लिखेंगे ना अपन, यहाँ पे मैंने लिखा सर ये क्लोज बैलेंस कैरीड डाउन आप यहाँ पे लिखोगे, मगर मुझे प्रॉफिट भी तो चाहिए, प्रॉफिट भी तो चाहिए, बाय शेयर ऑफ प्रॉफिट, ये शेयर ऑफ प्रॉफिट भी तो चाहिए या नेट प्रॉफिट जो भी लिखो। अब मैंने कहा भाई अकाउंटिंग इज एन इक्वेशन, को भी एक फिगर आप मिसिंग फिगर निकाल सकते हो, दो दो मिसिंग फिगर नहीं निकाल सकते बेटा। अब बच्चों मेरे को बताओ, अरे 533 534 क्यों लिए, 533 534 क्यों लिए, ये आया ना 533, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स ये आया ना 533 534 ही तो आया, और कितना आया 533 534 ही तो आया ना वो टोटल, तो उतना ही लिया मैंने। ओके, अब उसके बाद यहां ध्यान से सुनेंगे, अब बताओ अकाउंटिंग इज एन इक्वेशन बेटा। अब मुझे बताओ कि यहां पर जब अपन कैलकुलेट करें तो अकाउंटिंग तो एक इक्वेशन है, लेकिन यहाँ पे दो मिसिंग फिगर है, एक है प्रॉफिट और एक है आपका क्लोजिंग बैलेंस करंट अकाउंट। बच्चों आप मेरे को एक बात बताओ, क्या मैं यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस मेरे को पता है टोटल कितना, जो वर्किंग नोट नंबर 1 या 2 में मैंने निकाला था, मेरे को अमाउंट भी ख्याल है 170 टू 500, ये वर्किंग नोट नंबर 2 में निकाले थे, नहीं कहाँ कैलकुलेट करे थे अपन ने, वर्किंग नोट नंबर 3 में वन, अ, नहीं, करंट अकाउंट का बैलेंस कहाँ निकाले अपने, वर्किंग नोट नंबर 4 में निकाले, सॉरी 170 टू 500, तो 1,72,500 आपकी करंट अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस है टोटल ए बी और सी का। अब आप मेरे को बताओ, अब आप मेरे को बताओ, अरे भाई अब आप मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पे ध्यान दो अभी आप, अभी आप मेरे को बताओ कि किस तरीके से अपन उनके बैलेंस निकाल सकते हैं, किस तरीके से अपन उनका बैलेंस निकाल सकते हैं, किस चीज का बैलेंस निकाल सकते हैं अपन यहाँ पे, कि कैसे अपन उनका बैलेंस निकालेंगे, कौन सी चीज का बैलेंस, उनका, अ, करंट अकाउंट के क्लोजिंग बैलेंस का। तो प्रॉफिट निकाल सकते हैं, हाँ प्रॉफिट निकाल सकते हैं। प्रॉफिट कैसे निकाल सकते हैं, प्रॉफिट हम सिंपल, हमको क्लोजिंग बैलेंस पता है तो क्लोजिंग आप या तो कंबाइंड करंट अकाउंट बना के भी आप बेटा प्रॉफिट निकाल सकते हो, उन्होंने स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट का, तो अपन प्लस माइनस से कर लेते, प्लस माइनस से कर लेते हैं। ओके जस्ट 1 मिनट, अरे यार राउंड ऑफ करें ना उसको अपन, आप कैसे कर रहे हो, 533.3333 था तो राउंड ऑफ करें ना, 533 लिए उसको। अब पॉइंट, अरे ये बेटा कोई बात है, 50 के ऊपर रहता पॉइंट के बाद तो मैं 50 34 लेता था उसको मैं। ओके अच्छा 5 पॉइंट ठीक है, चलो अब ध्यान से मेरी बात सुने आप।
सिक्स सेवन दिए उसको, सब बराबर है वो। वन एटी थ्री लिए। चलो यहाँ ध्यान दो। ओके, अब सुने यहाँ पे अपने कैसे अपन अपन करंट अकाउंट का अब अपन कैसे प्रॉफिट निकाल सकते हैं, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट। तो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट अपने को क्वेश्चन में पूछा है, वहां पे आप लिखते जाएंगे। लिख रहा हूं मैं, क्या करो, मैं सिर्फ ये लिख रहा हूं बेटा, ये साइट को यहाँ पे कंबाइंड कैपिटल मेरे को पता है कंबाइंड कैपिटल कितने, कंबाइंड इनका करंट कितना है वन सेवेंटी टू फाइव हंड्रेड। इसमें से ये आइटम को मैं माइनस प्लस, इसमें ये आइटम में से इसको प्लस करूंगा, ये सारे आइटम माइनस करूंगा तो मेरा प्रॉफिट की टोटल फिगर आ जाएंगी, फिर उसको बांट दूंगा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। तो अब यहाँ पे लिखो आप करंट अकाउंट, जल्दी जल्दी लिखते जाएंगे अब। Current account balance as on thirty first March twenty two, ये वर्किंग नोट नंबर फाइव में लिखे थे कि फोर में लिखे थे, इतने वर्किंग नोट्स रहते इन सब, फोर्थ में लिखे थे भाई। चलो ठीक है, वर्किंग नोट नंबर फोर्थ से आया आपका, ये कितना है आपका one lakh seventy two thousand five hundred. अब इसमें अपन ये जो डेबिट के आइटम है ये लिख लिया अपन वन से, अब ये आइटम को ऐड करते जाएंगे। अब यहाँ पे आप ऐड करो, ऐड करेंगे अपन आपका इन ड्रॉइंग्स, ड्रॉइंग्स ए का एट थाउजेंड, बी का सिक्सटीन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर थाउजेंड। फिर ऐड करेंगे interest on drawings, interest on drawings A का फाइव थर्टी थ्री, बी का फाइव थर्टी फोर, तो ये आ गया आपका one zero one zero six seven, one zero six seven. और आपका बैलेंस भी है वहां पे किसका फाइव टू थाउजेंड जो आपका करंट अकाउंट का बैलेंस, उसको भी ऐड, ऐड वाले सर यहीं लिख लूं मैं, ओके ठीक है, ऐड वाले टोटल अच्छा यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, ये नेक्स्ट स्लाइड में मैं लिख रहा हूँ, आप कंटिन्यूशन में लिखना। उसके बाद ऐड में एक और आपका जो आपके current account balance of, current account balance of कौन है भाई, वो बी था ना, बी का of B as on thirty first March twenty one, ये कितना था बेटा दो हजार रुपये। तो प्लस वाले आइटम अपन ने सारे लिख लिए, चलो जल्दी से टोटल करो उसकी, one seventy two five hundred plus twenty four plus one zero six seven plus दो हजार रुपये, तो ये आ रहा है आपका one nine nine five six seven. Less उसमें से करो, वो जब क्रेडिट्स वाले जो आइटम है तो आप लेस करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे जब आप लेस करेंगे कितना आ रहा है आपका, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पहले लिख लो, interest on capital ए बी और C. Interest on capital A का कितना है आपने 5625 था, बी का था 4500 और सी का कितना था अपना 3375। तो 5625 प्लस 4500 प्लस 3375, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपका 4387, एक सेकंड कुछ गड़बड़ किया मैंने, इतना अमाउंट कहते हैं 5625 प्लस 4500 प्लस 3375, 13,500, 13,500। उसके बाद आपने करंट अकाउंट में और वहां पे क्या लिख रखे हो, करंट अकाउंट में आपका ये ओपनिंग बैलेंस तो लिखता हूं मैं 5000। उसके बाद सैलरी लिख लो, सैलरी लिखो, सैलरी 24 24 18, ओके। सैलरी ए बी सी 24,000, 24,000 और ये 18,000, तो 24, ये आ गया आपका 66,000। बस अब इसके बाद अपना आखिरी जो बैलेंस, जो इसका बैलेंस जो था आपका current account balance, current account balance, एक सेकेंड, ये करंट अकाउंट बैलेंस किसका है, करंट अकाउंट बैलेंस यहाँ पे करंट अकाउंट बैलेंस ए का 5,000 रुपये, 5,000 rupees. Current account balance of A as on 31 March, इसका क्रेडिट बैलेंस था भैया, गड़बड़ नहीं करना, 31 मार्च 22, 5,000 रुपये, ओके, 5,000 रुपये। अब जल्दी से बताओ यहाँ पर अपना क्या आ जाएगा, प्रॉफिट। सो यहाँ पे one ninety nine five sixty seven minus तेरह हजार पाँच सौ, यहाँ पे 66,000 और ये 5,000, तो ये आ गया एक लाख पंद्रह हजार, एक लाख पंद्रह हजार सिक्सटी सेवन। ये आ गया है net profit, net profit for the year, net profit for the year, गड़बड़ नहीं होना चाहिए बेटा। अब ये net profit for the year है एक लाख पंद्रह हजार सिक्सटी सेवन, आपने यहाँ पे ला लिया पे। अब यहाँ पे ध्यान से 1,15,000। अब आप बोलेंगे सर 1,15,000 को इसको कैसे बांटोगे, मैं एक मिनट है, एक मिनट यहाँ पर आप मेरे को बताओ, ये जो भी प्रॉफिट है 1,15,000 और ये 1,15,067, इसको मैं कैसे बांटू। अभी मैं एक मिनट का शांत बैठता हूं मैं, फिर आप सोच के मेरे को बताओ ये एक one lakh fifteen thousand sixty seven को कैसे बांटू ए बी सी में, बांट दो इक्वल रेशो। देखो यही उम्मीद थी मेरे को कि ऐसा जवाब दोगे तुम लोग कि one lakh fifteen sixty seven को बांट दो इक्वली, मेरे को यही उम्मीद थी। मेरे को बताओ ये सही जवाब है क्या बेटे, ये एक लाख पंद्रह, one lakh fifteen thousand sixty seven को इक्वली बांट देना चाहिए क्या?
वाह वाह किशन, वाह वाह, और बताओ, और जवाब दो, इक्वल और कोई है? अरे वाह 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 अमित जी, क्या जवाब दे रहे हो आप लोग, वेरी गुड वेरी गुड। और कोई जवाब? ये हुई ना भौमिक बात, बस यही सुनना था मुझको। पहले के तीन मंथ ब्रेक कर दो, फैंटास्टिक। सब बोले जा रहे हैं बाटो equal ratio one is to one is to one में। अरे ये तो सोचो आप लोगों को मेहनत करके मैंने पढ़ाया, यहाँ पे समझाया, ये बना के उद्देश्य ही ये था, ये बता, यहाँ पे दिख रहा है आपको, इसका पर्पज ही ये था कि पॉइंट समझे। ये जो प्रॉफिट पूरे साल का है भाई साहब, ये तीन महीने के प्रॉफिट ए और बी में टू इस टू वन में बटेगा। तो वेरी गुड भौमिक, आपने क्या बोले, सही जवाब दिए बेटा। आपने कहे कि इसको तीन महीने को टू इस टू वन में यहाँ पे ब्रेक करो, तीन महीने और नौ महीने में, ये टू इस टू वन में ए और बी में बटेगा और ये ए बी सी में वन इस टू वन में बटेगा, समझे आप? तो इसके लिए ये कह रहे बोले जा रहे हैं इक्वल बांटो इक्वल बांटो, मैं बोल रहा हूँ एडवांस क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आ गया, बारह पंद्रह मार्क आएगा, अभी तक आया भी नहीं, बस इंतजार में आप जो अटेम्प्ट दोगे, बस उसने बोला मैं जब भी आऊंगा, कसम खाया है क्वेश्चन में कि जो अटेम्प्ट ये बच्चों का है उसी अटेम्प्ट में आऊंगा, ठीक है, ओके। अब ध्यान से अब आ जाओ यहाँ पे, इस पे अपन इतनी वर्किंग नोट बन गए, सिक्स सेवेंथ, यहाँ पे सेवेंथ लिखो जल्दी, seventh allocation of, allocation of profit, allocation of profit कितना है प्रॉफिट आपका, allocation of profit, total profit कितना है आपका, अभी कैलकुलेट करें, एक लाख पंद्रह, one lakh fifteen thousand sixty seven, तो यहां पे लिखो three months profit, three months profit. अब ऐसे ही मानेंगे इक्वल प्रॉफिट प्रोपोर्शनेट बांटेंगे उसको, पूरे साल कांस्टेंट प्रॉफिट हुआ one lakh fifteen thousand sixty seven, ये तीन महीने का, और nine months profit, nine months profit one lakh fifteen thousand sixty seven, ये आपका नाइन मंथ का। चलो करो कैलकुलेट, one lakh fifteen sixty seven, ये आया आपका two eight, two eight seven six seven, okay two eight seven six seven, one lakh fifteen zero sixty seven multiply by nine multiply by nine divide by twelve, eighty six three hundred, तो two eight seven six seven eighty six three hundred, तो ये आपका वही आपका one lakh fifteen thousand sixty seven, okay. अब या ए बी और सी, ओके बांटेंगे इसमें जल्दी, ओके ओके। अब ध्यान से सुनो मेरी बात, हाँ अब बताओ ए की जब बारी आई तो बेटा ए को जो आपका ये उसको ट्वेंटी, ये ए पे किसका राज, ये वाले प्रॉफिट पे किसका हक है, ए का और बी का, ए का और बी का ये A B A B two is to one, ये A B C one is to one is to one, one is to one is to one. Okay, तब यहाँ पे अपन बांटेंगे, ए को तो दोनों जगह मिल रहा है, तो ए भैया को हमने बोले 28,767 का कितने परसेंट, ये इसका रेशियो टू इज टू, इसका रेशियो कितना टू इज टू वन था, तो इसको टू बाई थ्री एक ये मिलेगा ए भैया को, और दूसरा वो नीचे 86,300 में उनको मिल जाएगा वन बाई थ्री इक्वल। चलो करो कैलकुलेट। बी में भी यहाँ पे 28,767 में वन बाई थ्री बी भैया का, और ये भैया 86,300 में one by one by three B भैया का। उसके बाद यहाँ पे तो इनको कुछ भी नहीं थे ही नहीं है, तो फिर क्यू, अब यहाँ पे आपका 86,300 का वन बाई थ्री इनका। तो आपने 3 और 9 मंथ्स में बांटे। अब जल्दी जल्दी से प्रॉफिट बता दो प्लीज, सही सही बताना प्लीज। हाँ ओके, 28,767 two by three, okay, plus 86,300 divided by 3, ये आ रहा है four seven nine four four point six six है, तो यहाँ पे लिख लो 47945 कर लो इसको। ओके, पॉइंट सिक्स सिक्स है, पॉइंट के लिए रोया मत करा करो। 28767 multi divide by 3 M plus 86,300 divide by 3 M plus, ये आ रहा है 38 3 8 3 5 6 लिख लो इसको, 5 6। अब ये 86 86 300 डिवाइड बाय 3, तो ये आ रहा है 2 8, यहाँ पे टोटल ख्याल रखना बेटा 2 8 7 6। अब एक चीज ख्याल रखना, टोटल ऊपर मैच होना चाहिए, राउंडेड ऑफ का आगे पीछे थोड़ा हो सकता है। देखो यहाँ पे 4 7 टोटल मेरी उतनी आना चाहिए ना, एक लाख पंद्रह हजार ये सिक्सटी सेवन, तो 4 7 9 4 5, एक मिनट, 4 7 9 4 5 प्लस 3 8 3 5 6 प्लस 2 8 7 6 7, तो ये आपकी सिक्सटी एट रुपये, एक रुपये ज्यादा आ रहा है, तो किसी को भी एक रुपये कम कर देना, किसी को भी एक रुपये कम कर देना। इसको कर दो आप, इसको आप 44 कर दो। अब रोना मत, अरे रे पॉइंट सिक्स सिक्स आ रहा है, अरे चलता है, वो नीचे टोटल मैच होना चाहिए ना, ऊपर जो आपकी ये टोटल प्रॉफिट है ये मैच होना चाहिए। वो राउंड ऑफ में चार आने आठ आने वो उसके मत रोया करो, वे एक्लियर्स भी एक रुपए की आती है जो शोर मचाएंगे उसके लिए, ठीक है। तो आपने ऊपर 4 कर लिया, बराबर हो गया 1,15,000 और वो आपको 67 डन, ठीक है, ओके।
आप टू, आप किसी का भी एक, आप उसका सी का भी सिक्स सिक्स करते तो वो भी चलता था, ठीक है, उसमें कोई ऐसा भारी बात नहीं। अब जाओ जल्दी से, कहां पर आप जाएंगे, अब आप जाएंगे इसके, आ, इस केस में करंट अकाउंट में जाएंगे इनके, और करंट अकाउंट में लिखेंगे यहाँ पे शेयर ऑफ प्रॉफिट, यहाँ पर आप लिखेंगे वर्किंग नोट नंबर, ये कहाँ से ला आपने, वर्किंग नोट नंबर सेवन, इतनी वर्किंग नोट बन गई है क्वेश्चन में, ठीक है भाई। लिखो फोर सेवन नाइन फोर फोर, उसके बाद थ्री एट थ्री फाइव सिक्स और two eight seven six seven, two eight, अरे भाई मेरे को इन्हें, हाँ बराबर आ रहा है, अब आप देखते रहो, वन वन फाइव करेक्ट है भाई साहब, करेक्ट है, ठीक है। आप कैलकुलेशन देखो अपना, ठीक है। अभी आपने प्रॉफिट यहाँ पे लिखे तीनों का, ये अभी तीनों का यहाँ पे प्रॉफिट लिखो। अब उसके बाद ये प्रॉफिट आपने लिख दिया, अब ये बैलेंसिंग फिगर आ जाएंगे। अब करंट अकाउंट में जाओ और आप, आप यहाँ पे लिखो करंट अकाउंट का पांच हजार प्लस चौ-, five thousand plus five six two five plus चौबीस हजार plus four seven nine four four, तो ये आ गया आपका eight two five six nine, eight two five six nine minus eight thousand minus five three three, seven four zero three six, चार हजार पाँच सौ प्लस चौबीस हजार plus three eight three five six, ये आया आपका six six eight five six, six six eight five six minus two thousand minus sixteen thousand minus five three four, four eight three two two, three three seven five plus eighteen thousand plus twenty eight seven six seven, so ये आ रहा है fifty thousand one forty two, fifty thousand, okay fifty thousand one forty two, इतने ही आएगा fifty thousand one forty two. Okay, तो ये आपका बैलेंसिंग फिगर है, ये लिख देता हूँ यहाँ पे, ये बैलेंसिंग फिगर है। ये क्वेश्चन आएगा आपको बारह से पंद्रह नंबर के लिए, दिख रहा छोटा, इतनी सारी वर्किंग है, ठीक है। अब आपने फिगर यहां से, ये आपके समझ के लिए कर रहा हूं मैं, अब ये फिगर आपके यहां से यहां पे आ जाएंगी, लिखो अब आप यहाँ पे सेवेंटी फोर, ये आपने क्या आप स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाए वहां पे लिखो seventy four zero thirty six four eight three two two five zero one forty two, five zero one forty two, done. Okay, डन। सर ये हमारा फाइनल ये क्वेश्चन खत्म हुआ। समझ में आया आपको? अराउंड वन एंड हाफ आवर से अपन इसको डिस्कस कर रहे और ये क्वेश्चन फाइनली यहाँ पे खत्म। आज इस क्वेश्चन को आपको भी प्रैक्टिस करना है, ठीक है। वैसे तो प्रैक्टिस डील किए रहते, लेकिन एक बार आज मैं होमवर्क आपको भले ही मैं रेगुलर वो जो प्रैक्टिस क्वेश्चन के होमवर्क नहीं दूंगा, लेकिन इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को यहाँ पर अपन एक बार आप खुद से कैलकुलेट यहाँ पर करेंगे। समझ में आई चीज आपको? तो खुद से आपको इस क्वेश्चन को एक बार प्रैक्टिस करना रहेगा। सो यहाँ पे ये क्वेश्चन हमारा <clears throat> क्वेश्चन नंबर यहाँ पे कौन सा था हमारा क्वेश्चन नंबर जो भी था सेवेंथ, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ यहाँ पे खत्म होता है। सो क्वेश्चन नंबर एट बहुत डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन बहुत लेंदी नहीं, लेकिन थोड़ा एवरेज है। तो क्वेश्चन नंबर मैं एट भी कर ले तो फिर आपको ब्रेक भलाई दूंगा। तो थोड़ा सा अभी आधा पौन घंटा तीस से चालीस मिनट पेशेंस रखना, उसके बाद फिर आपको ब्रेक मिल जाएगा। ओके ओके, ध्यान से चलो। द फॉलोइंग इज द, मैं ना थोड़ी दिन के लिए, थोड़ी देर के लिए आप लोगों का चैट यहाँ बंद कर देता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से सुनो। The following is the position of assets and liability of A plus B who does not maintain complete books of account, who does not maintain complete books of account. Capital of A at the beginning of the year was rupees 10,000 more than B and interest on capital is allowable at 10% of opening capital, of opening capital बेटा, ठीक है। अब ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। यहाँ पे मैं आपके अगर कुछ कोई अगर पॉइंट्स आपने लिखे तो मैं एक साथ आखिरी में रीड करूंगा, अभी बस आप मेरी बात को यहाँ पे ध्यान से सुनेंगे। अब उसने अपने से कहा कि यहाँ पे क्वेश्चन में कहता है कि capital of, capital of A at the beginning of the year was rupees 10,000 more than B. तो कैपिटल जो आपका बी का, इसका ए का जो कैपिटल था बी से दस हजार रुपए ज्यादा था साल के शुरुआत में, और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उसने क्वेश्चन में कहा दस परसेंट, ठीक है। तो उसने कहा फिर cash in hand, cash at bank as per passbook, ये सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों। एज पर क्या बोला उसने, पासबुक। तो यहाँ पे cash at bank as per passbook बोला। अब आप मेरे को बताओ, जब हम लोग स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बोले या बैलेंस शीट जब आप अपनी बुक्स में लिखते, अपनी बुक्स में जो बैलेंस शीट बनाते उसमें पासबुक के हिसाब से बैलेंस लिखते क्या Cash Book? Cash Book के हिसाब से। तो एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। तो इसने कहा stock at shop at cost, sundry debtors, sundry creditors, furniture, machinery. तो इस तरह उसने ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस हमको यहाँ पे दिया। तो इसके बाद additional information, additional information, additional information. Partners have drawn A rupees 3000 per month and B rupees 2000 per month. No interest is chargeable on drawings. No interest is chargeable on drawings. ठीक है, उन्होंने ड्राइंग्स पे उस पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। ड्राइंग्स पर मंथ बताया उसने ए और बी की। फिर हमसे कहते हैं stock at shop include goods sold for rupees 5000 at a profit of 20% not yet delivered. इस पे बात करेंगे। Depreciate furniture, uh, 10%, machinery 20% on, on closing balance. किसके ऊपर बोला उसने हमको, किसके ऊपर बोला उसने, ऑन क्लोजिंग बैलेंस। अरे भाई नाराज क्यों हो रहे हो, Okay, on closing balance. Okay, फिर कहता है as on thirty first March twenty two cheque deposited but not credited by bank rupees 9000 and check issued not presented for payment of rupees 6500. Bank has also debited our account by rupees two, uh, 200 as bank charges. अब देखो क्या हुआ यहाँ पे, ये जो डी वाला पॉइंट है ये किससे रिलेटेड है आपका, ये रिलेटेड है Bank Reconciliation Statement. तो सर यहाँ पे हमने तो फाउंडेशन में पढ़े थे, इंटर के सिलेबस में नहीं है, मत होने दो ना इंटर के सिलेबस। और देखो ये जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे अभी क्वेश्चन नंबर 8, ये इंस्टीट्यूट के मटेरियल का क्वेश्चन नहीं, ना आरटीपी में आया, ना एमटीपी, ना ही उनके कभी सजे, सजे एग्जाम में भी आया। तो ऐसे क्वेश्चंस, यूनिक क्वेश्चन जो लाते हैं, कभी भी कोई भी अटेम्प्ट में इंस्टीट्यूट पूछ सकती है, ठीक है। तो ध्यान से अब आप मेरी बात यहाँ पे सुनेंगे। तो उसने Bank Reconciliation Statement से रिलेटेड है डी पॉइंट बेटा। तो डी पॉइंट जब Bank Reconciliation Statement से रिलेटेड है मतलब बीआरएस बना, लेकिन एक चीज ख्याल रखना कि यहाँ पे जो आप लोगों को जो बैलेंस दिया, बैलेंस एज पर इसने जो यहाँ पे जो आपको बैलेंस दिया, बैलेंस एज पर ये पासबुक दिया, बैलेंस एज पर क्या दिया इसने, पासबुक दिया बेटा। तो यहाँ पर आपको इकतीस मार्च, 31 मार्च 2022 की बात कर रहा है, मतलब ये जो इंफॉर्मेशन 31 मार्च 2022, ये जो है मेरा 31 मार्च 2022 की बात कर रहा है, क्योंकि 21 में क्या हुआ, 21 में कुछ भी एडजस्टमेंट नहीं है बीआरएस का। इसका मतलब जो बैलेंस एज पर Cash Book है, बैलेंस एज पर पासबुक है 31 मार्च 2021 की, वही बैलेंस 31 मार्च 2000, वही बैलेंस Cash Book का होगा। I mean to से कि यहाँ पे जो आपका ये पासबुक का जो, पासबुक का जो ये बैलेंस है, ये जो पासबुक का जो बैलेंस है वही बैलेंस Cash Book का भी रहेगा। ऐसा क्यों सर कि 31 मार्च 2021 को जो पासबुक का बैलेंस यहाँ पे जो दिया है वही बैलेंस Cash Book का रहेगा, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? वो मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको क्वेश्चन में जो बीआरएस से रिलेटेड एडजस्टमेंट दिया है वो कौन सी तारीख को दिया, 31 मार्च 2022। मतलब ये 20,200 जो एज पर पासबुक और एज पर Cash Book में इसमें डिफरेंस रहेगा, इसमें डिफरेंस नहीं रहेगा क्योंकि इसमें कुछ डिफरेंसेस के यहाँ पे रीजन ही या एडजस्टमेंट ही नहीं है। ये एडजस्टमेंट किसका है, 31 मार्च 2022 का। तो ये Cash Book और पासबुक का डिफर करेगा, तो इसलिए अपने को बीआरएस इस तारीख का बीआरएस नहीं बनाना है, हमको बी आर, हमको इस तारीख का बीआरएस नहीं बनाना है। बीआरएस किस तारीख का बनाना है हमको, 31 मार्च 2022 इस तारीख का हमको बीआरएस बनाना है, इस तारीख का बीआरएस बनाना है। ध्यान से अब आप सुनिए। अब उसके बाद, और अगर आपको अभी कोई डाउट आ रहे हैं तो आप उसको लिख लेना कहीं पे, ठीक है, फिर आखिरी में मैं एक साथ देखूँगा और पूछ रहा फिर जवाब दूँगा। तो यहाँ पर अब उसके बाद उसने हमसे पूछा क्या, उसने पूछा prepare statement of profit and loss for the year ended 31 March 22 and a balance sheet on the as on that. तो उसने अपने को प्रॉफिट एंड लॉस पूछा और वो बैलेंस शीट। अब बैलेंस शीट मतलब यहाँ पे वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बोले या बैलेंस शीट, एक ही चीज, मतलब एक ही चीज यहाँ पे उसने बैलेंसेस तो दिया, तो अपन ये मान लेंगे उन्होंने कि अकाउंटिंग साइकिल फॉलो करें। एनीवेज अपने को पीएनएल और बैलेंस शीट बनाना है।
अब सबसे पहले मैं यहाँ पे कहूँ कि मैं कैसे शुरू करूँ, मेरे को अगर मैं सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मैं क्या स्टेटमेंट ऑफ अफेयर, या आप उसको स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेरे को इस तारीख का बनाना पड़ेगा। क्यों स्टेटमेंट, ये दोनों तारीख का स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाना पड़ेगा, क्यों? To find out the capital. अब यहाँ पर इसने आपने को वर्डिंग बनाई, उसने यूज किया प्रिपेयर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट, हाँ स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट बन जाएगा, मगर ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल लगेगा ना अपने को, जब भी तो अपन प्रॉफिट निकाल पाएंगे। ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल लगेगा जब भी तो हम लोग प्रॉफिट निकाल पाएंगे। तो पहले हम लोग स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स ये दो तारीख का बनाते और उसके बाद उनके प्रॉफिट, कैप, ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल पता चल जाएगा। Then we will prepare the statement of profit to find out the profit, फिर प्रॉफिट अपन डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। लेकिन <clears throat> यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स कॉलमनर फॉर्म में नहीं बनाते, क्यों? क्योंकि आपको एडजस्टमेंट बहुत है इसमें, तो कॉलमनर फॉर्म में बताओ तो थोड़ी सी वो है। तो अपन पहले इस तारीख का स्टेटमेंट ऑफ अफेयर एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, इस तारीख का स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाते ऊपर, और उसके नीचे फिर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाते अपन ये वाली तारीख का, तो ऊपर नीचे पहले अपन दो कॉलम बना लेते हैं ऊपर नीचे, क्योंकि एडजस्टमेंट है तो प्रॉपर हो रहा है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे ओके, सो आप यहाँ पे लिखोगे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर ये कौन सा है हमारा एट और पेज नंबर फोर्टी वन है, I think page number forty one, okay page number forty one, okay ध्यान से, ध्यान से बाबा। तो आप पहले यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स यहाँ पे लिखेंगे, statement of affairs, statement of affairs as on first of April twenty one. तो ऊपर नीचे बना लेते क्योंकि एडजस्टमेंट से, ठीक है। तो इसको आप ज्यादा नहीं, छह सात लाइन का सिर्फ आप ड्रॉ करेंगे, सात आठ लाइन का सिर्फ ड्रॉ करेंगे, okay. Liabilities, amount, assets, amount, liability, amount, assets, amount, okay. अब सबसे पहले आप यहां पर देखोगे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर। अब यहां पे जो इंफॉर्मेशन दी अपने को, कैश इन हैंड दो हज़ार पांच सौ, तो आप यहां पे लिखोगे एसेट साइड में कैश इन हैंड दो हज़ार पांच सौ। उसके बाद कैश एट बैंक। अब बोलेंगे सर ये तो एज पर पासबुक है, लेकिन इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को पासबुक और Cash Book का बैलेंस सेम है। क्यों? क्योंकि एडजस्टमेंट इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस में है। तो जब फिर अपना Cash Book और पासबुक का अलग है तो फिर अपन वहां पे बीआरएस बनाएंगे, यहाँ पे कोई नहीं, तो यहाँ पे आपका cash at bank, cash at bank कितना है पंद्रह हजार दो सौ, पंद्रह हजार दो सौ। फिर ये आपका stock at shop at cost, तो ये आपका स्टॉक है बीस हजार रुपए का, ओके। उसके बाद आपका सन्ड्री डेटर्स, ये एडजस्टमेंट अभी आपने को करना है इकतीस मार्च दो हजार बाईस को करना है यार, डेटर से तेईस हजार का, sundry debtors, sundry debtors ये कितना है आपका 23,000, सन्ड्री डेटर्स 23,000। ओके, उसके बाद यहाँ पे sundry creditors 32,000, sundry creditors, sundry creditors 32,000। उसके बाद फर्नीचर 6,000, फर्नीचर 6,000। उसके बाद है आपका मशीनरी 20,000, मशीनरी 20,000, मशीनरी 20,000। अब यहाँ पे टोटल 2,500 प्लस 15,200 प्लस 20,000 प्लस 23,000 प्लस 6,000 प्लस 20,000, तो ये आ रहा है आपका 86,700, 86,700 माइनस 32,000, ये आ गया आपका 54,700। से कैपिटल का बैलेंसिंग फिगर, ओके 54,700। तो यहाँ पे हमारे कैपिटल का लेकिन कौन सी तारीख का बैलेंसिंग फिगर है, ये हमारा 1 अप्रैल 2021 को। अब अपन स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और एक बनाएंगे, कौन सी तारीख का, 31 मार्च दो हजार बाईस का। तो आप यहाँ पे लिखेंगे statement of affairs as on 31 March 22, as on 31 March 22। इसको ड्रॉ करेंगे आप, इसको थोड़ा सा ज्यादा ड्रॉ करना बच्चे, 12 एक लाइन का ड्रॉ करना, अराउंड, अराउंड 12 लाइंस का। मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिख लेता हूं आगे का। लायबिलिटीज अमाउंट एसेट्स अमाउंट, तो इसके आगे का जो पोर्शन है वो मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिख लूंगा। ओके, इतना आप ड्रॉ करो। ओके, इसको आप 12 एक लाइन का ड्रॉ करना आपने, अराउंड 12 लाइन का। ओके ठीक है, लिखे आपने अराउंड 12 लाइंस को, उसको ड्रॉ कर लेंगे। अब ध्यान से अच्छे से हर चीज को समझेंगे। यहां पर उसने अपने से कहा इस बार कैश इन हैंड कितना है 5200, तो एडजस्टमेंट जिस पे रहा तो एडजस्टमेंट अपने को करना रहेगा। सो कैश इन हैंड कितना है आपका 5200, तो आप यहां पे लिखो cash in hand, cash in hand पांच हजार दो सौ। उसके बाद अब इस पे ना इसको अपन कैश एट बैंक इस पे एक वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा रिलेटेड टू बीआरएस। तो क्यों? क्योंकि इस तारीख को 31 मार्च 2022 को यहाँ पे जो 20,200 आप मेरे को पता है इस पे आप बीआरएस में यहाँ पे एडजस्टमेंट है, यहाँ पे एडजस्टमेंट आप लोगों के, तो यहाँ पे आप कैश एट बैंक भलाई लिखना चाहते हो तो लिख दो कैश एट बैंक, अभी ब्लैंक छोड़ना कि उस पर वर्किंग नोट बनाऊंगा मैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिया उसने, अभी वाली फिगर अपन ने लिए नहीं, कैश एट बैंक स्टॉक दिया आपको 25,000। अब बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट आ रहा है, ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। वो कहता है कि स्टॉक 25,000 का है, लेकिन जब मैं पॉइंट नंबर बी पढ़ता हूं तो कहता है stock at shop includes, stock at shop includes goods sold for rupees 5000 at a profit of 20% not yet delivered. अरे भाई हमको फिजिक, हमको क्या देखना है यहाँ पे, आप वो बोलते हैं कि स्टॉक आपने सेल हो गया, include goods sold, already sold हो गया, लेकिन उसकी डिलीवरी नहीं हुई। अब इसको ना उससे मत कंपेयर कर लेना इंश्योरेंस क्लेम चैप्टर, अरे फिजिकल स्टॉक नहीं निकालना अपने को, अपने को देखना कि हम किसके मालिक। उसने बोला कि यहाँ पे गुड्स सोल्ड हो चुका लेकिन वो स्टॉक में काउंट हो गया। क्यों काउंट हो गया? क्योंकि हमारे पास डिलीवर्ड नहीं था, तो वो एक्चुअल में स्टॉक का पार्ट नहीं है, ठीक है। अभी वहां पे इसको अब इंश्योरेंस क्लेम से मत बोला, वहां पे physical stock on the date of fire अपन देखते थे। यहाँ पे उसने बोला कि गुड्स सोल्ड हो गया, ठीक है, तो भाई चला गया वो गुड्स सोल्ड हो गया, तो हमारे स्टॉक में आना नहीं चाहिए था, लेकिन वो बोलता है कि 20% नॉट येट डिलीवर्ड बोलता है, twenty percent, sorry at a profit of 20%, मतलब कि ये जो 5,000 रुपए आपके हैं, अगर मैं बोलूं cost plus profit, cost plus profit क्या होता है बच्चों? सेल्स। कॉस्ट प्लस प्रॉफिट क्या होता है? सेल्स होता है। तो मैंने आपसे कहा कि ये 20% किस पे, प्रॉफिट ऑफ 20%, हम यही मानेंगे जब कुछ नहीं बोला सेल्स का, तो ये कॉस्ट आपकी कितनी हो गई 80। तो आप मेरे को बताओ ये 5,000 रुपए से सेलिंग, सेलिंग प्राइस दी है 5,000, तो मैं इसकी अगर कॉस्ट निकालना चाहूँ तो निकाल सकता हूँ? हाँ हाँ निकाल सकते। ये 5,000 अगर 100 है, 5,000 अगर 100 है तो 80 कितना, प्रॉफिट निकालना है, 5,000 अगर 100 है तो 20 कितना, वो आप सेलिंग प्राइस से माइनस करो तो कॉस्ट पे आ जाओगे। तो इसका मतलब जो आपके स्टॉक में जो 5,000 रुपए का जो जिसकी सेल वैल्यू है और उसकी कॉस्ट 4,000 रुपए आएंगी, क्योंकि 5,000 अगर 100 है तो 80 कितना, वो आता है 4,000। मतलब आपका जो स्टॉक आपने लिखे 25,000 रुपए का, उसमें से 4,000 का स्टॉक ऐसा है जो बिक चुका है, जो बिक चुका वो स्टॉक में काउंट होना नहीं चाहिए। तो गुड सोल्ड बोला यहाँ पे, सोल्ड जो बिक चुका है। अब मैं इसका डेटर से भी कोई कनेक्शन है मैं उसमें बात करूंगा, लेकिन अब यहाँ पे आप लिखो स्टॉक, यहाँ पे आप लिखो स्टॉक। मैंने कहा कि स्टॉक तो 25,000 रुपए का दिया है क्वेश्चन में, लेकिन ये सोल्ड हो चुका है, तो भाई मेरे को जो सोल्ड हो चुका है उसकी कॉस्ट कितनी, उसकी कॉस्ट कितनी, 25,000, ये टोटल कॉस्ट दी। यहाँ पे देखो क्वेश्चन में क्या बोला उसने, यहाँ पे stock at shop at cost, ये कॉस्ट पे लिखा हुआ है, कॉस्ट पे 25,000 रुपए, तो जो गुड्स बेचे उसकी कॉस्ट कितनी, तो वो 5,000 रुपए सेलिंग प्राइस है, तो अगर वो 100 है तो 80 कितना, तो मैं कहता हूं ये 5,000 रुपए पांच हजार रुपए अगर सौ है तो अस्सी कितना, पांच हजार रुपए अगर सौ है तो अस्सी कितना, ये हो गया चार हजार रुपए। तो जो गुड्स बिक चुका उसकी कॉस्ट थी चार हजार रुपए, वो आपके स्टॉक में इंक्लूड था। सर पांच क्यों नहीं माइनस करे? बच्चे पांच इसलिए नहीं माइनस करे क्योंकि सेलिंग प्राइस, वो सेलिंग प्राइस है पांच और अपनी स्टॉक किस पे रहता है, कॉस्ट पे, तो उस पर कॉस्ट पे इंक्लूड है, तो कॉस्ट अपन माइनस करेंगे तो पच्चीस हजार माइनस चार हजार ये कितना होता है आपका, ये होता है आपका ट्वेंटी वन थाउजेंड, ये होता है ट्वेंटी वन थाउजेंड। ओके, इसीलिए अपन ने क्या करे, यहाँ पे चार हजार रुपए स्टॉक में से माइनस करे क्योंकि वो गुड्स जो बिक चुका था जिसकी कॉस्ट चार हजार रुपए थी वो स्टॉक के में इंक्लूड हो गया था, तो वो आपने क्या करे, चार हजार रुपए यहां से क्या करे, माइनस। अब मैं कहता हूं यहाँ पे कि किसी के बच्चे के दिमाग में शायद ये सन्ड्री डेटर्स पे पहले मैं लिखता हूं, फिर मैं आपसे बात करता हूं। अब आपने यहाँ पे इतना लिखे, आपने इतना जो आपने यहाँ पे लिखे, इसके बाद कंटिन्यूएशन में आपने लिखना सन्ड्री डेटर्स, सन्ड्री डेटर्स, और इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझना। मैंने कहा सन्ड्री डेटर्स क्वेश्चन में कितना दिया हुआ, सन्ड्री डेटर्स क्वेश्चन में कितना दिया है, सन्ड्री डेटर्स क्वेश्चन में हमको दिया थर्टी टू थाउजेंड। अभी मेरी बात सुनना, मैं भी कुछ यहाँ पे चीज लिखाने वाला आपको, थर्टी टू थाउजेंड यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ रेफर नोट वन। सर ये रेफर नोट वन क्यों लिखे, अब मैं बताता हूँ क्या है रेफर नोट वन, अभी लिखा के दूंगा आपको। अब कुछ के दिमाग में शायद ये बात आ सकती है कि जो आपने कहे कि जो स्टॉक था हमारा, स्टॉक जो हमारा दिया हुआ है यहाँ पे, ये स्टॉक कितना दिया हमारा, स्टॉक जो पच्चीस हजार रुपए का है, उसमें चार हजार रुपए का ऐसा स्टॉक है जो बिक चुका है लेकिन वो क्लोजिंग स्टॉक में काउंट हो गया। तो हमने क्लोजिंग स्टॉक में से माइनस करे चार हजार, सेलिंग प्राइस पांच थी उसको कॉस्ट पे लेकर आए चार हजार, तो चार हजार माइनस कर आउटर कॉलम पे हमारा स्टॉक हम जिसके मालिक है वो इक्कीस हजार रुपए आ गया। अब क्या हो रहा है यहाँ पे क्वेश्चन पे कि इक्कीस हजार रुपए आ गया, ठीक है, लेकिन शायद कोई बच्चे के दिमाग में ये चीज आ सकती है और आती भी है तो सही बात है, आती भी है तो सही बात है। क्या चीज दिमाग में आ सकती है? दिमाग में ये चीज आ सकती है कि सर आपने स्टॉक में काउंट कर ली, लेकिन क्या उसको सेल्स की एंट्री फिर पास करे थे क्या आपने? अगर आपने स्टॉक में काउंट कर ली तो हो सकता है ना आपने सेल्स में उसको काउंट नहीं करे हो, ये भी हो सकता है आपने स्टॉक में उसको काउंट कर ली, जबकि नहीं करना चाहिए क्योंकि सोल्ड हो गया तो आपने स्टॉक में से हटा दी, वो एक पोर्शन ठीक है, लेकिन क्या आपने सेल्स की एंट्री प्रॉपर की, क्या सेल्स में वो पांच हजार रुपए को लिए ना बराबर, क्योंकि सोल्ड हो चुका था, सेलिंग प्राइस पांच थी, तो क्वेश्चन में कुछ स्पेसिफाई नहीं किया, जो पांच हजार रुपए जो थे जिसकी सेलिंग प्राइस पांच थी, कॉस्ट चार हजार रुपए थे, तो पांच हजार रुपए सेल्स में माने के नहीं माने, स्टॉक में आपने मान लिए थे तो क्या सेल्स में माने कि नहीं माने, तो क्वेश्चन में स्पेसिफाई नहीं किया, तो we have to take an assumption. तो मैं अजम्पशन यहाँ पे लूंगा, तो मैं ऐसा अज्यूम करता हूँ कि हाँ सेल्स में उन्होंने, इसमें नोट लिखा के दूंगा आपको कि सेल्स, हाँ वो सेल्स पांच हजार रुपए में इंक्लूड है, सेल्स की एंट्री पास करेंगे, क्योंकि मैं ऐसा अजम्पशन ले रहा हूँ कि सेल्स की एंट्री ने पास कर लिए थे लेकिन स्टॉक डिलीवर्ड नहीं है तो रखा हुआ था, तो काउंटिंग करते वक्त हमने उस, उनका स्टॉक भी काउंट कर लिया, ऐसा है। तो स्टॉक उनका भी काउंट कर, स्टॉक में से माइनस करें लेकिन सेल्स की एंट्री बराबर पास करें, हम ऐसा अज्यूम करें। लेकिन अगर कोई बच्चा बोलता है नहीं सर मुझको ऐसा लगता है सेल्स की एंट्री के बारे में कुछ बोला नहीं, वो पांच हजार में सेल्स में लिए नहीं ली, तो सेल्स की एंट्री उन्होंने पास नहीं करे होंगे। अगर आप ऐसा अजम्पशन लेते हो तो गलत नहीं हो, सीए इंटर के बच्चे हो, फाइनल में और अजम्पशन आएंगे, तो आप गलत नहीं हो, दोनों सही है। इंफॉर्मेशन नहीं थी तो आप अजम्पशन ले रहे हो, तो आप अजम्पशन क्या ले रहे हो कि एक इसमें मैं सोच रहा हूं आपको कि भाई ठीक है स्टॉक में काउंट हो गया तो मैंने स्टॉक से हटा दिया, सेल हो चुका है, स्टॉक में काउंट हो गया, डिलीवर्ड नहीं हुआ तो इसलिए हमारे पास रखा था, तो काउंट हो गया गलती से मैंने स्टॉक में से हटा लिया। लेकिन क्या सेल्स के एंट्री हुई क्या, तो कुछ बोला नहीं, तो दोनों अजम्पशन चलते हैं। एक बोल सकता है सेल्स की एंट्री पास हो चुकी है तो फिर डेटर्स में कुछ चेंज है, लेकिन अगर कोई बोलता है नहीं सर सेल्स की एंट्री पास नहीं हुई तो फिर डेटर्स टू सेल्स, फिर डेटर्स में पांच हजार रुपए ऐड करना पड़ेगा। तो ऐसे अजम्पशंस हमको लेना पड़ता है। सीए इंटर पे आ गए, फाइनल में और ज्यादा अजम्पशन आएंगे। तो मैंने ऐसा अजम्पशन लिया और मुझको ऐसा लगता है ये बेहतर अजम्पशन है जो मैं अजम्पशन ले रहा हूँ कि मेरे पास यहाँ पे वो जो पांच हजार रुपए था, वो जो पांच हजार रुपए जो आपका था, वो पांच हजार रुपए का आपने क्या करे, आप पांच हजार रुपए के आपने सेल्स की एंट्री पास हुई होंगी, वो तो स्टॉक हमारे पास रखे था क्योंकि गुड्स डिलीवर नहीं होता, तो काउंटिंग में हमने भी उसको क्या करे, उसको अपने वहां से गुड्स काउंटिंग में वो भी आ गया, इसलिए स्टॉक में से हमने माइनस कर दिया उसकी कॉस्ट को, डेटर्स को छेड़ने की जरूरत नहीं, हम ऐसा अज्यूम करें कि बराबर उसमें सेल्स की एंट्री पास हुई भी। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक नोट आपको ब्रैकेट में लिखा, रेफर नोट वन, उस पर मैं नोट लिखा दूंगा कि बच्चे के दिमाग में उससे पहले ही चीज मैंने आपको एक्सप्लेन करा। अब मैं यहाँ पे क्वेश्चन में देखता हूं तो हमने ये माने कि सेल्स में इंक्लूड डेट, सेल्स की एंट्री पास हुई है तो डेटर्स में कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। अब सन्ड्री क्रेडिटर है आपका ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, तो आप यहाँ पे लिखो sundry creditors, sundry creditors, sundry creditors twenty three thousand, sundry creditors twenty three thousand. उसके बाद आपको फर्नीचर छह हजार का दिया, लेकिन फर्नीचर से रिलेटेड उसने क्या बोला कि आपको यहाँ पे Depreciation लगाना है दस परसेंट और Depreciation फर्नीचर पे दस परसेंट, मशीनरी पे बीस परसेंट। अब और समझना, देखो यहाँ पे अगर मैं फर्नीचर की बात करूँ तो फर्नीचर में कोई बदलाव नहीं है, वो छह हजार से छह हजार पर ही है, तो उसमें कुछ इतना नहीं है तो छह हजार पे लगा दूंगा। लेकिन जो आपका मशीनरी वो बीस हजार से पच्चीस हुई है। तो एक ऐसा क्वेश्चन अपन ने कल करे थे जिसमें कोई एडिशन हुआ था, और एडिशन कब हुआ था अपन ने सोच अजम्पशन ली थी कि मिड ऑफ द ईयर वो एडिशन होते छह महीने का Depreciation वहां पे लिए थे जो एडिशन वाले पोर्शन। लेकिन मैं यहाँ पे कैलकुलेट अगर मैं करूँ तो आप बोल सकते हो कि सर बीस का पच्चीस हुआ, ऐसे सोचना पड़ता है हर क्वेश्चन में बेटा, बीस का पच्चीस हुआ तो बोल सकता है कोई कि सर मशीनरी ओपनिंग है आपका बीस हजार रुपए, उस पर बीस परसेंट लगा दो, और जो आपका बीस परसेंट लगा, बीस हजार है ओपनिंग, उस पर बीस परसेंट लगा दो, और बीस का पच्चीस मतलब पांच हजार से बड़ा, तो जो एडिशन हुआ वो अजम्पशन ले लो कि मिड ऑफ द ईयर पांच हुआ एडिशन पांच हजार का, तो उस पर आप छह महीने का लगा लो। मैं करता ऐसा, मैं ऐसा अजम्पशन लेता, लेकिन क्वेश्चन में मेरे को स्पेसिफिकली बोला कि आप ये दस परसेंट और बीस परसेंट Depreciation चार्ज करो किस पे, क्लोजिंग बैलेंस पे। तो यहाँ पर अपनी अकल नहीं लगा सकते, मिड ऑफ द ईयर हुआ बीस से पच्चीस और मिड, यहाँ पर अपनी अकल नहीं लगा सकते। यहाँ पे जो आपका क्लोजिंग बैलेंस है, ये जो क्लोजिंग बैलेंस उसने अपने को क्वेश्चन में बोला, बस ख-, बात होगी खत्म। जो बोला उसने तो इस पे आप लगा दोगे जो रेट यहाँ पे, इस पे छह हजार पे आपको उसने बोला कि यहाँ दस परसेंट फर्नीचर पे और मशीनरी पे कितना आपको बीस परसेंट, तो जो आपको रेट बोला क्लोजिंग बैलेंस पे उसने बोला, तो सीधा हम उसको क्लोजिंग बैलेंस पे लगा देंगे। सो अब आप यहाँ पे, अब आप यहाँ पे लिखेंगे फर्नीचर, फर्नीचर, फर्नीचर है छह हजार रुपए का, उस पे Depreciation, उस पे Depreciation टेन परसेंट, ये कितना आपका छह सौ, तो ये आ गया आपका पांच हजार चार सौ। उसके बाद मशीनरी वो आपकी पच्चीस हजार की, उस पे क्लोजिंग बैलेंस पे बोला तो उस पे Depreciation उसने कितने परसेंट बोला, ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट आ गया पांच हजार, तो आउटर कॉलम हो गया आपका बीस हजार रुपये, आउटर कॉलम कितने पे आ जाएगा आपका बीस हजार रुपये, ठीक है। अब उसके बाद सारी चीजें अपन ने लिख ली, लेकिन एक चीज अपनी बची हुई, कौन सी चीज बची हुई, Bank Reconciliation Statement. आप बोलेंगे सर बैंक का बैलेंस लिख दो ना, अब यही तो कहानी है बच्चों, अब आएगा असली मजा, ठीक है। बैंक का बैलेंस यहाँ पे वो जो दिया बीस हजार दो सौ, वो किसके हिसाब से, पासबुक के हिसाब से। अपने को किसके हिसाब से चाहिए, Cash Book के हिसाब से। बोलेंगे सर आपने दो हज़ार इक्कीस में तो नहीं करे क्योंकि वहां पे एडजस्टमेंट ही नहीं था, तो मेरे को यहाँ पर जो पॉइंट नंबर डी के जो एडजस्टमेंट है लेना पड़ेगा और बैलेंस इस पर Cash Book निकालना होगा। तो इसके बाद ये जो अपन ये जो बैलेंस लिखेंगे यहाँ पे बैंक का, उस पर अपन वर्किंग नोट बनाएंगे। तो पहले तो आप यहाँ पे लिख लो, पहले आप यहाँ पे एक नोट लिख लो, रेफर नोट वन बोला ना, वो लिख लो, नोट एक। First it is assume that, it is assume that goods which are not yet delivered, okay, which are not yet delivered has been recorded as sales, it is the goods sold but not yet delivered. Okay, ऐसे लिख लेंगे, अच्छा ठीक है ना। Therefore, therefore no adjustment in debtors, in debtors. Okay, इस तरह लिखेंगे। तो आपने माना कि जो गुड्स सोल्ड है लेकिन अभी डिलीवर्ड नहीं तो स्टॉक में काउंट हो गए थे, but has been, but not it has been correctly, has been recorded, has been correctly recorded as sales, therefore no adjustment in debtors. Okay, अब हम लोग ये डिस्कशन करेंगे, अब हम लोग ये डिस्कशन करेंगे कि आप मुझे ये बताओगे कि क्या हम लोगों का जो बैंक का बैलेंस है वो सही है, बैलेंस इस पर जो वहां पे पासबुक लिखा है, हमको कैसे चाहिए बैलेंस इस पर, कैसा चाहिए हम लोग को, Cash Book चाहिए। ओके, सो हमको बैलेंस इस पर Cash Book चाहिए, लेकिन यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू का यहाँ पे एडजस्टमेंट है बीआरएस के, तो हमको यहाँ पे वर्किंग नोट नंबर वन बनाना पड़ेगा। सो यहाँ पे लिखो working note number one, working note number one, उसका नाम हम देंगे यहाँ पे Bank Reconciliation Statement, Bank Reconciliation Statement. Okay okay, Bank Reconciliation Statement. ऐसा नहीं है सेल्स लिखा है इसका मतलब सेल्स में काउंट हो गया, ऐसा नहीं है। वहां पे सोल्ड लिखा हुआ वाला गुड स्टॉक जो काउंट मतलब सेल्स में काउंट हो गया, सोल्ड हुए बाद एंट्री पास हुई कि उसका क्वेश्चन चल रहा है, not necessary कि वो पास हो गया उसमें। Bank Bank Reconciliation Statement as on thirty first March twenty two. Okay, अब यहां पे ध्यान देंगे, सिर्फ ये पहले बीआरएस बनाएंगे। अब ध्यान से Bank Reconciliation Statement कुछ याद है आपको? CA Foundation में आ गए वापस तुम, अब CA Foundation पढ़ रहे हो तुम लोग, अभी देखता हूँ तुमको CA Foundation कितना याद है, CA Foundation कितना याद है यहाँ पे अपन डिस्कस करते, ठीक है। चलो भाई आ जाओ वापस CA Foundation पे। हमको यहाँ पे जो बैलेंस दिया हुआ है, यहाँ पे जो कैश एट बैंक है जो लिखा हुआ है, अब मेरे को ये, ये cash at bank as per passbook, अब ध्यान से हमारे हिसाब से ये जो बीस हजार दो सौ है, Cash Book के हिसाब से डेबिट बैलेंस होता है और पासबुक के हिसाब से तो cash at bank as per passbook. अब बोलेंगे सर वहां पे लिखा नहीं कौन सा बैलेंस है पासबुक के हिसाब से, तो हमेशा नॉर्मल अजम्पशन लेना पड़ता है, फाउंडेशन में ही पढ़ा तो हमेशा जनरली हमारा पैसा, जनरली हमारा पैसा बैंक में जमा होता है, तो हमारे हिसाब से डेबिट बैलेंस क्योंकि हमको बैंक से पैसा लेना है, और बैंक के हिसाब से क्रेडिट बैलेंस क्योंकि उसको हमको पैसा देना है। तो यहां पर आप लिखेंगे, इसीलिए आपको पासबुक के हिसाब से दिया है, तो आप यहां पे लिखेंगे credit balance, Credit balance as per credit balance as per passbook, credit balance as per passbook दिया आपने को twenty thousand two hundred, twenty thousand two hundred. इसमें एडजस्टमेंट करेंगे, कुछ ऐड होते, ऐड में तीन चार लाइन रखना और कुछ लेस होते। अब ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, अभी मेरे को Bank Reconciliation Statement ही आपको पढ़ाना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। अब ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। तो जब भी आपको क्रेडिट बैलेंस दिया हुआ रहता है, तो आपने फाउंडेशन में भी पढ़े होंगे, जब भी आपको क्रेडिट बैलेंस दिया हुआ होता है, किसी का भी रहे, Cash Book रहे पासबुक रहे, तो यहाँ पर क्या चीज होती है, क्रेडिट बैलेंस जब दिया रहता है, क्रेडिट बैलेंस स्टार्टिंग पॉइंट अगर आपका है तो इंक्रीज अगर रहा तो आपको लेस करना है, और अगर डिक्रीज अगर आपका रहा तो आपको ऐड करना है। ये बीआरएस का पॉइंट था आपका, ठीक है। अब ध्यान से, वो हमसे कहता है यहाँ पे कि यहाँ पे उसने कहा हमसे कि as on thirty first March twenty two cheque deposited but not, cheque deposited but not credited by bank rupees nine thousand. मैं एक एक करके पढ़ रहा हूं। हमने चेक जमा कराए बैंक में, तो भैया ये, ये पासबुक और ये Cash Book, तो हमने बैंक में पैसा जमा कराए, तो हमने बैंक में डिपॉजिट करे, चेक जमा कराए, तो हमने Cash Book में बढ़ा दिए, हमने Cash Book में बढ़ा दिए। तो मुझको ये बताइए, Cash Book में बढ़ा दिए, हमने बीस हजार, हमने नौ हजार रुपए का चेक जमा तो Cash Book में बढ़ा दिए, लेकिन बैंक ने अभी तक हमारे अकाउंट को क्रेडिट नहीं किया, तो हमको, हमें Cash Book को पासबुक से मिलना है। ये Cash Book है, ये पासबुक है, Cash Book को पासबुक से मिलना है, इंक्रीज के डिक्रीज, इसको करेंगे अपन डिक्रीज। तो बच्चों यहाँ पे ये डिक्रीज क्या होगा आपका, add. So will write down here BRS, okay, cheque deposited, cheque deposited but not yet, but not yet credited, cheque deposited but not yet credited by bank, कितना अमाउंट है, नौ हजार रुपए। ओके, तो आपने क्या देखिए, मैंने बोला हमने बैंक में जमा कराए, तो हमने क्या करे, Cash Book को बढ़ा दिए, लेकिन बैंक ने बढ़ाया क्या नहीं, तो Cash Book को पासबुक से मिले, इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, तो डिक्रीज होगा तो हमने क्या करते हैं यहाँ पे डिक्रीज, जब क्रेडिट बैलेंस स्टार्टिंग पॉइंट है तो क्या करते हैं अपन उसको ऐड। ओके, उसके बाद हमसे आगे कहता है वो, आगे कहता है a cheque issued not presented for payment rupees six thousand five hundred. हमने चेक इशू करे छह हजार पांच सौ का, लेकिन अभी तक जिसको भी इशू करे बैंक में उसने प्रेजेंट नहीं किया, तो मैंने Cash Book में कम कर दिया छह हजार पांच सौ से। अब जिसको भी चेक दिया बैंक में अभी तक उसने कलेक्ट नहीं किया जाके, तो Cash Book को पासबुक से मिले, इंक्रीज के डिक्रीज, इंक्रीज, तो इंक्रीज यहाँ पे क्या करते हैं अपन माइनस, तो यहाँ पे लिखेंगे cheque issued, cheque issued but not yet presented in bank, cheque issued but not yet presented in bank, ये आपका six thousand five hundred but not yet presented in bank, six thousand five hundred. Okay, अब उसके बाद यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे bank has also debited our account by rupees two hundred as bank charges. तो बैंक ने हमको बैंक चार्जेस लगाए, कितने के बैंक चार्जेस लगाए, दो सौ रुपए के। तो ये पासबुक में बैंक ने हमारे अकाउंट को दो सौ रुपए से कम करा, दो सौ रुपए से कम करा क्योंकि बैंक चार्जेस लगा, दो सौ रुपए से हमारे अकाउंट को कम किया। अब Cash Book को पासबुक से मिला इंक्रीज के डिक्रीज, डिक्रीज, तो डिक्रीज अपन क्या करते, ऐड। तो आप यहाँ पे लिखोगे bank charges, bank charges charged by bank, charged by bank, कितना अमाउंट है, दो सौ। तो अब यहाँ पे आप बैलेंस इस पर Cash Book निकालेंगे, दो हजार, बीस हजार दो सौ प्लस नौ हजार प्लस दो सौ, तो ये आ रहा है आपका twenty nine thousand four hundred minus six thousand five hundred, तो ये आपका आ गया twenty nine, twenty two thousand nine hundred. अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, ये आ गया आपका debit balance as per cash book, debit balance as per cash book. अब थोड़ा सा दिमाग से सोचना और मुझको जवाब देना। अब मेरे पास यहां पे ये बैलेंस एज पर पासबुक था, बैलेंस एज पर Cash Book मेरा आ गया। तो क्या ये बाईस हजार नौ सौ रुपए, बाईस हजार नौ सौ रुपए जो आ रहा है, क्या मैं यहां पे बाईस हजार नौ सौ रुपए जो आ रहा है, क्या मैं बाईस हजार नौ सौ लिख दूं जाके Cash Book में? अब सवाल का जवाब दो ना, अब इंपॉर्टेंट, अब आप मेरे को जवाब दो, बाईस हजार नौ सौ क्या करेंगे, बाईस हजार नौ का, नौ सौ रुपए का, बाईस हजार नौ सौ रुपए का क्या करा जाएगा बताओ आप मेरे को। बैलेंस इस पर Cash Book, सही जवाब दिया आप लोगों ने, ठीक है। यास्मीन, किशन, ठीक है, वो एडलेस ऊपर बच्चों ने, अनन्या, भौमिक, असना, ठीक है, आपने सही बात। अब मैं ये सवाल कर रहा हूं, ये लिख दूं बाईस हजार नौ सौ जाके, अब इसका जवाब दो मेरे को, मैं थर्टी सेकेंड्स वेट करता हूं। बाईस हजार नौ सौ आप मेरे को बताओ, जाके मैं लिख दूं बैलेंस शीट में। अब बोलो, अब बताओ आप मेरे को, बैलेंस शीट में नोट कर सकते हैं अच्छा, बैलेंस शीट में नोट कर सकते हैं आप, अच्छा लिख लो आपके सर, फैंटास्टिक। कौन है ये? फैंटास्टिक, नो, हितेश ने नो बोला, क्यों नहीं बोले? फैंटास्टिक। भौमिक, तुमने बैंक चार्जेस को एडजस्ट कर दो सर Cash Book में, fantastic, very good, very good, ये पॉइंट था असली। अब सुनो मेरी बात, फाउंडेशन में आपने क्या पढ़े थे, अब सुनो मेरी बात, ये जो चेक डिपॉजिटेड, आप सुनो मेरे, वेरी गुड, वेरी गुड, जिसने पॉइंट सोचा वेरी गुड। यहां पे देखो cheque deposited but not yet credited by bank, ये कौन सा चार रीजन होते हैं Cash Book और पासबुक में डिफरेंस होने का? हाँ सर, चार रीजन होते हैं। कौन से? Recorded by bank but not recorded by us, error committed by bank, error committed by us, और recorded by us but not recorded by bank. तो Bank Reconciliation Statement का आपका अकाउंटिंग से कोई लेना देना नहीं होता, लेकिन आप जो, मगर आप अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू सोचो, पहला अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू सोचो, cheque deposited but not yet credit, भाई ये तो रिकॉर्डेड बाय अस, Recorded by us but not recorded by bank, recorded by us but not recorded by bank. हमने तो लिखे थे ना चेक डिपॉजिट करे, बैंक ने नहीं लिखा, लेकिन बीआरएस में हम लिखते हैं क्योंकि to find out the reason. लेकिन यहाँ पे ये भी जो तो हमने चेक इश्यू करे बैंक में प्रेजेंट नहीं करा, तो ये भी वही है, recorded by us, recorded by us but not recorded by bank, but not recorded by bank. हमने लिखे थे, बैंक ने नहीं लिखा था। मगर आप ये चेक, ये वाला पॉइंट अगर मैं कहूं यहां पे कि cheque bank charges charge by bank, तो ये जो रीजन है recorded by bank but not recorded by us, but not recorded by us, मतलब बैंक ने तो लिखा लेकिन हमने नहीं लिखे, हमने नहीं लिखे। इसका मतलब भाई हमको तो एडजस्टेड Cash Book बना, हमको तो सही फिगर लिखना है, बीआरएस बना लिए, लेकिन बीआरएस का फिगर, बीआरएस के हिसाब से जो Cash Book आ रहा है that doesn't mean कि वो हम जाके बैलेंस शीट में लिख देंगे, बैलेंस शीट में करेक्ट अमाउंट लिखना पड़ता है। तो ये चारों में से अगर मैं सोचूं तो आप मेरे को बताओ यहाँ पे कौन सा कारण, कौन सा अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप सोचो तो अकाउंटिंग में हम दो चीज लिखते हैं, जब एक ये बीआरएस में चारों रीजन लिखते हैं, लेकिन जब अकाउंटिंग करते बच्चों तो उसमें वो लिखना पड़ता है कि जो एरर कमिटेड बाय, हमने कोई गलती करे, या recorded by bank but not recorded by, ये दो रीजन अकाउंटिंग में हमको लिखना होता है, क्योंकि बैंक ने लिखा हमने नहीं लिखे तो लिखो, हमने गलती करे तो सुधारो, ये दो चीज अकाउंटिंग में आती है। इसीलिए इसके बाद हमको इसी में कंटिन्यूएशन में मैं लिखता हूं adjusted Cash Book, adjusted Cash Book. तो एडजस्टेड Cash Book में जब बनाता हूं, एडजस्ट Cash Book बोला था किसकी बात हो रही है, बैंक कॉलम की बात हो रही है Cash Book में। ओके, तो ये एडजस्टेड Cash Book अगर मैं यहां पर बोलूं, ये एडजस्टेड Cash Book में यहां पे अगर मैं कहूं, एक minute, okay, adjusted Cash Book बोलूं तो मैंने वहां पर बैलेंस लिखा टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, जो आपने ऊपर से जो कैलकुलेट करे बाईस हजार नौ सौ। अब बताओ मेरे को बैंक चार्जेस की क्या एंट्री पास होगी, बैंक चार्जेस की एंट्री क्या पास होगी, बैंक चार्जेस बैंक ने लगा तो bank charges account debited to bank account, तो मैंने यहां पे क्रेडिट करा बैंक चार्जेस, कितना अमाउंट है वो दो सौ रुपए। अब जो ये बैलेंस आएगा बाय बैलेंस कैरीड डाउन बाईस हजार सात सौ रुपए, बाईस हजार सात सौ रुपए। ओके, ये जो आएगा आपका बाईस हजार नौ सौ और ये बाईस हजार नौ सौ, ये जो फिगर आपकी आई है ये आपकी करेक्ट फिगर है, ये आपकी करेक्ट है, ये करेक्ट फिगर आई है।
ओके, तो बाईस हजार आप नौ सौ रुपए नहीं लिखेंगे, बाईस हजार सात सौ रुपए लिखेंगे। ओके डन, समझ में आई चीज आपको। तो आप Cash Book में कितना लिखेंगे, बाईस हजार नौ सौ लिखूं क्या बाईस हजार सात सौ लिखूं? हम Cash Book, ओ सॉरी बैलेंस शीट में कितना लिखूं, बाईस हजार नौ सौ के बाईस हजार सात सौ, बाईस हजार सात सौ, क्योंकि दो सौ रुपये अपने को रिकॉर्ड करना पड़ेगा। Okay okay done, very good. अब यहाँ पे आप जाओ, अब यहाँ पे आप लोग हमने जो ये बनाए स्टेटमेंट, यहाँ पे लिख लो वर्किंग नोट नंबर आपने वन में कैलकुलेट करें बाईस हजार सात सौ रुपए। अब आपने सारे आइटम लिख ली, अब आप जल्दी से बच्चों इसकी टोटल करके बैलेंस निकालेंगे। अब जल्दी जल्दी पांच हजार दो सौ प्लस बाईस हजार सात सौ प्लस इक्कीस हजार, ओके इक्कीस हजार प्लस बत्तीस प्लस पांच हजार चार सौ प्लस बीस हजार, तो ये आ रहा है आपका one lakh six thousand three hundred, one lakh six thousand three hundred, one lakh six thousand three hundred minus twenty three thousand, तो ये आ रहा है आपका eighty three thousand three hundred. तो ये कैपिटल का बैलेंस आपका, कैपिटल का बैलेंस ये आ गया, बैलेंसिंग फिगर, कैपिटल का बैलेंस आ गया बैलेंसिंग फिगर, ये आपका कितना है आपका फिफ्टी फोर थाउजेंड, ऊपर सेवन हंड्रेड आया ओपनिंग और क्लोजिंग आया eighty three thousand three hundred. Okay, अब इसके बाद अपने को क्या करना रहेगा, इसके बाद सिंपल अपने को आ, इसका ये बनाना रहेगा combined capital. If you want I can give you break, कोई प्रॉब्लम नहीं, जल्दबाजी में नहीं कराता मैं, अगर आप बोलो तो मैं आपको ब्रेक दे दूं, उसके बाद फिर अपन इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। अपने को इसमें क्या बनाना है, कंबाइंड कैपिटल अकाउंट बनाना रहेगा अपने को, to find out the profit, to find out to find out the profit. Okay, हाँ और ना बोले, ब्रेक यू वांट ब्रेक, कोई दो घंटे हो गए काफी, तो अगर चाहिए तो कोई फिर कम, अरे बोलो यस और नो, कंटिन्यू सर, ठीक है चलेगा। फिर सेकंड इसके बाद वाला जो सेकंड होता है हमारा ब्रेक के बाद वो छोटा सा रहेगा फिर, sir you can continue. Okay चलो ठीक है, इसको कंप्लीट कर लेते। अब देखो, अब आप बोलेंगे सर वैसे तो आप यहां पर ये बना लो, कहेंगे मुझको क्या चीज बना लो, कंबाइंड कैपिटल अकाउंट बना लो, तो उससे वो वैसी कंबाइंड कैपिटल ओपनिंग क्लोजिंग लिख के सारी चीजें लिखेंगे, अपना प्रॉफिट निकल जाएगा, प्रॉफिट दोनों पार्टनर्स को दे देंगे, और स्टेट में अगर उसने अपने को ये बोला तो आप उसके बाद फिर बांट देंगे, उसके बाद statement of profit and loss भी बना सकते हैं एड और लेस करके। लेकिन वो सारी चीजें मैं करता हूँ। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज ये कि ओपनिंग कैपिटल इसने ना अपने को अलग अलग से दिया नहीं, मगर उसने ये इन्फॉर्मेशन दी capital of A at the beginning of the year was rupees ten thousand more than B. तो उसने बोला जो साल की शुरुआत का जो कैपिटल ए का बी से दस हजार रुपये ज्यादा था। तो जब हमने यहाँ पे कैलकुलेट करे अभी, तो ओपनिंग कैपिटल कितना आया अपना, ओपनिंग कैपिटल कितना आया बच्चों यहाँ पे जो कैलकुलेट करे अभी, ओपनिंग कैपिटल fifty four thousand seven hundred. से एक काम करो fifty four thousand seven hundred यहाँ पर आप लिखो calculation of Calculation of opening capital of A and B हम निकाल सकते हो उसको, मैं बताता हूँ कैसे, बहुत सिंपल। अगर मैं कहूँ let us assume that capital of B, आपने उसको एक्स मान ली, ए का कैपिटल दस हजार रुपए बी से ज्यादा है, तो मैं कह सकता हूँ then capital of A equals to X plus ten thousand. समझ में आ रहा है मैंने क्या लिखा? बताता हूँ। ए का कैपिटल बी से दस हजार रुपए ज्यादा है, तो बी का कैपिटल अगर एक्स है तो ए का कैपिटल एक्स प्लस टेन थाउजेंड होगा ना, दस हजार उसका ज्यादा। मेरा आपसे, मेरा कैपिटल सपोज आपसे दस हजार रुपए ज्यादा, आपका कैपिटल एक्स है तो मेरा एक्स प्लस टेन थाउजेंड होगा। तो मैं टोटल कैपिटल मेरे को therefore total capital equals to X का जो अगर मैं बोलूं total capital equals to X plus X plus ten thousand. So B का आपका ये हो गया एक्स और ये आपका ए का X plus ten thousand. Okay simple. Okay अब यहाँ पे टोटल कैपिटल जो ओपनिंग कैपिटल आया अपना फिफ्टी फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड आया, वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में लिखा हुआ है। यहाँ पे हो जाएगा two X plus ten thousand, two X plus ten thousand. तो यहाँ पे अगर आप, अ, एक्स कैलकुलेट करें तो यहाँ आ जाएगा ना फिफ्टी फोर सेवन हंड्रेड, ये आ रहा है आपका twenty two thousand three hundred and fifty, ये आ गया एक्स। तो ये एक्स किसका आपने माने थे, ये बी का कैपिटल था, तो बी का twenty two thousand, twenty two thousand three fifty sorry आपका कैपिटल आ गया। Therefore A's capital, A's capital X plus ten, X plus, तो एक्स यहां पर आया twenty two thousand five hundred, sorry twenty two thousand three fifty plus ten thousand, तो एक्स आया आपका बाईस हजार तीन सौ पचास, तो ये हो गया इसका तैतीस बत्तीस सॉरी thirty two thousand three fifty, और बीस कैपिटल वो है आपका twenty two thousand three fifty. तो ये टोटल ओपनिंग कैपिटल का बाइफर्केशन मिल गया अपने को fifty four thousand seven hundred, fifty four thousand seven, जो ये ना वही आएगा ना फिफ्टी फोर थाउजेंड सेवन ये आएगा। ओके तो हमारे ओपनिंग कैपिटल इंफॉर्मेशन से दिया था अपन ने निकाल, अलग अलग करके नहीं दिया था, लेकिन बोला ए का कैपिटल बी से दस हजार ज्यादा है तो बी को एक्स माने तो ए का X plus ten thousand, total capital पता है फिफ्टी फोर सेवन हंड्रेड, तो इक्वेशन से अपन ने निकाल दी यहाँ पे। ओके अब इसके बाद अपने को आप इसको चाहो तो इस फॉर्म में भी बना सकते हो। किस फॉर्म में? मैं कंबाइंड कैपिटल बनाए तो वो भी चलता है, और अगर आपको स्टेटमेंट वाले फॉर्म में बनाए, स्टेटमेंट वाले प्लस माइनस करे वो भी चलता है आपको, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कंबाइंड कैपिटल बना तो फिर ऑल्टरनेटिवली स्टेटमेंट भी बता देता हूँ आपको। तो आप यहाँ पे लिखो कंबाइंड कैपिटल अकाउंट। आप बोलेंगे कंबाइंड कैपिटल क्यों लिख रहे हो? क्योंकि मेरे को क्लोजिंग कैपिटल का बाइफर्केशन नहीं पता, ओपनिंग कैपिटल का पता है। ओके, इसको ड्रॉ करेंगे आप आठ एक आठ दस लाइन का। ओके, सबसे पहले opening capital, opening balance, opening balance अभी अभी निकाले ऊपर ए का और बी का। ए का कितना था? 32,350, बी का 22,350, तो वो टोटल आपका 54,700। ओके, क्वेश्चन में हम लोगों को यहाँ पे interest on drawings, interest on capital कुछ दिया है क्या देख लेंगे हम। तो आपका पॉइंट नंबर ए में उसने बोला यहाँ पे कैपिटल है 3,000 रुपए पर मंथ और 2,000 per month, no interest is chargeable on drawings. तो ड्राइंग्स पे कोई इंटरेस्ट नहीं है, चलो अच्छी बात। तो पहले ड्राइंग्स तो लिखो, ए बी 3,000 रुपए पर मंथ, तो ये 12 महीने, 12 महीने, तीन थ्री थाउजेंड पर मंथ, ये 12 महीने का, तो ये आ गया आपका 36,000। ये आपका दो हजार रुपये, दो हजार रुपये पर मंथ, तो 12 महीने का, ये आ गया आपका 24,000। ये हो गया आपका टोटल 60,000, 60,000। ओके, उसके बाद क्वेश्चन में ड्राइंग्स पे तो इंटरेस्ट नहीं, लेकिन interest on capital opening balance पे 10% बोला है, तो यहाँ पे लिख लो by interest on capital, interest on capital, interest on capital A B opening capital पे बोला, तो 32,350 का 10%, 22,350 का 10%, तो ये आ गया आपका 3235, 2235, 5470। Okay done. अब यहाँ पे अपने को क्लोजिंग कैपिटल पता है टोटल वाला, टू क्लोजिंग बैलेंस अपन स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाए, उसमें क्लोजिंग बैलेंस कितना है वहां पे आपका, अभी निकला था कितने, कितना आया था 83,300, 83,300, 60 प्लस 83,300, 143,300, फिर 54,700 प्लस 5470 माइनस 143,300, ये आया आपका प्रॉफिट आ गया, नेट प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर Eight three one three zero, one forty three three hundred, one forty three three hundred. Okay simple. अब ये प्रॉफिट को अपन बांट सकते हैं, अपन बांट दो, A's profit equals to eighty three thousand one thirty. इसमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है, बीस प्रॉफिट, eighty three thousand और one thirty, eighty three thousand one thirty. अब बताओ प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो पूरे क्वेश्चन में हमको कुछ भी दिया हुआ नहीं है, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जब नहीं दिया रहता तो क्या मानते अपन, इक्वल, इक्वल मानते। तो ये आ गया आपका forty one thousand five sixty five, forty one thousand five sixty five. समझ में आया? ओके, तो आपने इक्वल करे। अब अगर चाहो तो स्टेटमेंट फॉर्म में भी बना दो, ऐसे से भी चलता है। स्टेटमेंट फॉर्म में बोला तो अपन इसको बना सकते हो, ऑल्टरनेटिवली लिख लेते, बस पांच मिनट लगे, फिर प्रॉमिस, फिर ब्रेक है आपको। ओके फिनिश कर दो, अरे ऐसे ही होना बस, नो सर कंप्लीट कर दो, very good very good. Okay तो बच्चों ये लिखे, अब आखिरी पड़ाव बस खत्म ही हो रहा है, जल्दी से लिखो यहाँ ऑल्टरनेटिवली, एग्जाम में कोई एक तरीके से लिख के आना। ऑल्टरनेटिवली आप लिखो statement of, statement of profit and loss. Okay यहां पे मैं लिखता हूं closing capital, closing capital question में अपना आया था eighty three thousand three hundred. अब वो जो आपने डेबिट करो उन आइटम्स को ऐड करो ड्राइंग से, सिर्फ वहां पे ड्राइंग्स ए भैया बी भैया, ए का था थर्टी सिक्स, बी का था ट्वेंटी फोर, टोटल कितना हो गया सिक्सटी, सिक्सटी हो रहा है ना, हाँ sixty thousand. So eighty three three hundred plus sixty, so ये आ गया आपका one forty three, one lakh forty three thousand three hundred less opening capital, opening capital अलग अलग पता है तो लिख लो, ए बी, ए का कितना आया है, एक मिनट, सॉल्यूशन और वर्किंग नोट कुछ नहीं होता उससे, सीक्वेंस में कुछ नहीं होता बेटा, आपने नीचे स्टेटमेंट कुछ नहीं होता उससे रिलेटेड वर्किंग नोट आपने ऊपर बनाए। ओके उसके बाद यहाँ पे ये आपका कितना है फिफ्टी फोर सेवन हंड्रेड, तो यहाँ पर आप एक मिनट ओपनिंग कैपिटल यहाँ पे thirty two three fifty, twenty two three fifty, so thirty two three fifty, twenty two three fifty, thirty two three fifty, twenty two three fifty, तो ये आ गया आपका fifty four thousand seven hundred. Okay उसके बाद यहाँ पे interest on capital, interest on capital Interest on capital A का और बी का, ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आया था हमारा थ्री, अच्छा यहीं से निकल, three two three five two two three five, तो ये आ जाएगा five four seven zero, five four seven zero. अब इसको आप माइनस कर लो तो ये आपका यहाँ पे प्रॉफिट आ जाएगा one forty three three hundred minus fifty four seven hundred minus five four seven zero, तो ये आ गया आपका एटी थ्री वन थर्टी, ये आ गया आपका net profit. Okay done, eighty three one thirty हो गया। अब ध्यान से यहां पर अपने से पूछा ही था और वो इस बैलेंस शीट वो उसने पूछा तो अपन ने वहां पे बना ली, it's okay, इससे कुछ नहीं। एक सेकंड, यहाँ कहाँ शुरू किया था क्वेश्चन मैंने, टिंग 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 टिंग, ये रहा। ओके, तो ये आपने बनाए स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स पहले बनाए और फिर उसके बाद आपने वर्किंग नोट बनाए और उसके कुछ नहीं होता, उसके बाद फिर आपने यहाँ पे क्या बना लिया आखिरी में आपका कंबाइंड कैपिटल या statement of profit and loss to find out the profit. Done. तो आप मेरे को बताओ इस क्वेश्चन में, अब आप मेरे को बोलो कोई डाउट जो मैंने क्वेश्चन आपसे कराया है अभी, इसमें कोई भी डाउट होता है तो आप वहां पे लिखो, फिर मैं इसके जवाब देता हूँ। इसके बाद हमारे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड खत्म होती है यहाँ पे, कंप्लीट अकाउंट मेथड अभी ब्रेक के बाद हम लोग शुरू करेंगे, उस पर डिस्कशन होगा। तो आप मेरे को ये बताओ कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गए, इसमें कोई डाउट होगा क्वेश्चन में तो एक मिनट में रुकता हूँ, फिर भलाई मैं ब्रेक पे जाते हैं। तो अगर कोई डाउट होगा तो आप लिखेंगे यहाँ पे। नो डाउट सर, thanks. चलिए ठीक है, तो ब्रेक पे जाते और 15 मिनट्स बाद फिर हम लोग शुरू करेंगे। Okay, so take care. Hello all of you, अब हम लोग शुरू करेंगे। हो गया, चाय वाय पी ली सब लोगों ने? ओके, आज पहला सेशन थोड़ा सा लंबा हो गया, it's okay, ठीक है। अब ध्यान से, अब जब ये चैप्टर हमने शुरू किए थे कल, तो हमने देखे थे कि दो तरह की मेथड होती है, एक होती है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड और एक होती है स्टेटमेंट ऑफ, एक होती है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड और एक होती है कंप्लीटेड मेथड। तो यहाँ पे जो हम आज जो देख रहे थे कंप्लीटेड अकाउंट मेथड, उसको कंसेप्ट को आप अच्छे से समझेंगे। तो मैं लिख देता हूं पहले, completed account method, completed account method, ध्यान से। Yes sir, welcome back sir, welcome. Okay, चलिए अब ध्यान से सुनो बच्चों, ठीक है।
कंप्लीट अकाउंट मेथड क्या है, पहले अपन अच्छे से कंसेप्ट के बारे में उसकी बात करते हैं, ध्यान से सुनना हुआ। अभी क्या जनरली मैं प्रेफर नहीं करता कि जो नेक्स्ट ब्रेक के बाद आपको कोई नया कंसेप्ट बताऊं, मैं प्रेफर यही करता हूँ कि क्वेश्चन ही करा आपको, क्योंकि अभी दिमाग थोड़ा सा वो हो जाता है ना, इतनी देर से पढ़ रहे हो, मगर वो अब मजबूरन अपन फंसी गया, वो क्या करूँ, क्वेश्चन खत्म हो गए तो यही शुरू करना है। ध्यान से सुना, आराम आराम से, ओके ठीक है। अब यहाँ पे आप मेरी बात ध्यान से सुनो, अभी सिर्फ मैं जो बोल रहा हूँ उस पर आप सुनेंगे। सबसे पहले जब मैं अकाउंटिंग साइकिल की अगर मैं बात करूं तो अकाउंटिंग साइकिल क्या होती है आपकी? अकाउंटिंग साइकिल होती है आपकी entity transaction, okay, entity transaction, फिर एंट्री बोलो या रिकॉर्डिंग बोलो, रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग, उसके बाद Ledger, वो Ledger में हम क्या बनाते हैं, अकाउंट। बहुत ध्यान से इन बातों को सुनना, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज चल रही है, ओके। फिर वो अकाउंट के बाद हम उसमें पोस्टिंग करते हैं, वो पोस्टिंग के बाद टोटलिंग और balancing, totalling and balancing, totalling and balancing के बाद फिर आप Trial Balance, Trial Balance के बाद अगर कोई एडजस्टमेंट दिए तो उसकी एडजस्टमेंट एंट्री, ये एडजस्टमेंट वो करते आप, ओके। एडजस्टमेंट के बाद, ओके, एडजस्टमेंट के बाद हम बनाते हैं Financial Statement. एडजस्टमेंट के बाद क्या बनाते हैं हम, Financial Statement. तब इसको लिखना नहीं, आप इन बातों को बहुत ध्यान से भी सुनना, ओके, इन बातों का बहुत ध्यान से भी सुनते जाना। सो, मैंने कहा सर कि ये अकाउंटिंग साइकिल होती है, हम शुरू करते कहां से शुरू करते हैं, हम शुरू करते हैं एंटिटी ट्रांजैक्शन, उसके बाद एंटिटी ट्रांजैक्शन, उसके बाद रिकॉर्डिंग Ledger, इस अकाउंटिंग साइकिल सारी शुरू होती है। लेकिन मैं कहूं कि क्या सर इसमें, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि Accounting from incomplete records, वो रिकॉर्ड्स हमारे इनकम्प्लीट है और उसको कंप्लीट करना है, मतलब कुछ चीजें टूटी फूटी हुई है, मिसिंग इंफॉर्मेशन है, उन इंफॉर्मेशन को अपने अकाउंटिंग का नॉलेज अप्लाई करके, उस मिसिंग इंफॉर्मेशन में अकाउंटिंग का नॉलेज अप्लाई करके हम लोगों को इंफॉर्मेशन को पूरी करना है। मतलब क्वेश्चन में हो सकता है कि आपको क्वेश्चन हो नहीं सकता, क्वेश्चन में देता ही आपको, क्वेश्चन में आपको ये वाला जो पार्ट होता है आपका ट्रांजैक्शन, क्वेश्चन में will be given in question, it will will be given, ये आपको ट्रांजैक्शन क्वेश्चन में दिए हुए होते, will be given in question, transaction question में दिए हुए होते। अब यहां पे तो क्या सर ट्रांजेक्शन दिए तो प्रॉपर वो रिकॉर्ड करे हुए होते क्या? नहीं नहीं, उन्होंने प्रॉपर उसको रिकॉर्ड नहीं करे हुए रहते, प्रॉपर उसको रिकॉर्ड करे हुए नहीं रहते। अगर प्रॉपर रिकॉर्ड करे रहते तो फिर ये Accounting from incomplete records बोलते ही नहीं। सो नॉट रिकॉर्डेड। तो ये जो ट्रांजेक्शन रहते कई बार ऐसे थे कुछ रिकॉर्ड करे हुए रहते, कुछ रिकॉर्ड नहीं करे थे, तो ये डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो नहीं करे, मतलब not recorded by double entry system. उन्होंने यहाँ पे डबल एंट्री सिस्टम से इसको रिकॉर्ड नहीं करे। इसका मतलब जो हमको क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दी हुई है वो इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन है। वो कौन सी इंफॉर्मेशन है? इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन। तो हमें जो क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दी हुई है बच्चों, कौन सी इंफॉर्मेशन है? इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन। अब मैंने सोचा कि क्वेश्चन में मुझे उसने या ऐसे रियल लाइफ से इसको कनेक्ट करो, वो तो छोड़ो अपन, वो क्वेश्चन हो जाएंगे, रियल लाइफ से कनेक्ट करो कि मैं कहता हूं कि मेरे सामने ट्रांजेक्शन पूरे रखे हुए, लेकिन मैंने कहा कि जो रिकॉर्ड क्या आपने उसके अकाउंटिंग करे के बोले नहीं अकाउंटिंग नहीं करे, कुछ लिखे कुछ नहीं लिखे हुए। सो मैं आपसे यहाँ पे कहता हूँ <clears throat> मैं आपसे यहाँ पे कहता हूँ कि यहाँ पे Ledger की अगर हम लोग बात करें तो Ledger में यहाँ पे अकाउंट्स जो बनते हैं आपके, जो Ledger में जो आपके अकाउंट्स जो बनते उसके जनरली वो क्वेश्चन में ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंसेस दिया हुआ रहता है। जनरली क्लोज ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस गिवन जनरली, मैं लिख भी देता हूं यहाँ पे, जनरली ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस हम क्वेश्चन में दिया हुआ रहता है। तो मैंने कहा <clears throat> कि उसने हमको ट्रांजैक्शन दिए हुए क्वेश्चन में, अब उसने पूरी इंफॉर्मेशन नहीं दी, ट्रांजैक्शन पूरे दिए हुए, किसी के ओपनिंग बैलेंसेस, किसी के क्लोजिंग, किसी के दोनों ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंसेस देता है। अब ये जो अकाउंट होते हैं, अकाउंट जो हमारे पास होते हैं, कौन कौन से अकाउंट होते हैं? ऐसे कुछ अकाउंट होते जिनके डेबिट बैलेंस होते और कुछ ऐसे अकाउंट होते जिनके क्रेडिट बैलेंस होते। फॉर एग्जाम्पल एक्सपेंसेस के अगर मैं कहूं और एसेट्स के कौन से बैलेंस होते बच्चों, आपको पता है ये चीज, उसके बैलेंस होते डेबिट बैलेंस। कौन से बैलेंस होते उसके? डेबिट बैलेंस होते। और उसके बाद आपके इनकम और लायबिलिटीज, इनकम और लायबिलिटीज के कौन से बैलेंस होते? क्रेडिट बैलेंस होते, ये हमको पता है। तो इंफॉर्मेशन जब हमको क्वेश्चन में दी हुई, उसने, उसने इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया, अकाउंट दिया, अभी अपन देखेंगे आगे, तो कोई एक्सपेंस के अकाउंट होते हैं, कोई एसेट के अकाउंट होते हैं, कोई इनकम का अकाउंट होता है, कोई किसका अकाउंट होता है, कोई लायबिलिटी का अकाउंट होता है। अभी अकाउंट के ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंसेस दिए, तो हमें ये देखना रहेगा कि ये आपने इंक्रीज और डिक्रीज से भी कर सकते हैं, आप एंट्री अगर उसके ट्रांजेक्शन दिए तो एंट्री भी पास आप कर सकते हो। तो जब जिसके डेबिट बैलेंस होते हैं और अगर वो इंक्रीज होता है, अगर जिसके डेबिट बैलेंस होते हैं और अगर जब भी वो क्वेश्चन में इंक्रीज होगा तो हम उसको क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। हम उसको क्या करेंगे, डेबिट। जिसके डेबिट बैलेंस होते हैं और वो आइटम अगर डिक्रीज हो रहा है तो हम उसको क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। और ये फाउंडेशन में पढ़े आपने, जिसके क्रेडिट बैलेंस होते हैं वो आइटम जब इंक्रीज होता है तो हम उसे क्या करते, क्रेडिट करते।
और जिसके क्रेडिट बैलेंस होते जब वो अगर डिक्रीज होता है, डिक्रीज होता है तो हम उसे क्या करते, डेबिट करते। तो आप बोलेंगे सर आप ये क्यों बता रहे, हमने तो ये फाउंडेशन लेवल पे पढ़े, हमने तो फाउंडेशन लेवल पे पढ़े, ये बेसिक चीज है, बिल्कुल बेसिक चीज। इस चैप्टर में यही पता लगा, अब असली मजा अब आएगा, यही हमको आगे देखना है इस चैप्टर में, यही आगे देखना है हम लोगों को कि जो इंफॉर्मेशन मिसिंग है बच्चे, वो मिसिंग इंफॉर्मेशन को अपने को ढूंढ के निकालना है। तो एक पजल टाइप का है कि पजल टाइप का कोई चीज मिसिंग है उसको आप जोड़ के अपने को प्रॉपर कंप्लीट करें, लेकिन कैसे इस पजल को हम खेलेंगे? इस खेल का सिंपल बेसिक जो आपके अकाउंटिंग उस पर कमांड होना चाहिए। ये आपको पता रहना चाहिए कि मेरे को सब उसने ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस जनरली देता है, वो दे दिया। ट्रांजेक्शन से मैंने उस अकाउंट में ट्रांजेक्शन से रीड करा, उसको जहां पे जो आइटम आना था उन अकाउंट में लिख लिया। लेकिन जो अकाउंट मेरे पास दिया हुआ रहेगा वो अकाउंट में मिसिंग, वो अकाउंट में पूरे आइटम नहीं रहेंगे, कोई ना कोई आइटम छुपा हुआ रहेगा। तो सपोज मैं एक एग्जांपल कहता हूं, मैंने कोई एसेट अकाउंट बना, एग्जांपल अभी मैं सारे अकाउंट्स आपको बताऊंगा। मैंने कोई एसेट अकाउंट है, फिक्स एसेट अकाउंट है, ओपनिंग बैलेंस लिखा है, क्लोजिंग बैलेंस लिखा है, डेबिट में उसने परचेज भी अगर कुछ फिक्स एसेट करा वो भी बता दिया, और अगर सेल्स किया वो भी बता दिया। उसके बावजूद भी मेरा क्रेडिट साइड शॉर्ट जा रहा था। मैं ये सोच रहा हूँ कि सर मेरा कोई फिक्स एसेट का अकाउंट क्रेडिट साइड शॉर्ट कब जा रहा है, सारी इंफॉर्मेशन दी, तो आपको सोचना पड़ेगा यार ये फिक्स एसेट का क्रेडिट साइड में Depreciation आता है, तो ये जो मिसिंग फिगर है Depreciation होगी। तो आपको ये सोचना पड़ेगा हर अकाउंट में जो इंफॉर्मेशन दी वो सारी इंफॉर्मेशन तो हम लिख लेंगे, लेकिन जो मिसिंग इंफॉर्मेशन रहेगी वो मिसिंग इंफॉर्मेशन कभी डेबिट शॉर्ट जाएगा, कभी क्रेडिट शॉर्ट जाएगा, और हमको सोचना पड़ेगा ये कौन सा अकाउंट है, एसेट है, इनकम है, एक्सपेंस है, लाइबिलिटी, कौन सा अकाउंट है, ये डेबिट साइड शॉर्ट जा रहा है तो क्या इसका कारण हो सकता है, क्या कौन सा आइटम होगा, ये क्रेडिट साइड शॉर्ट जा रहा है तो कौन सा आइटम। आप ये मत बोलना सर क्लोजिंग बैलेंस लेंगे, अरे भाई क्लोजिंग बैलेंस ओपनिंग बैलेंस देता है, जनरली देता है, किसी किसी क्वेश्चन में नहीं रहा तो फिर वो रहेगा, लेकिन ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस देता है आपको अकाउंट के, और उसमें आपने सारे आइटम्स जो दिए क्वेश्चन में रीड करके लिख लिए, लेकिन तो भी उन अकाउंट्स के डेबिट या क्रेडिट साइड आपके बच्चे शॉर्ट जाएंगे, हो सकता है कि कम जाए, वो अमाउंट मिसिंग है। तो जब वो अमाउंट मिसिंग है तो मेरे को अपना अकाउंटिंग का नॉलेज लगाना पड़ेगा और आपको ये सोचना पड़ेगा मिसिंग इंफॉर्मेशन किस चीज, क्या आइटम हो सकता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि फिक्स एसेट मेरे सामने अकाउंट है, फिक्स एसेट अकाउंट के मेरे सारे आइटम थे, मेरे क्रेडिट साइड शॉर्ट जा रहा है, तो मैंने सोचा Depreciation होगा, वहां पे वो आता है। अब कभी कभार ऐसा भी होगा कि आप जब कोई अकाउंट को देखोगे तो अगर सपोज क्रेडिट साइड शॉर्ट गया तो आपको ये आइटम आपको वहां पे क्रेडिट साइड शॉर्ट गया और क्वेश्चन में कुछ बोला नहीं कि क्रेडिट साइड शॉर्ट गया तो उसको क्या इंटरप्रेट करो, तो आप दो कोई चीज बोल सकते हैं। नहीं, फॉर एग्जांपल फिक्स एसेट में ओपनिंग बैलेंस लिखा हुआ है डेबिट साइड में, क्लोजिंग बैलेंस लिखा हुआ है क्रेडिट साइड में नीचे लिखा मैंने, बस हो गया। अब क्रेडिट साइड शॉर्ट जा रहा है, मैं आपको एक एग्जांपल लिख के देता हूं यहाँ पे, मैं एग्जांपल आपको यहाँ पे लिख के देता हूँ। फॉर एग्जांपल कि मैंने आपसे कहा कि ये मेरा कोई हमेशा नॉर्मल सोचना, मैं इस पे आऊंगा वापस, मैं यहाँ पे कहता हूं कि ये मेरा फिक्स एसेट अकाउंट है, ये मेरा फिक्स एसेट अकाउंट है मैंने कहा, और इसमें मैंने ओपनिंग बैलेंस लिखा, ओपनिंग बैलेंस सपोज दस हजार लिखा, और मैंने यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस लिखा, ये आठ हजार रुपए क्वेश्चन में दिया मेरे को, ओपनिंग दस लिखा और क्लोजिंग आठ लिखा। अब मेरे क्रेडिट साइड दो हजार रुपए से शॉर्ट जा रहा, तो मेरे को दो हजार को इंटरप्रेट करने के दो हजार रुपए किस चीज के होंगे, ये आपको सोचना है कि दो हजार किस चीज के होंगे। तो जब मैं सोचने लगा तो कोई सोच सकता है कि दो हजार रुपए मेरे Depreciation के हो सकते हैं सर, फिक्स एसेट अकाउंट है, क्रेडिट में लिए depreciation to fix asset entry होती है, हो सकता है कोई Depreciation हो, या हो सकता है कोई बच्चे कुछ भी बोलते हैं ना, यानी ऐसा नहीं कुछ भी डाउट कभी ना कोई बोल सकते, कोई बोलेगा नहीं सर गलत भी नहीं हो, कोई बोलेगा सर ये Depreciation है, डेप्री ये दो, दो हजार रुपए जो क्रेडिट साइड, एक बच्चे ने बोला कि सर मेरे हिसाब से Depreciation का अमाउंट होगा दो, एक बच्चे ने बोला नहीं सर फिक्स एसेट सेल्स भी तो हो सकती, सोच सकता है ना बच्चा, कोई गुनाह तो नहीं है। मगर मेरे को एक बात बताओ, नॉर्मल क्या लगता है, हमेशा अजम्पशन जो आप अकाउंटिंग में ले सीए फाइनल तक याद रखना, हमेशा जब इंफॉर्मेशन आप कोई चीज को इंटरप्रेट करते हो, कोई अजम्पशन आप यहाँ पे लेते हो, तो that assumption should be normal assumption, we can not take abnormal assumption. Abnormal चीजें क्वेश्चन में दी हुई रहती। अब आप मेरे को बताओ, अगर आप इस पोजीशन पे रहते और आपको इंटरप्रेट करने बोलता कि मैं यहाँ पे दो हजार रुपए को Depreciation मानू कि सेल्स मानू, आपको इंटरप्रेट करने बोलता, तो आप नॉर्मली हर साल क्या होती है फिक्स एसेट बिकती है कि हर साल Depreciation, आपको क्या नॉर्मल लगता है? आप मेरे को जवाब दो, आप मेरे को जवाब दो कि क्या चीज नॉर्मल लगती है आपको, क्या चीज नॉर्मल लगती है वो आप मेरे को बताएंगे। Depreciation नॉर्मल लगता है, हाँ करेक्ट जवाब बहुत लोगों ने दी, Depreciation, Depreciation नॉर्मल लगता है। तो कई बार ऐसी सिचुएशंस भी आएंगी जो अकाउंट आपके सामने रहेंगे, जो आपको इन्फॉर्मेशन वहां से जो मिसिंग इन्फॉर्मेशन इंटरप्रेट करेंगे, हो सकता है डेबिट शॉर्ट या डेबिट में दो आइटम वहां पे आ सकते थे, क्रेडिट शॉर्ट या क्रेडिट में दो आइटम आ सकते थे, तो कोई एक ही लेना है अपने को। लेकिन आप अजम्पशन हमेशा कौन सा लोगे, नॉर्मल। हमेशा जो चीज नॉर्मल नहीं होती वो क्वेश्चन में आपको दी हुई रहती है। और इसके बाद आपको यहां पे कंप्लीटेड अकाउंट मेथड में हमें वो trading and profit and loss account पूछता है। अब आपको बताने की जरूरत नहीं मुझे इंटर लेवल पे, लेकिन आपको पता है ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट में नॉमिनल अकाउंट जाते हैं। और इसके साथ आपको यहाँ पे कंप्लीटेड अकाउंट मेथड में बैलेंस शीट भी पूछता है बनाने के लिए, और ये बैलेंस शीट में कौन से अकाउंट जाते, रियल अकाउंट, और कौन सा जाता है आपका पर्सनल अकाउंट, ये बैलेंस शीट में जाते। ये आपको पता है फाउंडेशन का बेसिक चीज है। लेकिन यहां पे जब मैं बैलेंस शीट बनाऊंगा या ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट बनाऊंगा मेरे को सबसे पहले अप्रोच, अभी फुल फ्लेज क्वेश्चन आज शुरू भी नहीं हो पाएंगे, तो यहाँ पे जब फुल फ्लेज क्वेश्चन में जब कंप्लीट अकाउंट मेथड में आएंगे तो मैं ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट इसने मुझे पूछा, तो मैं trading PNL account, trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट में लिखूंगा। ट्रेडिंग अकाउंट, पीएनएल अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और सॉरी ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट, ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट में ड्रॉ करूंगा। उसके बाद जो जो इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिए ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस अकाउंट्स के वो मैं लिखूंगा और मेरे को देखना पड़ेगा वो हर अकाउंट को कि वो मेरा इनकम है, एक्सपेंस है, एसेट है, लाइबिलिटी है। जो इंफॉर्मेशन ट्रांजेक्शन दी उसको मैं रिकॉर्ड करूंगा और हर अकाउंट में जो मैंने वर्किंग नोट बनाऊंगा, इसमें वर्किंग नोट बहुत बनेगी जब फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन आएंगे। जो अकाउंट वर्क, जो आप वर्किंग नोट बनाओगे, जो हर अकाउंट में जो मिसिंग फिगर होंगी वो मिसिंग फिगर को आपको इंटरप्रेट करना पड़ेगा कि ये किसने क्या हो सकता है, ये क्या चीज होगी, ये मिसिंग फिगर अकाउंट पे डिपेंड रहेगा। और जो भी अकाउंट के बैलेंसेस रहेंगे, फिर आगे मैं आपको इसकी अप्रोच बताऊंगा किस तरीके से सॉल्व करना है कि आप जो एसेट, जो डेबिट एसेट है जिसके डेबिट बैलेंसेस है वो एसेट में लिखेंगे, एसेट को एसेट में, लाइबिलिटी को लाइबिलिटी में, इनकम को ट्रेडिंग पीएनएल के क्रेडिट में और एक्सपेंस को ट्रेडिंग पीएनएल के डेबिट साइड में। तो आपको ये पता है कि जो चीज कहां पे लिखना है वहां पे लिखोगे, लेकिन जो मिसिंग इंफॉर्मेशन है वो एक एक अकाउंट की हमको इस तरीके से फाइंड आउट करना पड़ेगा और वो इंटरप्रेट करना पड़ेगा। अब मैं आपसे ये कहता हूं बच्चे कि मैं अगर यहाँ पे कहता हूं कि समझाने के लिए मैं आपसे कह रहा हूं कि मेरे यहाँ पे ये अकाउंट्स है, आराम से इसको अच्छे से समझना, कोई जल्दबाजी नहीं करना। प्रोसेस कैसे होगी फुल फ्लेज क्वेश्चन सॉल्व करनी है, अपन बाद में बात होंगी उस पर, लेकिन आप खुद सोचते हैं अपन यहाँ पे एक डिस्कस करते हैं। फिक्स एसेट अकाउंट है, ये जो फिक्स एसेट है ये कौन सा अकाउंट है आपको मेरे को बताओ। फिक्स एसेट है, ये एसेट है, फिक्स एसेट है, फिक्स एसेट अकाउंट है, तो इसका कौन सा बैलेंस होता है? इसका होता है डेबिट बैलेंस। कौन सा बैलेंस होता है बच्चों? Debit balance. तो मैंने आपसे कहा डेबिट बैलेंस होता है, तो ऐसे डेबिट बैलेंस है तो ओपनिंग बैलेंस मैंने यहाँ पे डेबिट यहाँ लिख लूंगा, क्लोजिंग बैलेंस मैंने यहाँ पे लिखा। अब यहाँ पे इंफॉर्मेशन सब इस अकाउंट में लिखी हुई है, जैसे कि आपने फिक्स एसेट परचेस किए तो fix asset account debit to cash account, fix asset बेचे तो आपने cash account debited to fix asset किए, प्रॉफिट हुआ तो पीएनएल में क्रेडिट करते profit on sale of fix asset यहाँ पे डेबिट करेंगे, लॉस हुआ तो पीएनएल में डेबिट करते और यहाँ पे क्रेडिट होगा तो पीएनएल अकाउंट डेबिटेड टू ये फिक्स एसेट अकाउंट यहाँ क्रेडिट करें, Depreciation है तो depreciation account debited to fix asset यहाँ पे क्रेडिट किया। सो इंफॉर्मेशन ये सारी समझाने के लिए यहाँ पे लिखी हुई, लेकिन जब हम फुल फ्लेज क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हो सकता है, हो सकता है कि इसमें से क्या हो, हो सकता है कि इसमें से क्या हो कि कोई अकाउंट की इन्फॉर, कोई एक इस फिक्स एसेट अकाउंट में कोई फिगर मिसिंग है, तो कोई फिगर जब मिसिंग रहेगी, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मजा आएगा, पजल टाइप का चलेगा सब। कोई इंफॉर्मेशन यहाँ पे अगर मिसिंग है तो हमको इंटरप्रेट करना पड़ेगा, यार फिक्स एसेट अकाउंट है, क्रेडिट साइड शॉर्ट गया, सेल्स भी हो सकता है, वो Depreciation भी हो सकता है, लेकिन सेल्स तो रेगुलरली नहीं होता, तो क्वेश्चन में दिया होता था, मतलब Depreciation होगा, तो इस तरीके से आप जज करोगे।
अब जैसे कि मैं डेटर्स अकाउंट की बात करूं तो डेटर्स अकाउंट ये भी आपका एक एसेट है, डेटर्स अकाउंट भी क्या आपका एक एसेट है। तो इसके डेबिट बैलेंस होते तो आपने ओपनिंग बैलेंस डेटर्स का डेबिट यहाँ लिखे, क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पे लिखे। अब आपने सेल्स करे, क्रेडिट सेल्स, तो debtors account debited to sales account, debtors account debit to sales. अगर आपने कलेक्शन फ्रॉम डेटर हो तो cash account debit to debtors, या बिल्स रिसीवेबल बिल ड्रॉ करे तो bills receivable account debit to debtors account. उसके बाद बैड डेप्ट, बैड डेप्ट account debit to debtor, discount उसने डिस्काउंट हमने उसको दिए तो discount allowed account debited to debtors. इसका मतलब ये इंफॉर्मेशन सारी यहाँ पे डेटर्स की लिखी, लेकिन हम जब रियल वाले क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें इसमें से कोई इंफॉर्मेशन मिसिंग रहेगी और वो आपको इंटरप्रेट और मेरे को इंटरप्रेट, मैं बताऊंगा कैसे इंटरप्रेट करना पड़ेगा कि वो मिसिंग फिगर क्या होगी। फॉर एग्जाम्पल मैंने डेटर्स अकाउंट को बनाया और डेबिट साइड शॉर्ट गया, तो मैंने कहा यार सारी इंफॉर्मेशन तो लिखी हुई, डेबिट साइड शॉर्ट गया, डेबिट साइड शॉर्ट गया, तो आप हम क्या इंटरप्रेट करेंगे कि ये एंट्री पास होंगी कि ये सेल्स होगा, डेबिट साइड शॉर्ट गया तो क्या होगा, सेल्स होगा। ओके, तो डेबिट साइड जब शॉर्ट गया तो क्या होगा, वो सेल्स होगा। तो हमने यहाँ पे क्या करें उसको debtors account debited to sales, तो डेबिट साइड सेल्स होगा तो यहाँ पे सेल्स माने। तो इस तरीके से आपको इंटरप्रिटेशन करना पड़ेगा। अब उसके बाद क्रेडिटर्स क्या होता है आपका, क्रेडिटर्स होता है आपका लायबिलिटी। क्रेडिटर्स क्या होता है आपकी लायबिलिटी। तो एक क्रेडिटर आपकी लायबिलिटी है। लायबिलिटी के कौन से बैलेंस होते हैं, क्रेडिट बैलेंस होते। तो ओपनिंग बैलेंस मैंने यहाँ पे लिखा, क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पे लिखा। क्रेडिटर को पेमेंट करे बच्चे तो creditor account debited to cash account, creditor का आपने डेबिट करे, creditor account debit to cash account. या कोई बिल आपने या कोई बिल आपने एक्सेप्ट करे तो creditor account debited to bills payable account, ठीक है। अब उसके बाद डिस्काउंट रिसीव्ड हुआ तो creditor account debit to discount received, purchase किए purchase account debit to creditor. तो ये इंफॉर्मेशन हमने सारी लिखी, लेकिन जब क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें मिसिंग इंफॉर्मेशन कोई ना कोई रहेंगे, वो इंटरप्रेट करना होगा। लेकिन आप ये चीज समझना, जो भी अकाउंट रहता है बड़े ही ध्यान से, वो एसेट है, लायबिलिटी, इनकम है, एक्सपेंस, आपको पता रहना चाहिए। एसेट के डेबिट बैलेंस होते तो डेबिट में आपने ओपनिंग लिखे, क्लोजिंग क्रेडिट में लिखे। लायबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस होते तो आपने क्रेडिट में ओपनिंग लिखे, डेबिट में उसका क्लोजिंग लिखे। तो ये इंटरप्रिटेशन आपको आना, प्रॉपर लिखना रहेगा। अब अपन यहाँ पे देखेंगे इनकम अकाउंट। अब बोलेंगे सर इनकम अकाउंट है, अब इस चीज को अच्छे से समझेंगे। मगर मैं डेबिट साइड में देखता हूं तो यहां पर मेरे को लिखा है ओपनिंग आउटस्टैंडिंग। बहुत अच्छे से इन छोटी छोटी चीजों को समझना। अगर आपको ख्याल होगा तो आपने फाउंडेशन में आप लोगों को नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो चैप्टर पढ़ाया था उसमें भी ऐसी बहुत मिसिंग इंफॉर्मेशन हम निकालते थे। तो मैंने यहाँ पे कहा इनकम अकाउंट। आप बोलेंगे सर इनकम यहाँ पे डेबिट साइड में ओपनिंग आउटस्टैंडिंग क्यों दिख रहा है, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग क्यों दिख रहा है सर, ये तो इनकम अकाउंट है, इसके बैलेंसेस तो कैरी फॉरवर्ड नहीं होते। बिल्कुल सही है, इनकम के बैलेंसेस कैरी फॉरवर्ड नहीं होते, लेकिन वो जो इनकम आउटस्टैंडिंग अगर कोई रही उसका हिसाब किताब बचा हुआ है, तो जो इनकम आउटस्टैंडिंग रही वो तो ट्रांसफर होगा। तो इनकम आउटस्टैंडिंग का मतलब हमको इनकम इनकम आउटस्टैंडिंग मतलब हमको इनकम लेना है।
तो आउटस्टैंडिंग हमेशा outstanding that doesn't mean liability, आपको आदत रहती है सैलरी आउटस्टैंडिंग रहा या कोई वेजेस आउटस्टैंडिंग रहा तो आप बोलते हैं सर लाइबिलिटी, लाइबिलिटी, लेकिन एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग थे, ये इनकम आउटस्टैंडिंग, तो एक्सपेंस अगर आउटस्टैंडिंग है तो वो आपका लाइबिलिटी होती है, इनकम अगर आउटस्टैंडिंग है तो आपकी एसेट होती है। इसीलिए ओपनिंग आउटस्टैंडिंग यहाँ पर आपने लिखे, तो ये आपकी एसेट है ओपनिंग बैलेंस। ओके, तो अगर मैंने opening balance opening outstanding debit में लिखा तो क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग मैंने यहाँ पे देखो ओपन क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग मैंने कहाँ पे लिखा है, क्रेडिट में लिखा। उसी तरीके से अगर मुझे इनकम एडवांस में मिली, इनकम अगर मेरे को कोई एडवांस में मिली तो एडवांस में मिल गया, उसके भी सर्विसेज देना बचा हुआ है, तो एडवांस में इनकम मिल गई तो आपकी क्या है लाइबिलिटी। तो लाइबिलिटी के कौन से बैलेंस होते हैं, लाइबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस होते हैं, और लाइबिलिटी के कौन से बैलेंस होते हैं, क्रेडिट बैलेंस होते हैं। तो आपने ओपनिंग एडवांस को वहां पे लिखे तो क्लोजिंग एडवांस मेरा यहाँ पे आएगा, वहां पे क्रेडिट में ओपनिंग आउटस्टैंडिंग एडवांस लिखे तो डेबिट में क्लोजिंग एडवांस आपका आएगा। तो मैंने इनकम अकाउंट बहुत अच्छे से, और अभी डोंट वरी, अभी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जब फुल फ्लेज वाले, आज तो नहीं होंगे, नेक्स्ट सेशन में होंगे, तो जब मैं आपको कनेक्ट करके बताऊंगा सारी चीजें। अब मैंने आपसे कहा यहाँ पे उसने सपोज अगर इनकम जो होता है, हम अक्रू, हम लोग कौन से सिस्टम फॉलो करते हैं, अक्रूअल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग। तो मैंने कहा मैंने कितनी इनकम पे, इनकम कितनी रिसीव्ड हुई वो इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन अगर मैं कहूँ इनकम रिसीव की एंट्री क्या आप पास करते, cash account debit to income, तो आपने उसको यहाँ पे cash account debit to income को यहाँ पे क्रेडिट कर ली, cash account debit to income को क्रेडिट करे। लेकिन जो ये डेबिट साइड आपका जो आ रहा है, इन, ये आपकी सपोज मिसिंग फिगर है, तो इनकम को आप पीएनएल में ट्रांसफर करते हो, तो पीएनएल में इनकम को क्रेडिट करते हो, यहां से ट्रांसफर करते हो, इसको डेबिट करके वहां पे क्रेडिट करना पड़ेगा। कभी हो सकता है आपको कि ये, ये वाली और accrual system of accounting follow करते हैं, डोंट टेल मी कि सर आपने ओपनिंग एडवांस ओपनिंग आउटस्टैंडिंग यहीं लिखे, इसीलिए लिखा क्योंकि मेरे को ये फिगर देखना है कि अक्रू कितने से हुआ, क्योंकि मेरे को जो रिसीव्ड हुआ हो सकता है कि लास्ट ईयर का कुछ आउटस्टैंडिंग था, वो हो सकता है एडवांस रिसीव्ड हुआ, तो रिसीव मैंने लिखा कैश टू इनकम, लेकिन मेरा पीएनएल में कौन सा अमाउंट जाएगा जो accrual system of accounting follow करते हैं, जितने से ड्यू हुआ था, तो जितने से यहाँ पे ये अक्रू इतने ये बैलेंस जो आए ये जाएगा पीएनएल में, यहाँ डेबिट करे पीएनएल में क्रेडिट। कभी ये भी होता है कि आपको ये वाली फिगर उसने दे दिया तो फिर आप ये वाली मिसिंग फिगर निकलती कि कैश आपको कितने रिसीव्ड इनकम का हुआ, तो कैश अकाउंट को डेबिट करते, इनकम अकाउंट को क्या करते, क्रेडिट करते। तो इस तरीके से हम लोगों को हर क्वेश्चन में जो वर्किंग नोट बनेगी मिसिंग फिगर को हमको इंटरप्रेट करना रहेगा। वैसे ही आपके एक्सपेंस अकाउंट के बारे में भी बात करते हैं हम लोग। एक्सपेंस अकाउंट, अब एक्सपेंस सपोज आपने प्रीपेड एक्सपेंस रहा, तो प्रीपेड आपने एडवांस दिए जैसे प्रीपेड एक्सपेंस। अब आपको पता है प्रीपेड एक्सपेंस क्या होते हैं हमारी एसेट, इसीलिए हमने उसको डेबिट साइड में ओपनिंग बैलेंस लिखी। तो क्लोजिंग बैलेंस हमारा इस साइड में होगा, क्लोजिंग बैलेंस मेरा इस साइड में होगा। उसी तरह अगर मैंने पेमेंट आउट, मैंने कोई एक्सपेंसेस अभी तक पे नहीं किया, तो ओपनिंग आउटस्टैंडिंग ये मेरे लिए क्या होगी, लाइबिलिटी। अब आप बोलेंगे सर वहां पर भी अभी इनकम अकाउंट में भी मेरे पास, अ, आउटस्टैंडिंग था तो आपने डेबिट में लिखी तो ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, हाँ क्योंकि वो इनकम आउटस्टैंडिंग थी, वो मेरी एसेट थी, ये मेरी एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग, ये मेरी लाइबिलिटी है, इसीलिए क्रेडिट में ओपनिंग आउटस्टैंडिंग आपको दिख रहा है।
इसलिए यहाँ पे क्लोजिंग, मेरा क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग यहाँ रहेगा। अब मैंने एक्सपेंस पे किया तो मैंने एंट्री पास किया कैश अकाउंट डेबिट, मैं sorry expense account debit to cash account, वो पे किया। अब ये मेरी बैलेंसिंग फिगर आ गई कि कितने से अक्रू हुआ, और ये पीएनएल अकाउंट में डेबिट करते तो पीएनएल अकाउंट में डेबिट तो एक्सपेंस अकाउंट में क्रेडिट। कभी हो सकता है कि कितना आपको इस साल अक्रू हुआ वो फिगर दिया तो आपने कितना पे करे वो फिगर हमको निकल जाएंगी। इन अदर वर्ड्स इंफॉर्मेशन तो अकाउंट में सारी आती है, लेकिन हर क्वेश्चन में अलग अलग पर कॉम्बिनेशन हो सकते हैं आपके। कभी मैं रिसीव्ड कितना हुआ वो बता दिया, कभी अक्रू कितना हुआ वो बता दिया, तो missing information question to question अलग डिफर करेगा। तो हर क्वेश्चन अलग, हर क्वेश्चन में हमको पढ़ना रहेगा, अच्छा ये अकाउंट बना इसमें ये मिसिंग फिगर हो सकती, और हम डिस्कस करेंगे, डिस्कस करेंगे आप लोग से, मैं डिस्कस करूंगा, देखो ये मिसिंग फिगर, मैं आपसे पूछूंगा भी, बताओ मेरे को कि ये मिसिंग फिगर आपको क्या लगता है और इस क्वेश्चन आपको क्या लगता है। फिर आपने सोचना है कि हाँ सर हमको ये लगता है कि ये वाली, इसका ये रीजन है, इसका ये रीजन है, मिसिंग फिगर ये हो सकता है। फिर हो सकता है आप शुरू में गलती भी करो, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर मैं आपको बोलूंगा, अपने लाइव चैट में भी मैं पूछता हूँ, बताओ इसका ये मिसिंग फिगर आपको क्या लगती है, तो फिर आप मेरे को हाँ सर ये लगता है, हो सकता है सही, हो सकता है गलत। ओवर द पीरियड जब ज्यादा क्वेश्चन होते जाएंगे फिर आपको बराबर इंटरप्रिटेशन आएगा और आप बोले हाँ सर ये रीजन होगा, ये आप खुद से बोले ये रीजन होगा, ये रीजन होगा, और आप खुद से मेरे को बोलते जाओगे। और उसके बाद एक और चीज इंपॉर्टेंट आप लोगों की, इस चैप्टर में जो आपको प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन है, घबराना मत। जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड वाले तो क्वेश्चन आपको दिया बहुत सिंपल होते हैं, लेकिन कंप्लीटेड अकाउंट मेथड में जो प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन रहेंगे, एग्जामिनेशन में भी लेंदी क्वेश्चन रहते हैं इसके, बहुत से अकाउंट्स रहते हैं, बहुत सी वर्किंग नोट्स बनती है, लेकिन सिंपल रहता है, डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है। अकाउंटिंग सब्जेक्ट ही डिफिकल्ट नहीं, अपने दिमाग से इस चीज को निकाल दो कि ये डिफिकल्ट है, बहुत आसान सब्जेक्ट, बस मेहनत करना, अपने को क्या अचीव इतना करना है और अपन मेहनत इतनी सी करते, वो प्रॉब्लम है बेटा। अचीव अपने को इतना बड़ा, अपने को इतना अचीव करना है लाइफ में, है ना, रैंक लाना है, ये अपना टारगेट है, और मेहनत अपन इतनी सी कर रहे हैं तो फिर तो गलत है ना। मेहनत अगर अचीव इतना करना है तो मेहनत उससे ज्यादा करना पड़ता है अपने को, फिर वो जाके अचीव होता है। मेहनत करने से बस पीछे मत हटना और अपने आप को इतना बेहतरीन अकाउंट्स में बनाना। मैं आपको सच कह रहा हूँ, जब मैं आपसे लेक्चर लेता हूँ, लाइव क्लास चल रही और जो बच्चे रिकॉर्डेड भी देख रहे, सच कह रहा हूँ, कोई वो, वो बातें नहीं कि मैं आपसे बैठ के बड़ी बड़ी बातें करूँ, आपको ऐसा करना है वैसा करना है। आप मतलब आप खुद से सोचना कि ये सब्जेक्ट में कुछ भी दम नहीं है, इससे आसान सब्जेक्ट नहीं बना, सच कह रहा हूं मैं। लेकिन आपने अपनी अप्रोच को सुधारना बेटा, अपनी अप्रोच कहते हैं चीजों को सोचना, सोचा करो ये, और बेसिक अकाउंटिंग थामे रखो, वही अकाउंटिंग साइकिल, वही पर्सनल रियल नॉमिनल, वही डेबिट क्रेडिट, उसको थामे रखो बेसिक अकाउंटिंग। बिलीव मी आप इतने स्ट्रांग बन जाओगे अकाउंट्स में। और एज ए फैकल्टी तो मैं तो ये भी कह सकता हूँ, अरे डिफिकल्ट सब्जेक्ट है, डरा डरा कह रहे डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट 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 नहीं, अपन मेहनत नहीं करते, वो प्रॉब्लम है। अपने को अचीव इतना करना है, फिर मेहनत इतनी सी इतनी सी करते, इतनी सी इतनी कम मेहनत करते, वो प्रॉब्लम है। सब्जेक्ट डिफिकल्ट नहीं, मेहनत करना। जब इस चैप्टर के हम लोग फुल जब प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस मैं आपको दूंगा, होगा, बिलीव में होगा। जो पिछला चैप्टर इंश्योरेंस क्लेम पड़े वहां तो भी आपको छोटे लॉस ऑफ स्टॉक वो, वो रहता था, आपकी लॉस ऑफ प्रॉफिट पॉलिसी में प्रोसेस रहती है, वो प्रोसेस फॉलो करते तो हो जाता था। लेकिन यहाँ पे जब फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दूंगा, होगा आपसे गलतियां होंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपसे गलती होंगी, गलत होगा, लेकिन फिर आप सोल्यूशन देखना अच्छा है फुल फ्लेज में, क्योंकि लेंदी क्वेश्चन है, मगर आप जब वो प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन में अपनी गलतियां पहचानोगे कि हाँ मुझसे ये गलती हुई थी यार, ये गलती थी, मैं प्रॉमिस करता आप दूसरे क्वेश्चन में वो गलती नहीं करोगे जो गलती आपने पहले की थी। तो पहले के क्वेश्चन में कुछ करोगे गलतियां, कुछ नहीं काफी करोगे, लेकिन क्योंकि हर क्वेश्चन अलग है, हर क्वेश्चन अलग है, इट इज नॉट लाइक ऐसा जैसे लॉस ऑफ स्टॉक में होता था ऐसा क्वेश्चन वैसे ही होमवर्क देता था, लॉस ऑफ प्रॉफिट पॉलिसी ऐसा होता था वैसे ही होमवर्क देता था, यहाँ ऐसा नहीं होगा। या कभी हो गया सिमिलर क्वेश्चन, लेकिन ज्यादातर ऐसा नहीं होगा। हर क्वेश्चन यूनिक क्वेश्चन रहता है और हर क्वेश्चन में आपको अपना इंटरप्रिटेशन स्किल, आपका अकाउंट वो आपको सुधारना है कि मिसिंग इंफॉर्मेशन क्या होंगी, ये स्किल डेवलप करना पड़ेगा। तो शुरुआत के क्वेश्चन में जो फुल फ्लेज वाले में हो सकता है आप गलत, हो सकता नहीं होगा ही गलत करोगे प्रैक्टिस क्वेश्चन में, आपका इंटरप्रिटेशन में हो सकता है गलत हो, हो सकता है आपने लिखने में गलत करे, हो सकता है क्लैरिकल अमाउंट में गलत कर दी, फिर आप उसको रेडिंग से आप सर्कल करोगे, मार्क करोगे, यार ये गलती हुई थी मेरे से। जब दूसरे दिन करोगे, मैं दूसरी बार जिंदगी में वो गलती नहीं करूँगा, मैं प्रॉमिस करूँ गलती करोगे नहीं जो आप पहली बार कर दोगे आपको। और वहां पे रेडिंग से कर और सजाना नहीं प्रैक्टिस बुक को, तो जितनी गंदी करोगे उतना अच्छा है। उसमें रेडिंग से करें यार गलती हुई अपने से, कल करो उसको पूरा पूरी लाल करके रख दो, उसके बाद हाँ भाई पूरे हर जगह रेडिंग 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 से गलती जहां जहां आपने करते गए। मगर प्रॉमिस मैं करता हूँ वो गलतियां जो करोगे और जब सुधारोगे उसको, मैं प्रॉमिस करता हूँ जब आप प्रैक्टिस, जब आप एग्जाम में जाओगे, जब टेस्ट दोगे, वो गलती कभी नहीं करोगे आप। तो उसमें जाने के पहले ये प्रैक्टिस होता है ना, अपन बोलते हैं कि क्रिकेटर है, आप किसके रोहित शर्मा के फ्रेंड हो, सॉरी फैन हो, या फिर आप बोलो विराट कोहली, या कोई भी आपको क्रिकेटर अच्छा लगता है, आप जब देखते हो क्रिकेटर आपको जाके परफॉर्म करते हैं, जब वो उसके पहले वो नेट प्रैक्टिस करते हैं, वो प्रैक्टिस में गलती अपनी सुधार दी, यार मैं इस तरीके से विराट कोहली सोचता हूँ यार मैं इस तरीके से आउट हो रहा हूँ, या रोहित शर्मा सोचता हूँ मैं इस तरीके से आउट हो रहा हूँ, तो यार ये मेरा वीक पॉइंट है, यहाँ पे गलती हो रही मेरे से, इसको मुझे इंप्रूव करना है। वो नेट प्रैक्टिस में उसको सुधारते और फिर फाइनल मैच में परफॉर्म करते जाके, वही आपको करना है। वो प्रैक्टिस बुक आपकी नेट प्रैक्टिस है, होंगी गलतियां मगर उन गलतियों को सुधारना है बच्चे। और उसके बाद जब आपको फाइनल एग्जाम में रहेगा, जब आप फुल टेस्ट दोगे, वहां पे वो गलतियां नहीं होने आपको देना है। तो इस चैप्टर में होगा जब प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस करेंगे तो आपकी क्या होंगी वहां पे चीजें, वहां पे प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस में क्या होगा आप लोग की गलती आप लोगों की बहुत होंगी। और फिर आपको फुल फ्लेज वाले, फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन, छोटे क्वेश्चन की बात अलग है, फिर आपको उसको सुधारते जाना है। तो इंटरप्रिटेशन स्किल हर क्वेश्चन में आपको मिसिंग इंफॉर्मेशन मिलेंगी और आपको सोचते जाना है, बहुत मजा आएगा। हम लोग लाइव क्लास में पूछूंगा बताओ मिसिंग इंफॉर्मेशन आपको क्या लगती है, क्या हो सकती है, फिर आप मेरे को जवाब देना। जो रिकॉर्डेड वाले बच्चे देख रहे वो भी सोचना कि क्या होगा, और फिर आप अपने आप से पूछना हाँ यार सही था कि गलत था। ओवर द पीरियड आपकी आदत हो जाएंगी। तो ये चैप्टर शायद बच्चों के लिए वीक पॉइंट होगा, लेकिन आपके लिए वीक नहीं, आपके लिए स्ट्रॉन्ग पॉइंट होगा। और ये चैप्टर आपको बता देगा कि आप में कितनी काबिलियत है बेसिक अकाउंटिंग से रिलेटेड, कितनी काबिलियत है बेसिक अकाउंटिंग से रिलेटेड, बेसिक अकाउंट में कितना स्ट्रॉन्ग ये चैप्टर आपको बता देगा। ओके, सो ये हमारा जो डिस्कशन हुआ, किससे रिलेटेड डिस्कशन हुआ कि यहाँ पे ये कंप्लीटेड अकाउंट मेथड है, इसमें trading PNL balance sheet full fledge वाले क्वेश्चन पूछता है और उसमें से हम लोगों को क्या करना होता है, मिसिंग इन्फॉर्मेशन को वहां पे फाइंड आउट करना रहता है। और फिर वो जो मिसिंग इन्फॉर्मेशन का उसकी जो सही जगह वहां पे हम लिखते जाते और उसके बेसिस पे फिर ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट हमारी बनती है। उसके एक मैंने एक, वो बच्चों कई बार कंफ्यूज होता था, तो आपके नोट्स में भी प्रिंटेड है वैसे ये चीज़, मैंने उसको लिख रखा था, एक सेकेंड मैंने उसको लिख रखा था, ये ये जो है ना, एक सेकेंड इसको मैं बताऊंगा बाद में, अभी नहीं देखना आपने। ये दिख रहा है आपको, ये जो प्रोसीजर मैंने बनाया एक रिलेटेड टू किस तरीके से आपको पहले ड्रॉ करना और प्रोसीजर बनाया है जो फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो प्रोसीजर थोड़ी ऑल्टर हो सकती है डिपेंड क्वेश्चन पे, लेकिन ऑलमोस्ट 90% यही प्रोसीजर आपकी रहती है। तो प्रोसीजर भी रट्टा वट्टा नहीं मारना इसकी। द फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन है कि मैं आपको ये यही फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन जब आएंगे तो जब यही प्रोसीजर का अपन फॉलो करेंगे लॉजिकली, अच्छा ये ऐसा हुआ सर इसलिए था, बिलीव में आप कभी इन क्वेश्चन पे गलतियां नहीं करोगे। लेकिन इन क्वेश्चंस को करने के पहले ये बेसिक चीजें ख्याल रखना कि एसेट, एक्सपेंस के डेबिट बैलेंस, इनकम, लाइबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस इंक्रीज होते, जिनके डेबिट बैलेंस इंक्रीज होता था डेबिट, डिक्रीज होता था क्रेडिट, जिनके क्रेडिट बैलेंस होते वो इंक्रीज होता था क्रेडिट, अगर और डिक्रीज होता था डेबिट। हमको पीएनएल अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट में पर नॉमिनल अकाउंट आते हैं आपके, और बैलेंस शीट में रियल और पर्सनल अकाउंट आते हैं हम लोगों के। ये चीजें आपको ख्याल रखना रहेगा। और आप लोगों को <clears throat> इसके बाद एसेट के डेबिट बैलेंस होते हैं तो उसका जब वर्किंग नोट बनाएंगे तो ओपनिंग बैलेंस डेबिट में लिखना पड़ेगा, क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट में। लाइबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस रहते हैं तो ओपनिंग में को क्रेडिट में लिखना पड़ेगा, क्लोजिंग में को डेबिट में लिखना रहेगा। तो ये आपने एक आइडिया लिए, किससे रिलेटेड आइडिया लिए आप लोगों ने, ये आपने आइडिया लिए related to completed account method. लेकिन शुरुआत के जो आपके कंप्लीटेड अकाउंट मेथड के भी जो क्वेश्चन है, जो क्लास के क्वेश्चन हम लोग करने वाले, फु-, बहुत फुल फ्लेज वाले। आप क्वेश्चन नंबर 9 भी अगर मैं यहाँ पे आपसे कहूँ तो क्वेश्चन नंबर 9 भी कोई ऐसा फुल फ्लेज वाला क्वेश्चन नहीं है, मतलब उसमें कोई ट्रेडिंग पीएनएल नहीं बना है। क्वेश्चन नंबर 9 में भी नहीं, 10 में भी कोई फुल फ्लेज आपको ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट बनाना नहीं है। नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन है आप लोगों के, सिर्फ एंट्रीज पास करना है आप लोगों को और उसके बेसिस पे फिर हम लोगों को, आ, अकाउंट्स के सिर्फ नॉर्मल अकाउंट्स बनाना है। तो आप मेरे को बताओ क्या ये जो एक क्वेश्चन है, हो सकता है आधे घंटे से थोड़ा ज्यादा समय लग जाए, तो मगर एक क्वेश्चन हम लोग कर लेते, question number 9। Okay, question number 9 हम लोग कर लेते। हो सकता है कि थोड़ा सा हाफ एन आवर आपकी क्लास खत्म होने के लिए बचा हुआ है, हो सकता है थोड़ा ज्यादा हो जाए। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ शायद आप लोग इसके बाद कोई कंटिन्यूशन में कोई क्लास सही तो हो सकता है 5-10 मिनट ज्यादा हो गया तो वो ना हो। ओके, इज इट ओके? शुरू करूँ ये? अरे बोलो मेरे को, ये बताओ अभी कि मैं शुरू करूं कि नहीं करूं, उसका जवाब दो मेरे को ये बता, अच्छा यस सर, ठीक है, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं अभी यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो आपका 9 है उसको शुरू करते हैं। 5-10 मिनट आगे हुआ कर दीजिए सर, यस 5-10 मिनट आगे पीछे हो तो आप, आपको रिकॉर्डिंग तो मिल ही जाती है इन लेक्चर्स की बैकअप, जब देख लेना अगर आपकी कोई क्लास रही तो नहीं है तो फिर आप देख सकते हैं, ठीक है। चलो जल्दी से अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हमारा 9। सो आप नोटबुक में आपके लिखेंगे क्वेश्चन नंबर 9 और ये कौन सा पेज नंबर है वहां पे, पेज नंबर आपका 42। ओके, पेज नंबर 42। ओके, सो यहाँ पे सबसे पहले देखो, Mrs Ice Limited gives you the following information to find out the total sales, to find out the total sales and total purchase. उसने क्या पूछा है क्वेश्चन में, टोटल सेल्स और टोटल परचेज उसने पूछा है। तो आपको ये चीज पता है कि टोटल सेल्स कैसे कैलकुलेट होता है हमारा, कैश सेल्स और क्रेडिट सेल, कैश सेल और क्रेडिट सेल। टोटल परचेज क्या होता है हमारा, कैश परचेज, कैश परचेज और क्रेडिट परचेज, कैश परचेज और क्रेडिट परचेज। तो कैश से total sale, cash sale और credit sale, total purchase cash sale और credit purchase, sorry cash purchase और क्रेडिट परचेज। ओके, अब देखो जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी है, पहले यहाँ पे उसने अपने से पूछा कि यहाँ पे टोटल सेल निकालना है अपने को और टोटल परचेज निकालना है। तो अगर आप एक क्वेश्चन में देखोगे आपको नीचे कैश सेल और कैश परचेज की फिगर उसने दी हुआ है, तो नीचे उसने कैश सेल्स और कैश परचेज की उसने फिगर हमको क्वेश्चन में दिया। अब क्रेडिट सेल और क्रेडिट परचेज ऐसे कौन से दो अकाउंट है? ओके, अच्छा टुमारो लिखे आप लोगों ने, वहां पे मैंने पढ़ा नहीं, कल कराओ, कल कराओ, आप लोग बोलो, हो सकता है आधे घंटे से ज्यादा भी लगे, मेरे को एक एक पॉइंट एक एक पॉइंट आपको एक्सप्लेन करूंगा, बोलो जल्दी सर प्लीज टुमारो। हाँ सर प्लीज टुमारो, चलो ठीक है कल कर लेंगे इसको, नेक्स्ट सेशन जो होगा आप लोग को उसमें। मगर यहाँ पे हो सकता है फिर आधे, फिर मेरे को भी 15-20 मिनट में कराना, तो क्वेश्चन मैं भी जल्दी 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 स्पीड में बोलूंगा, फिर ऐसा हो जाता था, ठीक है। ठीक है, एक काम करना आपने, आज का आपका होमवर्क वो प्रैक्टिस क्वेश्चन से तो प्रैक्टिस क्वेश्चन से नहीं है, लेकिन जो आपको जो मैंने आज क्लास में जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के क्वेश्चन करा, थोड़े से लेंदी क्वेश्चन, तो उसका आपने एक बार खुद से सॉल्व कर लेना, ठीक है। मैं अभी भी कह रहा हूँ ये वाला जो क्वेश्चन है ना आपका, जो क्वेश्चन नंबर बच्चे ये वाला जो है आपका क्वेश्चन नंबर 7, वो कभी भी एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो एनीवेज अपन लोग कल अब स्टेटमेंट और कंप्लीटेड अकाउंट मेथड पे क्वेश्चन नेक्स्ट सेशन जो हमारा होगा उस पर हम शुरू करेंगे, ओके। और आप आज जो पढ़ा है उसको बस आपने एक बार पढ़ लेना और अच्छे से बस। बुक कब तक, बुक आप लोग की डिस्पैच हो गया, मेरे को आगे बहुत से बच्चों का आगे मैसेज भी एक, एक दो को शायद नहीं आएंगे, दो चार कुछ बच्चों को, लेकिन सबको बुक्स आ गई, ठीक है। एनीवेज तो बस अच्छे से पढ़ाई करो और, अ, अच्छे से पढ़ाई करो। क्वेश्चन नंबर नाइन, सेल्स और परचेज, क्रेडिट सेल और क्रेडिट। अच्छा, आपने खुद ने ना क्वेश्चन नंबर नाइन एक बार ट्राई करना। क्वेश्चन नंबर नाइन का मैं थोड़ा सा क्लू देता हूँ, ठीक है। अभी आप लोग को ना आ, पहले सुनो, यहाँ पे क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या हो रहा है आपको, कैश सेल क्रेडिट से कैश सेल कैश परचेज तो नीचे दे दिया, मेरे को क्रेडिट सेल और क्रेडिट परचेज निकालना है। तो क्रेडिट सेल किससे निकलेगा, डेटर्स अकाउंट से कनेक्टेड है ना, क्रेडिट सॉरी हाँ यस, क्रेडिट सेल आपका डेटर अकाउंट से कनेक्टेड है, और क्रेडिट परचेज कितना, परचेज किससे कनेक्टेड रहता है, क्रेडिटर अकाउंट से, है ना। Purchase account debit to creditor, sales रहता है तो डेटर्स टू सेल्स, तो डेटर सेल्स से कनेक्टेड है और क्रेडिटर परचेज से। तो आपने ट्राई करके देखना, इस क्वेश्चन को ट्राई करके देखना, क्लास का क्वेश्चन है, मैं ही कर रहा हूँ, घबराना मत। आपने रफली के पेंसिल से एक रफ पेज में लिखना कि डेटर और क्रेडिटर अकाउंट बनाना इस क्वेश्चन में अपने को, और उसमें बस एंट्री पढ़ना और एंट्री पोस्टिंग करना है, उससे मिसिंग फिगर आपको यहाँ पे, क्योंकि ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस क्वेश्चन में डेटर्स और क्रेडिटर्स के दिए हुए, ओके, डेटर्स और डेटर्स और क्रेडिटर्स के दिए हुए बेटा। अब यहाँ पे दिए हुए अगर आपको, तो आपको क्या करना है, सिर्फ उसके डेटर्स और क्रेडिटर्स के ओपनिंग बैलेंस दिए, ट्रांजेक्शन दिए पूरे, वो अकाउंट बनाना, मिसिंग फिगर आपकी क्रेडिट परचेज और क्रेडिट सेल यहाँ पे आ जाएंगी। ओके डन। सो आपको कैश सेल और कैश परचेज दिया, क्रेडिट सेल क्रेडिट परचेज में डेटर क्रेडिटर अकाउंट से निकल आएगा, टोटल सेल टोटल परचेज हो जाएगा। मैं सॉल्व करूंगा, डोंट वरी, लेकिन एक बार तो भी आपने इसको रीड करना। ओके, तो यहाँ पर अब ये आज हम लोग यहाँ पे सेशन कर रहे हैं, पहला सेशन थोड़ा बड़ा हो गया, छोटा नेक्स्ट वाला थोड़ा सा छोटा हो गया, ठीक है। रिलेटेड टू टेस्ट वो आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे दी जाएंगी, डोंट वरी। तो इस सेशन में यहाँ पे खत्म करता हूँ, टेक केयर, बाय बाय।